छलिए भाई हमना अपना टोपिक कंटीनू करते हैं पाचन किरिया वाला तो हम पाचन तंत्र से संब्धित दो ले चुके बने पहले लेक्षर में आपको बेसिक बात बताई और फिर जहां साइकिन जो लेक्षर था हमारा जो तो पाचन कर्या सिट्ट से वबर के कुझ देगी हमने उस इस प्र त्इसकस किया और आज हमें बाटन लिए का है सब से अंतिम और ठर्र लेक्ट्र देखना व्खा जिस में कि आउंगे अगनाशे और यक्रत्थ तो ये एक एक करके तिनों गरंथिया पढ़नी होंगी ठीक है भई तो करते हैं आप हमें स्टार्ट अपना टोपिक कि चलिए कि पर्मुख कि पाचक गरंथिया तो देखे हमारे स्रीर में पाचन कि रियां को टोटली स्टाब राइस टाप कराने के लिए तीन पाचक गरंथिया होगा इक महतवपून क्या होगा अपना योगदान होगा हमें एक बार उनके नाम जानने होंगे सबसे पहले मैं कहूंगा लार गरंथिया कौन लार गरंथिया यह जो लार गरंथिया होंगे यह भी कैसे गरंथिया होंगे पाचक गरंथिया होंगे क्यों क्योंकि लार में कुछ क्या होंगे एंजाइम्स होंगे ठीक है लार में कुछ क्या होंगे उत्प्रेड़क पतार्थ होंगे जैसे लैड मरकरी ठीक है नहीं हां जी अब ये कैसे होते हैं अब उत्रेक्प्दा जो कहीं ने कहीं हमारी अभी जो डाजेसन सिस्टम होगा उसमें खाना पशाने की किर्या हो क्या करते हैं वह हैं बहुत तेजी से करते हैं भई समझा आप कहा नहीं है कि एकशाजा यहां पर अगनाश है слग्रति अगनाश है यह वह है पाच्चन करंथी होगी और थर्ट जो हमारी हो वह समय पाच्न करंथी वह यह पुनिल्ड है define कौन सी हो गया आपकी यह क्रतियानिकी लिबर कि तो इसमें सबसे पहले क्या पढ़ना होगा में लारकरंथिया पढ़नी ओंगी क्या पढ़नी сохран बिएक दोन से नहीं हम आपने हम आपनों। समय कर दोन दोन समय है। दोनुट है। पर टेक्स्ट बड़ा कर लें राराण्य ठAC अब यहां एक बात करने हो गई लार antia है इसमिष्ग की एल होगी नाम क्या होंगे और कहां पर वोगी क्या निकलेगा और क्यां पासजन किरा जो का लाने में योगदान होगा, तो मैं अगर बात करूँ, जो मनुश्य होगा ना, मनुश्य में तीन जोड़ी लार गरन्थिया होगी, कितनी? तीन जोड़ी, लार गरन्थिया, लार गरंथिया होती है सबसे पहला क्यूशन तो यहीं आएगा कि मनुश्य के अंदर कितनी जोड़ी लार गरंथिया होंगी तीन जोड़ी और अगर मैं बात कर लूँ यहीं पर संख्या की तो संख्या कितनी हो रहेगी छे समझें आप कहानी अब यहाँ पर बात करते हैं भई नाम क्या होंगे भई तो यह जो हमारी लार गरंथिया होंगी यह कौन कौन सी होंगी इनके बारे मैं बात करता हूँ तो देखिए तीन लार गरंथिया होंगी और तीन अंगों पर मिलेगी ठीक है भई ये मैंने क्या बना लिए सब्सक्राइब आपकी जीब बना ली भाने जीब कि मैं लटवाने कोशिस ने करें गाओ समझेंक ही क्या करें फाइनली हमें क्या करना और अपने एकजाम में वो तरीका कुछ भी create हो चुगी अब अफिर देखिंजे अब GPP कर ठीक नीसे यहां होगा ये है कि एक ऐस्ती होती है। जिसका क्या बोलते है जब्रेक्ष ठीर और इसका नामでした यहां पर मैक士 2 क्या इसको मैकसीला तो मर Corporation के स्रीर के सबसे मजबूत अस्ती कौन सी कुछ कि मैक्सिला जो बोलते जब्डेकेस थी और जब्डेकेस थी होगी यहाँ पर भी आपको 2,000 गरिन्था मिलेगी इसके नीचे तो देखें फिर यहाँ पर हमारे क्या होगा जैसे मैं क्या करता हूं यह जब्डेकी एक हमारी यहाँ पर ठोडी होते हैं इसकी सेफ़ बना कि जबडे की अस्थि होती है आपको पता होगा यह अस्थी किसकी मैख्सिला जबडे की अब जबडे की जो हमारी मैख्सिला बोंस ओगिसके दोनों साइट दो-दो गरंथिया यहां पर जाएंगी हाला कि मैं प्रैक्टिकली अपने अंदर दिखाऊंगा अभी टैंसन ना लो फिर क्या हुआ अब जब मेरा मुझ साइड होगा तो अब देखें जीब मेरी मैंने बाहर निकाली तो इस साइड इस साइड दो दो यहां पर दो नीचे यहां पर हो चुकी अब दो मेरे कान होंगे यहां पर दोनों कानों की नीचे यहां पर क्या निकलेगी एक एक लाद गरंथी होगी जब आप अपने दातों की पिछले पर जीब को लगा ओगे तो एक तरल पदात का स्त्रावन होगा वहां से करके देखो लाद निकलेगी मूह में अब लगा कि देख लिए आप ओगहां के ख्रकैने के बाद या अभी एक रखता सोरी एक दरु स्त्रावन होगी अजो को वो बोलते लागर अब नीचे दोनों साइट यह लार गरंथी आओंगे एक इस साइड और एक इस साइड इनका नाम क्या होगा तो इनको हम बोलते हैं भई सब लिंगुवल लार गरंथी क्या बोलते हैं आप है मिसकों भई सब लिंगुवल लार गरंथी तो डार्ट क्यूशन यहीं आएगा आपसे भई कि हमारी जीव के दोनों और दोनों पासर वोपर कौन-कौन सी लार गरंथिया पाई जाती है तो आपको नाम देना होगा सब लिंगुवल लार गरंथिया जीव के एक इस साइड और एक इस साइड और यह संख्या में कितनी हो डो एक यहां और एक यहां तो यानिंगि जोडी कितनी मैंने यहां तीन इसमें से एक हो चुकी और संख्या में दो कमप्लीट है अब क्यूशन क्या बनेगा वह कहेगा कि बताईए मनुश्य में कितनी लार गरंथिया पाई जाती हैं तो जब जोडी की बात कहे तो थीन अब मैंने एक जोड़ी पढ़ा दिया आपको कौन सी सब्लिंगुवल कहां मिलेगी है जो आपकी जीव होगी जीव के दोनों साइड एक गरंथी होगी लागें इसको बोलते हैं सब्लिंगुवल यहां तक बता है है कोई टैंसर नों दो अब सेकें जो हमारा कहां चलना होगा जबड़े के पास अब जब डेकेस थी मैक्सिला अब देखे एक गरंथी यहांपे मिलेगी आपको यह वाली और एक गरंथी यहांपे मिलेगी अब इन दोनों गरंथी के नाम तो यह एक ही होने इनको बोलते हैं आप हम सब मैडी कुलर सब मैडी कुलर लार गरंथी सब मेडिकलर लाल गरंथी में एक द लाल गरंथी यहां पर भी कौन सी होगी यह पीरोटीट लॉल customer थी और यहां पर भी कौन से उजाएगी है पैरोटिट लार गरंथी तो फिर देखें बहीं जो हमारी जीब होगी जीब के दोनों साइड एक एक लार गरंथी होगी जिनको हम क्या बोलते हैं पर सब्लिंगुल फिर हमारी जो जबडे की अस्थी होगी मैक्शिला मैक्शिला के दोनों और एक एक लार गरंथी होगी इसको हम क्या बोलते हैं सब्मेडिकुलर फिर हमारे करणों के ठीक नीचे कानों के ठीक नीचे यहां पर एक लार गरंथी होगी जिसको हम क्या बोलते हैं पैरोटिट लार गरंथिया इससे यादा कुछ नहीं बढ़ना आपको अब थोड़ा लार के बारे में बता देता हूं ठीक है नहीं कि तो अब हम बात करते हैं भई लिखिए इन सभी लिखे इन सभी गरंथियों से अगर मैं बात करूँ भई आपर क्या होगा इन सभी लार गरंथियों से एक अमलिय पदार्थ का इस्त्रावन होता है कि जिसे लार कहते हैं जिसे लार कहते हैं जिसको क्या बोलते हैं हम लार इसकी इसकी प्रकरती पूछ लेगा अमलिय अक्षारिये लार किस रचना को पढ़ते हैं भाई हम इसको उटाओ यहां पर स्ट्राइट के लो अपनी नोट कर लिजा आप इसको और स्ट्राइ मिए, जिसे लुट रज़्स कर दो लिजा थेलिया और स्ट्राइब में हम को झाला हैं प्रकर अज़ू फ्ल Hoş्ते खित ूपकर धूग diffuse हैं हम इसको जिसे लेग 5 कि इसको कि और जो नो आगू करे मुगил लेके इसको वयां कि चलिए द्जान कि अब बढ़ते हैं लार के सरचना लार सरचन we are तो हमने बात कर ले यहां पर क्या होगा है एक यह अम लिये दरू पदार्त कि अब इसमें क्या होगा भाई यह देखते हैं वाई लार में तो लार में कुछ हुंगि अंचाइम से होंगे इसमें क्या में लेगा मियूकस और कि अदर कि अंदर अब प्रसुन है इसे बने नापका लार में एंजाइम कुन कुन से होंगे टाइलीन माल्टेज माल्टेज के माल लाइस जाइम समझें नहीं हैं आप मियुकस इसमें एक पदार्थ होगा और इसमें उत्पर एक पदार्थ लेगे आप लेड लेड के बाद मरकरी और आयोडाइड आयोडाइड बस इससे आदा आप में कुछ निकरना है याप याप डैट क्योशन आएगा कि कौन सा एंजाइम स्लार में नहीं पाया जाता है इन सब के काम करने के प्रोसेस मैंने आपको पीछे कलास में सब कुछ करा रखें वहाँ पर देखना होगा आपको मैंने टाइलियन का काम क्या बताया मालिटेज का लाइसोडायम का सब काम अपने अपने वहाँ पर अच्छे समझाए होगा आपको है कि बहुत सारे होगे मैंने ले बताए ब Nep ओनारव में तो करें ऐखें और अच्छे जलें तो ह्नार पाश्चन किई्या को धीर्व करते हैं चुरां कुले say लार के स्त्रावन को निरंतित करने वाला साधिक अंग, लिखिए, मनुष्य के सरीर में लार के स्त्रावन तंत्री का तंत्र के दुआ निरंतित होता है, मनुष्य के सरीर में लार का स्त्रावन तंत्री का तंत्र के दुआरा इस्त्रावित होता है, यह सबसे important point था, और यह पहले वाले पाचागरान थे आपकी complete, समझा आपका नि, कोई doubt हो, तो post लेजे भी, आपने कुछ और पढ़ा हो, मैंने कुछ और पढ़ाया हो, कि तंत्री का तंत्र, के द्वारा नियंत्रित होता है, मनुष्य के सरीर में या मनुष्य में सरीर में छोड़ देजिया, मनुष्य में लिख लिए आप मनुष्य में लार का स्त्रावन का मतलब उसको निकालने की जो प्रकिरिया होगी, फिरकांगे कितनाने निकलेगा ठीक है नहीं यह लाइस उलाइब नहीं पटञास के साहथ लगा खरे के यह साइड कि अन्जाइब से स्ट्राइड का का इस तर्वाद संद्र का रम सत्र्री का तंत्र के द्वारा ओहो यहां पर स्त्राविती नियंत्रित लिखना था मेरे भाई के द्वार हां नियंत्रित होता है यह सही होगा वह स्त्रावित लिख दिया दो बार चले भाई आगे स्लाइड चेंज करने अब देखें सेकेंड पाचेंग गरंथी कौसे होगा हमरी अगनाश है किसको बढ़ना होगा अगनाश है अगनाश के बारे में थोड़ी बेसिक जाना काई रखनी होगी यह क्या होगी एक पाचे का गरंथी पहला पॉइंट या दखना होगा अगर्ण पाचे का इसके बारे में चुछ जानकारी क्या रखनी होगी इसके बारे में चुछ जानकारी क्या रखनी होगी अगनाश है यक्रत के पस्चाद यक्रत के पस्चाद मनुष्य के सरीर की दूसरी सबसे बड़ी गरंथी है यह चीज़ समय आई आपको अगर आप से क्योशन यह आए मनुष्य के सरी की सबसे बड़ी गरंथी कौन सी तो आंसर करना होगा आपको यह अक्रत अगर साइकिंड आए तो आंसर क्या करना होगा आपको यहाँ पे अगनाश है यह एक बहुत छोटी सी बात हर बच्चे को बताऊगा लेकिन अब थोड़ा अंदर चलते हैं इसमें भाई देखिए लिखिए अगनाश है एक मिस्रित करन्थी का अधरन है यह अधरन क्या लेकूं मैं मिस्रित करन्थी बोल दूँ इसको एक्जामपल के तोर के क्या दिया ना है यह अपनाब में क्या होगी कि मिस्रित करन्थी है कैसी करण्ति होगी है तो मिख्रिकर नपझे अब एक चीश्ज़ समझने आप बहाई गुजित। щyए दो परकार की होती एंग एक अंध्यस्तरावी इस स्रीर के अंहे और उर्गन तक पहुंच जाएंगे और जो बार्य गरन्थि लोगां उंगी वह कुह सी ओंगी वह छोड़ती एंजयाइमस वो क्या छोड़ती है भई एंजाइम्स और एंजाइम्स रख्त के दुवारा प्रवाहित ना होगा रहे कि डिरेक्ट उसी और्गन से निकलते हैं वहाँ पे और सीधे कहां पहुंचते हैं जहां पर उसको पहुंचना होगा समझा आप कानी कि तो यह अंते स्त्रावी और बाहिये ग्रांथ दोनों को पाई जाएंगगे इस इसमें अगना समें रीख लेगे और एंजाइन्स भी तो यह अंते स्द्रावी हऊ कितने प्रकार की दो प्रकार की कौन-कौन सी अंते इतना वी आ यह स्ट्रावी ची फिर्ष फिर्फ क्या चोड़ती हैं जालिक टुकुए सद लिखे आशी नगा से कि अंते चुझे घ्रनावी वे बहाई ये स्त्रावी ग्रंथी का उद्धारण है ग्रंथी का उद्धारण है यहां से अभी धीरे धीरे वो चुझे निकल के आने वाली अभी पांच मिंट के बाद अठ connection का पूरा राव आफ गीरा घ कैने वाल आपका समयदा आप को थोड़ाइब रह Wildlife कर ओपर अब लयुवड्य देंद और एक ग्लूको ग्योन बताऊंगा मैं आगे हाँ और ये जो बाहिए स्त्रावी किसके कारण वही एंजाइम्स इस्त्रावन के कारण समझा आप कानी इतना तो हमें बेसिक जानना हो किसके लिए अगनाशे के लिए अब इसमें थोड़ा हाँ और बड़ते हैं आगे हम स्लाइड चैनि करो मेरा भाई नोट के जाब अब मैंना आपको पढ़ाऊंगा अगनाशे की सरचना अगनाशे कैसे बना अब मुझे एक बात बताएं आप क्या अगनाशे के अंदर कोई बोन्स होगा क्या हड़ी होगी अगनाशे में नहीं होगी ये गरंथिल कोई का उसके बनावा और कोई का बनेंगे आपके उतक ज्याने सुनना होगा आपको कानी तो हमें बात करने होगी अगनाशे अगनाशे दो प्रकार के गरंथिल उतकों से बने होए हैं जो हमारा एक बार फिर सुनिए जो अगनाशे होगा ये दो प्रकार के उतकों से बनावा और उतक किस से बनते हैं भाई कोशिका उसे समझाना कहानी आप देखिए यहां पर तो अगनाशे दो प्रकार के उतकों से दो प्रकार के उतकों से निर्मित है तो यहां पर बात जाननी होगी जो हमारा अगनाश्य बना उसके निर्माण में विशेष प्रकार के दो जो टीश्यू होते हैं उन्होंने काम किया अपना पर युगमित किया और एक और गन बना दिया हमारे अंदर एक गरंथी बना इसको अगनाशे अब वो कौन कौन से होंगे एक तो रहेगा आपका एक्सो क्राइन एक्सो क्राइन उतक और एक हो रहेगा आपका एंडो क्राइन उतक अब सब कुछ इसी चार्ट पर गराऊंगा कि टेंशन मतलिजी आप कि देखिए जो एक्सो क्राइन टीशू होगा और एंडोक्राइन टीशू होगा उतक इससे बनते कोशिका उसे ये बात मैंने आपको पढ़ा दिए भाई लगफ़क पिछले छे सास क्लास में इस चीज़ पर में चर्चा कर चुका अगरे श्री यह मैंने पुरा प्रोशी साब को समझाय होगा अब कहने कहिए एक्सो क्राइन और एंडोक्राइन में कुछ कोशिका होंगी ठीक है नहीं बहुत सोटना करा रहा हूं बिल्कुल पॉइंट टू-पॉइंट कीवर्ड ठीक है अब यह एक्सो क्राइन जो उतक हों बनते हैं भई अनियस कोशिकाओ से किसे अनियस कोशिकाओ से किस्से बने भई आपकी यह सोरी यह ऐसी नस हो मेरा भई ऐसी नस एसी नस कोशिकाओ इसरे बना होगा और इन्ही एसी नस कोशा इसे क्या निकलेगा आपका अगनाश एकுछ और भाई आप त्रेयर्ट क्यूशन नहीं आएगा कि जो हमारे पाचन में जो पूर्ण पाचेकरस होगा वह अगनाश एकि कि इसकोशिकाओ से सी स्त्रावित होता है किसे एनियस हाँ स्थिका किसको बनारी मिला fine putin ko bana reinud ू तक से का मिना बना आगे आग्ना ना है ठिक के नहीं और मैंने आपको हो अगना सहरेस के बारे में अच्छी से बढ़ाया वहां पे यह अगना सहरेस अब यहां एक सेवल इतना यांद react होगा कि जो हमारे स्रीइश चाने में या पूंड़ पांचेकरस रूगा अगनाशय हसले अर्यान दैजिक को बनाती है ऑफ एक्टॉC सुक्राइन उतक और यह रहा है पको आगे olet हैं इस साइड दूसर टीशू कौन सा आपका एंडोक्राइन है ना दूसर टीशू कौन सा रहेगा आपका भई आप है एंडोक्राइन अब एंडोक्राइन में क्या होगा उसको देखते हैं भई है ठीक है नहीं देखे भई अब यह जो एंडोक्राइन टीशू होगा ये वाला अब ये किस्ते बनावा इसके बारे में सुनिए एंडोक्राइन के अंदर छोटी छोटी कोशिकाओ का एक सम्हू मिलेगा आपको क्या मिलेगा छोटी छोटी कोशिकाओ का एक सम्हू और उस सम्हू को हम क्या बोलते हैं महाँ पर भाई लेंगर हैंस कोशिके ये द्वीब कोशिके ये द्वीब और इसके अंदर आपकी दो परकार की कोशिकाओं होंगी एक अलफा सेल और एक बीटा सेल सम्झे ना का नी एक मिलेगा आपकी कौन सी अलफा सेल और एक कौन सी मिलेगा आपकी बीटा सेल भाई सबसे क्या रहा हूँ सबसे इंपोर्टेंट चीज़ अब आए तुम्हारी अगनाशे के लिए सबसे जो कीवर्ड आए ना वो अब आए अलफा साल जो होगा आपका इस अलफा साल से क्या निगलेगा इंसुनेल क्या निगलेगा यहां से इंसुनेल हार्मोन्स समझे आप काने और जो बीटा सेल्स होगी इस बीटा सेल्स से क्या निगलेगा आपका ग्लू के गॉन नामक हार्मोन्स क्या निगलेगा ग्लू के गॉन हार्मोन्स सब कुछ बताऊंगा आप टैंस न लेजिए अगर मैं आपको इस चीज़ को ठोटिकल पोर्सन में लिखवाओं तो चार से पांच स्पेज लेकिन हमें नहीं करना हो काम भाई हमें क्या करना स्मार्ट इस्टडी करनी है अपनी कम से कम सब्दों में जाद है जादा चीज़े जाननी होगी कि समझे ना यह एक पुरा को सेप्ट जो मैंने आपको इतना इजी करकर अब बताया कि कि आप कहीं समझ पाओगे सीज को एक बार फिर रिवाइज कराऊंगा आप इसको नोट डाउन किजिए कि अगा कि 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 झाल झाल चले भाई, इतना टाइम लगाओगे, अब देखिए, अभी थोड़ा ठैरना होगा, एक बार फिर समय दिए, हमने बात की किस की यहां पर, अगना से सरचनागी, दो प्रकार के उत्रकों से बना होगा, एक कौन सा, एक कौन सा, एंडोक्राइन, अब प्रतेक उत्रक किस से बनता है, विस्टिस प्रकार के कोशिकाऊ से, एंडोक्राइन किस से बना, एसीनस से, और जो एंडोक्राइन बना किस से बना अलफा और बिटा सायल से दो प्रकार के कोशिका होंगी अब यह जो एसीनस आपका हो जाएगा यहां से एक क्या निकलेगा पाचकरस इसको हम बोलते हैं अगनाशेरस इसके बारे मैं आपको पढ़ा रखा हूं वहाँ पे एंडोक्राइन किस से बना एक छोटी एक कोशिका द्वीब और इसके अंदर दो प्रकार के कोशिका होंगी आफा और बिटा एलफा से क्या निकला इनसुनलीर और बीस्षे क्या निकला ग्ल्योक्र अभलूंड हार्मोन्स अब हमें किसको करना होगा यह जो इंसूलीन हार्मोन्स होगा और Rank van होगा इसके बारे में थुला पढ़ना होगा मिश्य को ठीक है छलिए अब देकिए अब यहां बनार हूए है लिग रहा हूं आपि में अर्डोक्राइन उतक और अंडोक्राइन सब्सक्राइब कि यह से बना दो परकार की कोशिय को के फिर से एल्फा और एग बीटा कि लिए ना यहां तक अलफा सेल से क्या निकलावा यहां इंसुलीन तो बात करनों कि इंसुलीन है क्या तो यह क्या होगा एक परकार का हार्मोन यह क्या होगा एक हार्मोन इस्त्रावन किसे होगा देखे मैं अभी बता रहा हूँ एक तो कहेगा कि इंसुलीन हार्मोन्स किस गरंथी से स्त्रावित होता है तो आप हो कहेगा अमासय, अगनाशय, पिताशय और यक्रत चारो उप्सन देगा आंसर क्या गरनाम है हाँ अगनाशय यह तो बड़ा बेसिक अब उसको अगर और जीजे पूछनी हो कि बताए यह इंसुलीन नामक हार्मोन्स अगनाशय कि किस कोशिका से स्त्रावित होता है तो आपको महां ओप्सन देगा वो अलफा बेटा ठीक है नहीं और लगा देगा ऐसी नस जब कुछी वो डाल देगा वहां से टी फूर वगरा कुछी डाल देगा लिंप चाहिए लिंपू साइट से डालना पड़े उसको लेकिन रहनाने वाली बात वो कोशिस करेगा तो ह हमें याद दखना होगा ओस केस में किस से भाई अल्फा से ठीक है नहीं इसका कारिया देखते हैं भाई कि अब देखे कानी इसका काम क्या होगा जो हमारा ब्लड होगा ब्लड में क्या मिलेगी ऊैक सरकरा उस सरकरा का नाम क्या होगा आपके गुलकोज ये बात तो किलिए रोगी आपकी इस ग्लुकोज को किसको इस ग्लुकोज को यक्रत में ग्लाइकोजन के रूप में संचित करने में सायता करेगा समझें ना आपका आनी ब्लड में पाए जाने वाली सरक्रा ग्लुकोज को यक्रत में ग्लाइकोजन के रूप में संचित करने में साहता कौन करेगा इंसुलीन नामखारवॉन्स समझा आप कहानी यक्रत में क्या करेगा इसको ग्लाइकोजन के रूप में संचित करने में साहता संचित करने में साहय क्या साहता नोट किजा आप इसको अब और चिले भी बता हूँ इसके लिए मैं आपको तो इस ग्लुकोज को यकरत में ग्लाइकोजन के रोप में संचित करने में साहिक कौन? इंसुलिन हार्मोन अगर यह कम निकल जाए तो दिक्कत बनेगी अगर यह अगना से की अलफा सायल से क्या निकलना बंद हो जाए इंसुलिन तो क्या होगा? अब आपका जो ब्लड होगा उस ब्लड में क्या होगी ग्लकोर की सांद्रता बढ़ेगी? ग्लकोर की क्या होगी? इसांद्रता बढ़ेगी? और जब इसांद्रता ग्लकोर में ब्लड में तो अब यह कहा जाएगा? किड़नी में और किड़नी में इसका फिल्ट्रेशन ना हो करके यह यूरीन के राष्टे कहा निकलेगा? बाहर निकलेगा कौन गुलकोज और वो क्या कराएगा आपको डाइबिटेज समझे काने सबकुत तुम्हारे सामने तो भाई अब भाई गुलकोज हमें क्या दे रहा एनेर्जी दे रहा मैं दो प्रकार क्यों अब देखैं आप एक जब आप यह हमारे स्रेर में और्जास्टो रहाना वो गुलकोज के रूप मेंनी यह वो घ्लाइकोजन के रूप मां और गॉलकोज को इंसूलीन आप सद्रिशे महाँ से जनेट हो दी रहा वो सिंहेड तो निकल नीए रहा वर कहां वह ग होगा जो ब्लैड ओंगा ब्लैंड में मनें संगयों क्यों किया कर रहा वाहां पिर बल्रम कैंव करके इसन गलाइकोजन वे कमर्ड कर नहीं करंब क्या नि-शियर क्क וक्या का रारा हूं सबसुआ जले और चीया को जन से गुलकोज में आब सीकता पजने पर k है अब चाहनी क्या होई यह निकल नी रहा ग्लाइक को जन बननी रहा आगे काम चलनी रहा तो ब्लड में गुलकोज की मात्रा यादा बढ़ जाएगी और जब यह बढ़ जाएगी तो रख बैस सुगर का बढ़नाई तो क्या होता भाई गुलकोज डाइबिटेज अब सुगर बढ़ शुरीर में और ब्लेड सुगर बढ़ा तो बीमारी कौन से होगे यहाँ पर डाइबिटेज एक सुगर बढ़ जाँ गट भी जा हाइपो गलास्मिया और हाइपो प्राइबिटेज उकर करके दूसरा बैडिर्ट होता भई मैं बताऊं आपको ठीक है नहीं तो दो प्रकार का होगा कि एक सुगर डेंडिंग और एक उडेंडिंग निए भी कि दो कभी प्रकार से क्योंसिंद बनेगा पहला यह बनेगा कि रक्त में ग्रौ को उपाप तो क्या देना होगा आपको इंसुलीन रोप लुकोस और किस हार्मोन्स के द्वारा होता है आंस्वर क्या करना उसकेस में आपको इंसुलीन उपाप चाहिए का मतलब उसको मेटाबॉलिजम करना उसको एक तरीके से वर्किंग प्रोसिस में लेके आना ताकि वो सही तरीके से अपना काम कर सके हमारी बोड़ी के अंदर समझें आप अब ये काम कोन करा रहा इंसुलीन हार्मोन्स और वो डिस्बैलन्स हो रहा महाँ पर अब कंटिन्यू कुलकोस आ रहा बलड के अंदर तो सांधृता कि निंद्रा कि अवस्था जाएगी समझें आप का नहीं चलिए एक मैं यहां पर सोट बना के सोट पॉइंट बना के लिख रहा हूं यही कीवर्ड आपको आद रखना रक्त में रक्त में ग्ल्कोज का उपाप चाहें का उपाप चाहें इंसुलीन नामक हार्मोन्स करता है कौन करता भई इंसुलीन हार्मोन्स और उपाप चाहिए के दोरान एक नया पतार्त क्या बनेगा गुलकोज से ग्लाइकोजन जो कहां इस्टोर हो जाएगा आपकी जागर के लिवर में है मोलत है और हम यह एक बहुत बढ़ी कलती कर चुके में यह सबषनी सब्onosor होगी यह फोगी वहल फा यह बीटा है कि वह पीछे अलफा कर लेना ठीक नहीं करना आमरा ब उसको यह यह हम पर यह पेटा जाएगी और हो जाएगे यहां पर आलफा इसको काड़ दीजिए ठीक है नहीं यह जाएगे यहां पर आपकी बेटा बेटा शेल प्रिंटिंग मिस्टेक भाई टेंसन ना लिए विल्कुल भी साही करा दाए बने ठीक नहीं चलिए अब चलते हैं कहां पर हम भाई अलफा सेल के पास ठीक है नहीं यह बिल्टा करा मैं अभी हलाकि वहां थोड़ी मिस्टेक बन चुकी थे उसको सही कर लिए हमने इते हें चलते हैं if your और लिए रिखन हो event the same अब कि यह बन जाए हैं यहां पर आपके कौन से बीटा और यह इलफा कर ले जाएते कि अलफा तो मैं पढ़ाऊंगा इसकी अभी अभी तो मैं एक ही करा रहा हूं ना अभी बिटा कराएं मैं आपको वहां तुरा ना आपको अलफा कर लेना ठीक है नहीं और को दिकत नहीं है चलिए आगे चलते हैं अब देखिए जो हमारा अगनाश होगा फिर मैं वही और एंडोक्राइन में दो सेल्स होंगी एक तो बीटा यह हमने अभी कर ली यहां से इंसुनील अब एक कौन से होगी भाई अलफा सेल अब किसको पढ़ना है यहां पे अलफा सेल इसको देखते हैं भी लेकिए अगनाश ही कि अलफा से ग्लूके गॉन नामक हार्मॉन का इस्त्रावन होता है तो ग्लूके कहां से ग्लूको ग्यान कहां से अलफा से से काम काम बताईए काम क्या होगा अभी हमने उसके जिस्ट अपोजिट काम करेगा अपोजिट काम करेगा देखिए अभी हमने बात किया आपे जो इंसुलीन था इसने क्या काम किया ग्लुकोज को कहा कर्वर्ट करा दिया ग्लाइको जन में यह बात पर दीन अभी किसमें खाल इसने ज्ञाइको जन में होग आप ग्लू के गॉन वापस क्या करा किसको अ हां यह ग्लाइकोगakter को वापस कहां ले गाएगा इसको गुल्कोज में देख आ ग्लू के गॉन नामक हार्मोन्स यकरत को गलाइकोजन को गलुकोज में परिवर्थित करने में साहिता करता है करने में परिवर्थित करने में परिवर्थित करता है कि समझाया भाई यह पर्षन तुम्हें कि समझाया नहीं काने तो हमें इतना याद दखना होगा यह गलाइकोजन और इंसुलीन यह कहां से निकले क्या काम होंगे ठीक है नहीं किस टीसु से निकले और किस को सिकाउस से निकले और जो पाचाकरस था अगनाशेरस वो किस से निकला ऐसी नस को सिकाउस से एक्सक्राइन टीसू के जिसने किसको पचाया बोजन को समझा आप कहा नहीं वह हम कर चुके थे यह हमने नहीं पढ़ा अब देखिए वह एक क्यूशन आपको या देखना होगा कि इंसुनेल का एंटि हार्मोन किसे कहा जाता है हाँ इसी को बोलते हैं किसको ग्लूकेगोन को लिखिए बैस लिख राऊंग इसको इंसुलीन का एंटि हार्मोन्स एंटि हार्मोन्स को नहीं हो जाएगा भई ग्लूकेगोन वह कराएगा यह वापस उस शीर को वह ही पुछाएगा समझे का नहीं उसने ग्लूकोज को करा किसमें ग्लाइकोजन में यह ग्लाइकोजन को कहा करा रहा वापिस ग्लूकोज में तो एंटि बनगा ना उल्टा बनगा ना बैस यही बात पूछ लेगा आपसे और कभी कए कभी कभी कएगा इंसुलीन हार्मोंस के परभावों के विरुद्ध काम करने वाला हार्मोंस विरुद्ध का मतलब एंटी तो होता ना उल्टा ऐसे याद रखिया अब थर्ड कौन सी बची हमारे पास यक्रत ठीक है नहीं और यक्रत थोड़ा बड़ा पोर्सन होगा कल अच्छे से पढ़काना आपको यक्रत के लिए ठीक है नहीं समझा अब हमारी देखिए बाई लोग चाहिए तो मैं उसको पाचन किर्या में पढ़ाऊ यक्रत को या मैं उसको लग से पढ़ाऊ पढ़ाना तो फिर भी था अब मैंने यही डिजाइन किया आपके लिए कोर्स कि मैं उसी चैप्टर के अंदर ले गया हूं उसको जिसमें वो आएगा पांचन किर्या का अंग हो गाद दो पाचन कर्या मैंने उसको पड़ाए हूं पर हालाँ कि मैं चाहिए तो तुम्हें अलग सकता था मैं अगना सब्देलक सकता था मैं आपको यहकरतवी रغ sì 69 की जा भी दो तरौव ने कहां ने करने के बाद भाद हम सीदे का निकल जाएंगे वरस्पती विज्ञान साइड फिर हमें क्या करना हमें करना होगा कवक सैवाल बैक्टेरिया वाइरस ठीक है नहीं यह जो हमारी बोटनी होती है ना फिर उस साइड निकल जाएंगे हम यह इधर वाला हमने लगभग अपना जो पॉर्सन था कंप्लिट हो देखें भई आज की जो हमारी क्लासिस होगी मैं आपको बढाऊंगा आज फैट तो देखें बचे मैं आपको बताऊंगा जैसे मैंने आपको सबसे पहले बोजन के बारे में बताया उससे पहले मैं थोटाऊंगा को अपने बारे में बताना चाहूंगा मेरा नाम सोनी सैनी और आज हमारी भूजन की चोथी क्लास होगी इससे पहले आपको प्रोटीन विटामिन्स फैट के आज मैं कराऊंगा आपको उससे पहले कार्बोरेट मैं करा चुगा तो आज हमें क्या करना होगा फैट पढ़ना प्रोटीन विट जो हमारे एक्जाम से यतने भी पॉइंट होंगे मोस्ट इंपोटन वो सारे क्या करने होंगे इस लास में कबर करने होंगे तो सबसे पहले में आपको आपसे बात करना चाहूंगा फैट क्या है यानि की वसा क्या है जब तक हम यह जान पाएंगे कि fat है क्या real में fat है क्या तो fat के बारे में chemical जाना chemistry level पर जाना कि fat है क्या जैसे मैंने आपको बता carbon hydrogen और oxygen के योगिक थे लेकिन वहाँ पर क्या था carbon hydrogen और oxygen का जो एक ratio था कि इसमें carbon hydrogen में वो कहीना क्या था 1 to 1 वो fix level में था लेकिन fat के अंदर क्या होगा carbon hydrogen और oxygen यो इन तीनों का ही क्या होगा fat भी योगिक होगा लेकिन अब की बार क्या होने वाला आज में fat में आपका जो carbon और hydrogen होगा उसकी तुनला में oxygen का जो अनुपात होगा वो काफी क्या होगा कम होगा क्या होगा काफी, कम होगा, तो सबसे पहले बात करने होगी, फैट क्या है, तो लिखिए, वसा, भी, कार्बो हाइडरेट की भाती, कार्बन, हाइडरोजन, योगिक है, ठीक है भई, हमने बात की यह जो हमारी fat होगी यानि वसा जो होगी, वो भी carbon, hydrogen और oxygen की क्या होगी compound होगी, यानि योगिक होगी लेकिन अब की बार क्या होगा, जैसे हमने वहाँ पर देखा carbon, hydrogen और oxygen का जो एक ratio था यहाँ वो one to one fix था, लेकिन अब की बार क्या होगा, लिखिए यहाँ पर हमें यह point डालना होगा, लिखिए वसा में carbon hydrogen hydrogen की तुलना में oxygen का अनुपात कम होता है का अनुपात कम होता है अगर मैं यह कहूँ आपसे कि अगर एक ग्राम फैट लूँ यहाँ पर मैं क्या लूँ, एक ग्राम फैट लूँ और इस एक ग्राम फैट में मैं तीन चीज़े बता रहा हूँ आपको carbon, hydrogen और oxygen oxygen, अगर यहाँ पर यहाँ पर इस से काफी कम होगा और यही एक रीजन होगा कि जो वसा होगी वह जल में क्या होगी आग गुलन सील होगी क्यों होगी क्योंकि अब वोटर में जो अक्सिजन होगी और हमारी जो फैट में अक्सिजन होगी उन दोनों की जो वैलेंसी होगी जो बॉन्ट बनाने की एक वैलेंसी होगी वो क्या होगी काफी डिफरेंट डिफरेंट होगी जिस कारण से वसा जो होगी होगी जल में एगुलंसील होगी यही एक रीजन होगा वसा का जल में एगुलंसील होने वाला आप से क्योशन आई है कि बताईए को कौन सा एक कारण है जिस कारण से वसा जल में एगुलंसील होती है तो क्या या दखना होगा आपको fat में oxygen की तुनला में gel की तुनला में oxygen की कमी होना समझे नहीं काहरे आप तो लिखिए मैं यहाँ पर यह चीज़े मैं आपको समझा आपको लिख्वा रहा हूँ लिखिए इस ही कारण से इस ही कारण से fat जल में इसी कारण से फैट जल में एगुलन सील होती है बहुत आराम से पढ़ना समझे काने यहाँ पर अगर कही ने कहीं जल के अंदर औक्सिजन लेवल और फैट के अंदर जो औक्सिजन का लेवल था जो रेस्टो था वो एकवल होता है यहाँ पर तो मैं माने के चलता है कि दोनों क्या होती है आपस में घुलन सील बनते है समझे काने यहाँ समझाए ने चीज़े अब देखें यहाँ पर अब मैं बात करूँगा वसाई के निर्मान के कहाँ पर अपने बोडी के अंदर और किस फोम में बनेगी और कहा पर इस टोर रहेगी और क्या कैलाएगी थोड़ी चीज़े उजानी होगी तो लिखिए मनुश्य के सरीर में यहां बात करनी होगी मनुश्य के सरीर में वसा का निर्मान अब देखे, मैं उसे बता रहाओं कि हमारे बोड़ी के इंदर जो fat होगी, वो कहाँ पर बनेगी ये आपको पता होना चाहिए अगर मैं बात करूँ ये जो बसा का निर्मान होगा वो कहाँ पर होगा आपको पता होगा cells अगर मैं कहूंँ कि हमारे स्रीर में वसा का निर्मान कहां पर होगा हमारी सेंस का का पावर हाउस ठीक है भई अब वहीं पे हमारी बोडिय में किसका निर्मान होगा इस फैट का निर्मान होगा यह पॉइंट आपको अच्छे से किलिए होना चाहिए तो मैं आगे लगता हूँ यहां पर लिखिया आप मनुष्य के स्रीर में वसा का निर्मान कोशी का में उपस्थित कोशी का में उपस्थित माइट्रो कॉंड्रिया में होता है तो यह पॉइंट के लिए आपका बच्छो आगे बढ़ते हैं आप हम अब देखिए अब मैंने बात की कि हमारी बोड़ी के इंदर जो फैट बनाओ कहा बना माइट्रो कॉंड्रिया में अब माइट्रो कॉंड्रिया में फैट बनाओ किस फों में बना यह इंपोर्टेंट होगा तो यहाँ पर हमारे मोट जो माइट्रो कॉंडिया हो गए है इसमें जो हमारे हाँ पर फैट बनेगा वो किस फोर में बनेगा तुभू बनेगा ग्लेस्ट रॉल प्लस जो फैट होता है फैट के अनुका बोलते है लेपिड्स क्या बोलते है इसको लेपिड्स प्लस लेपिड्स प्लस फैटी एसिड यानि कि कुछ वशिय अमलों के रूप में बनेगा हमें बात यहाँ दखनी होगी यह डार्यक्ट फोर में क्योशन आएगा प्रम में होगा, तो आपको यहां दखना है, ग्लेसोल प्लस लिपीड़ प्लस फैटी एसिड, कुछ फैटी एसिड के क्या बनते हैं, यहां पर एस्टर से ही, आगे से लगार करके हमारी बोडी के अंधर किसका, ऐक लेड़ बनेगी टीशू के अंदर, क्या बनेगी एक इसमें भी क्या करेगी सायता करेगी और साहती साहती सरीर को बहाई आगा से भी क्या देगी थोड़ा सा पोटक्शन देगी यानिकि उसको एक काम करेगी बचाओ के लिए तो हमने बात कि यहां पर माइट्रो कॉंडिया हमारी जो सैल्स होगी उसमें किस फॉम में बनेगी इस फॉम में बनेगी अब यहां से हमें क्या करना होगा आगे बढ़ना होगा अब मैं बात करूँगा यहां पर वसा के परकार की तो लिखिए प्रकार की होती है किती प्रकार की मेरे भाई यहां पर दो प्रकार की नमबर एक पर कौन सी उड़ाईगा आपकी saturated और नमबर दो पर unsaturated जिसको मैं बोलता हूँ संतरब और एसंतरब तबसा यह आपको बात यहां दखनी होगी अगर मैं बात कहूँ कि फैट कितने प्रकार की होगी दो प्रकार की कौन-कौन सी saturated और unsaturated ठीक है भई तो नाम लिखे है यहां पर हमारी जो फैट होगी हो कितने प्रकार की होगी होगी है यहां पर दो प्रकार की एक हुझाएगी है यहां पर संत्रप्त वसा इसको बोलते हैं यहां पर हम saturated fat एक हमारी हुझाएगी है संत्रप्त वसा इसको हम बोलते हैं यहां पर क्या unsaturated fat USF समझे कहा नहीं यहां पर saturated fat और यहां पर unsaturated fat के लिए पॉइंट आपका अब मैं यहीं पर बात करूंगा हमारे लिए यह हमारे स्वास्ते के लिए कौन सी fat हमारे लिए अच्छी होगी ठीक है भई मैं इनकी sources पर बताऊंगा कौन सी कैसी होगी कैसी नहीं होगी तो लिखें यहीं पर यह point के लिए यह जो saturated fat होगी यह हमारे स्वास्ते के लिए क्या होगी हानिकारक यह हमारे लिए क्या होगी हानिकारक और हमारे स्वास्ते ये वर्धक कौन सी रहेगी unsaturated इसको हम क्या बोलते हैं भाई स्वास्ते वर्धक fat यानि कि हमारे स्वास्ते के लिए यानि कि हमें किस fat का saveन करना चाहिए अगर हमें सुवस्त रहना चाहिए तो कौन सी unsaturated fat का यूज करना होगा ना कि किसका saturated का ठीक है भाई अब यहीं पर मैं आगे बढ़ता हूँ यहाँ तक सब का किलिए दो नौट डाउन किजिए कोई भी पॉइंट अगर समझ ना रहा हो ठीक है नहीं तो अभी भी पूछ सकते हो आप या क्लास के बाद भी या क्लास के बाद भी होगा भाई सबका चले आगे बढ़ते मैं अभी मैंने आपको बता है वसा कितने परकार की होगे दो परकार की अब मैं दोनों परकार की चरसा बात में करूँगा सबसे पहले में बात करूँगा काट के जो फिजिकल कुछ इसके कुछ कॉलिटी होगे बोती गुण होगे बसा के उनको करना चाहा हूंगा आपको आप ने देखाको कुछ वसा कैसे होती यह Roll अब जो अब जो लिकवीड फोर्म में होग उनको लुदे यह उनको किया भोलते है घी आपको करने होगी तो मैं बात करूँगा यहां पर लिखिया आप जो वसा कि 20 डिग्री के टैल्सियस तापमान पर कि दर्व अवस्था में होती है कि दर्व अवस्था में होती है कि वहवसा कि वहवसा कि तेल कहलाते हैं कि समझेना कहाने आप यानि कि बेश डिग्रेट सेल्सियस टैंप्रेचर पर जो फैट लिक्विट फॉर्म में होगी उनको हम क्या बोलते हैं बैसे के लिए ओयल बोलते हैं और इसके अपोजिट जो वसा यानि कि जो उनसी फैट 20 डिग्री सेल्सियस टैंप्रेचर पर तापमान पर थोस अवस्था में थोस अवस्था में रहती है उन्हें तॉलिड पैट या घी ठीक है नहीं कहा जाता है यह दोनों पॉइंट आपको एक्जाम में देखने को मिल सकते हैं भई कि बताईए कोई जो फैट होगी किस टैंप्रेचर पर लिक्वेड और स्टॉलीड फ़ॉर्म में पर उसका कैटिग्राइज किया रहेगा अगर वो liquid form में होगी तो तेल बोलते हैं उनको solid form में हो तो उनको घी ही बोलते हैं वहाँ पर, समझे ना है कहानी, अब मैं बात करूँगा इसकी calorie value की, क्या बात करूँगा मैं calorie value, ठीक है भई, अब जैसे मैंने बताया आपको, अगर मैं, मैं तीनों ले खुरूँगा कार्बो हाइडरेट को, मैं अगर एक ग्राम क्या लूँ भई, यहाँ पर, कार्बो हाइडरेट, इसके दहन से, मुझे कितनी calorie परात होगी, 4.1 kcl, यहाँ पर 1 लगा लिए आप, यहाँ लिए मैं लिखता हूँ, 4.1 kcl, यह बात के लिए न, मैं तीनों को लिखवा रहा फिर से आपको, यही पर मैं बात करूँगा, एक ग्राम, प्रोटीन, प्रोटीन का अगर मैं क्या करूँ, यहाँ पर दहन करूँ, खरीर मैं इसको कहीना कही अपने खर्च करूँ, तो मुझे बिलने वाली, जो calorie होगी, वो कितनी होगी, वो भी 4.1 kcl, यहाँ बात है कि इस फैट की, तो फैट जो होगा, कहीना कही कार्बोहाइडरेट और प्रोटीन से, दुगने से ज्यादा कैलोरी रेगा हमें, यही एक ग्राम फैट के दहन से हमारे सरीर को प्रोटीन और कार्बोहाइडरेट से लगभग दुगने से अधिक कैलोरी प्राप्त होती है, इसी कार फैट से हमें इतनी कैलोरी मिलेगी जितनी किसे मिलेगी दो ग्राम कार्बो हाइडरेट या प्रोटीन से आपको याद दखना होगा यह मैं स्टेटमेंट लिखाऊंगा लिखिए एक ग्राम फैट से लगभग कार्बो हाइडरेट वे प्रोटीन से मिलने वाली पुर्जा से अर्जा के दुगने से अधिक क्यालोरी प्राप्त होती है कितनी उद्द राइगे 9.3 के सी एल यह आपको पुर्जा के बात होगी क्यालोरी प्राप्त होती है कितने हो रहेगे 9.3 KCL यह आपको point याद दखना होगा यहाँ पर मैं फिल लिख रहा हूँ 1 gram fat का दहन करने से मिलने वाली calorie value कितने होगे 9.3 KCL लगभग carbohydrate वैर जो आपका protein होगा उससे जो मिलने वाली calorie होगी उसकी value से लगभग दुगनी से थोड़ी अधिक होगी क्या मेरे भाई calorie किसमें fat में अब मैं बात करूँगा इसके काम क्या होते हैं हमारे सरीर में लिखिये वता की कमी वे अधिकता वसा की कमी वे अधिकता अब देखिए मैं यहाँ पर मैंने के point लिखा क्या लिखा fat की कमी या फिर अधिकता कहां पर हमारी body के अंदर जब हमारे सरीर में किसकी fat की कमी होगी तब क्या effect होंगे और अगर अधिकता हो रहे तो क्या effect होंगे हमारे सरीर पर वो जानने होंगे भई तो मैं पहले किसकी बात करूँगा यहाँ पर कमी की बात करूँगा अगर हमारे body के अंदर fat की कमी आए तो हमारे उपर पढ़ने वाले तीन इफेक्ट बताईए एक, नमबर एक, ड्राइ स्कीन, क्या रहेगी, सुखी तप्चा, नमबर लिखिये आप नमबर एक पर, सुखी तप्चा, इसको बोलते हैं, ड्राइ स्कीन, आप ही बताओगे, सब को जानते हैं तो आप, चलिए, सेगिंड क्या एफेक्ट होगा हमारी बोडी पर, अगर उसके अंदर फैट की कमी होई, बताईए भार में, यानि वेट में, लोज होगा या फिर, कमी होगी न, तो लिखिये भार में, कमी, वेट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, थर्ड बताईए आप, आपके साथ तो हो अब यहाँ पर फैट की कमी होगी तो क्या होगा देखकर तो बनती ही है न, तो मैं अब यहाँ पर थर्ड वाले पॉइंट की बात कर रहा हूँ, थर्ड पॉइंट क्या होगा है आपके, सरेर में, यानि कि उर्जा हरास, हम क्या बोल सकते हैं आपके, उर्जा हरास, यानि क कमी बताई ठीक है नहीं अब मैं बात करूँगा अधिकता की अगर हमारे स्रीर में फैट के दिखता हो जाए तो कौन-कौन सी सैकें अब मैं यहाँ पर कमी वाले थे रहे तो यह मैंने यहाँ पर भाई आपको यहाँ दखना होगा यह मैंने जो आपको के बढ़ना होगा किसके लिए अधिकता के कारण अगर बोडि में फैट के दिखता हो जाए तो क्या इफैक्ट होगे वहाँ पर यह जानना होगा तो देखते है अधिकता से हम यह स्सी के फैविट क्योश्यन हो यहाँ पर बिल्कुल नमबर एक पर लिखिए मोटापा सेगिंड लिखिए सुष्टी अब मैं यह तो मोटापा कहूँ या भार में वरेधी कहूँ बात यह ही है न एक ही दो ना भई तीसरा क्या हो जाएगा रदिय घाद की संभावना अधिक संभावना लिखिए भई यानि कि हार्ड अटेक आने की ज्यादा चांसन हो जाएगे भई अगर आपके बोडी के अंदर फैट ज्यादा हो जाएगा और कौन सा बताये यह उपना है अपने भोजन में saturated और unsaturated दोनो fat का यूज़ करते हैं भई लेकिन कही न कही है जो saturated fat होगा वो क्या होगा? low price का होगा और आसानी से मिल जाएगा लेकिन जो unsaturated fat होगा वो costly होगा और आसानी से नहीं मिलने वाला होगा इसी कारण से कही न कही हम किस की जाला भागते हैं saturated की ओर जाला चलते हैं और अब हमने saturated और unsaturated के बीच का भी एक निकाल लिया fat उसको बोलते हैं trans fatty fat क्या बोलते हैं उसको trans fatty fat हमने बीच का निकाला लगा जैसे हमारे biscuit होंगे, chips होंगे नमकीन होंगे, यहाँ पर जो fat use होगा वो कौन सा होता है भई trans fatty fat use करते हैं आपे हम क्योंकि यह लव, इसमें देखो, हमने भी बात की कि हमारी उसामाने fat होगे इसमें oxygen की level क्या होगा, काफी कम होगा जो हमारे वाईयू मंडल में oxygen होगी और हमारी fat में जो oxygen होगी उसमें दोनों में क्या होगा, रेसों में different होगा तो कहीं न कहीं एक जल्दी समय में क्या होगेंगे, चीज़े खराब हो जाएंगी, दुरगंदा रहेंगी उसमें, वो खटी हो जाएंगी, खराब हो जाएंगी लेकिन हमने एक बीच का रास्ता निकाल लिया, इस ही fat में क्या मिरा लिया, oxygen का लेवल बढ़ा लिया, और जब oxygen का लेवल बढ़ाया, तो उसको हम क्या बोलते हैं ट्रांस फैटी फैट, और फिर जो हमारे ये food packets होते हैं, लंबे समय तक चलने वाले खादे पता, जैसे chips बिसकेट, नमकेन बहुत सारी चीज़े होती हैं, उसमें किस फैट को यूज करें आँपे, ट्रांस फैटी फैट, अब बैसी के लिए बात सुनिए, आपने घर में, मैं बोलता हूँ, प्राटे बनाएं, किसके, ये देशी खेगे के बनाएं, मखन के बनाएं, कितने, अर्था इस घंटे के बाद बुर्गन हो जाएगी, हो किजे, ये 48 घंटे के बाद कहीना कहीं क्या हो जाती है, इसमें दुर्गन दानी स्टार्ट हो जाएगी, क्यों, क्योंकि वहाँ पर जो जाएगी, आपकी खराब हो जाएगी, ये तो कारण वसा प्रदान भोजन जल्दी खराब हो जाते है, खुले में रखने पर, क्योशन आएगा, कि बताईए क्या कारण है, वसा प्रदान भोजन जल्दी समय में खराब हो जाते है, माले आपने बोजाता, ओईली कोई चीज़े बनाई, माली जे मैं बात कर रहा हूँ, आपने दाल बनाई, और दाल के अंदर आपने भोजाता क्या डाल दाल दिया, तो आपकी दाल के खराब होने के चांसे ज्यादा होगे, क्यों हो चुके, क्योंकि fat में क्या होगी oxygen, मैंने कहाना CHO, ओका level क्या था, काफी कम था, कि इसकी तुल नाम है, environment, जो oxygen होगे, अब वहाँ से क्या होगी, आदान परदान जब होगा, तो वो balance नहीं कर पानेगी, और आपके ज खराबत होंगे, जल्दी क्या हो जाएंगे, खराब हो जाएंगे, यही कारणता में लिखोंगा शीर को आपको, टैंसल मत लेजे, तो यह तीन पॉइंट लिखेंगे आपको, नोट किएजे आप इनको, और आपको यहां तक, चलिए आगे बढ़ते हैं मेरे भाई, चलिए, अब मैं बात करूँगा, saturated fat और unsaturated fat की source कुन कुन सी होगे आपके पास, समझे ला कानि, अब मैं बात करूँगा, संतरप्त वसा, और यहां पर बात करूँगा, मैं ऐसंतरप्त वसा, अब आपको समझना होगा, saturated fat और unsaturated fat की source के आउँगे आपके पास, मैंने भी बात की, आपके स्वास्ते के लिए कौन सी fat अच्छी होगी, कौन सी होगी, unsaturated, यानि की, usf, और यह क्या हो रहेगे आपकी, sf, saturated fat, यह हमारे लिए क्या होगी, हानिकारक, और यह क्या हो जाएगी, स्वास्त है, वर्धक, अब मैं बात करूँगा इनके दोनों की स्रोथ की, पहले में किसकी बात करता हूँ, इसके स्रोथ क्या होगे, यानि कि saturated fat होगी, वो आपको किस-किस में मिलेगी, तो जन्तव से प्राप्त बसा, एनिमल से जो आपको fat मिलेगा, उसमें कौन सी fat होगी हो आपकी, saturated fat, तो यहाँ पी लेखिए आप, सामानेत है, जन्तव से प्राप्त बसा, वो हो, चलिए, प्राप्त बसा, जैसे, दूध, मखन, घी, दही, ठीक है मेरा भाई, मैं बात करूँगा, यहीं पर किसकी, चर्बी, सुना अपने चर्बी कभी, हानी कारक होती है हमारे हर्दे के लिए बड़ी हानी कारक होगी है भी, अगर आप ज्यादा यूज करोगे, तो आपके बोडी के अंदर जो कालिस्ट्र का लेवल होगा, सुब हो ज्यादा क्या करेगा, डिग्रीज कर देगा, बढ़ा देगा वह ज्यादा, और कहीं न कहीं जो हर्दे घात होगा, वो आने के संभावना ज्यादा होगी, इसके बाद, मैं बात करूँगा, किसकी यहाँ पर पनीर, क्या मेरे भाई, पनीर, अगर मैं बात करूँँ, यह जो मैं उपर सोच लिख रहा हूँ, सभी किसके होंगे आपके, अब यह तो अनिमल से प्राफ्ट होंगे, अब मैं यही कुछ सेचुरेटर फैट आपको कहां से प्लांट से भी प्राफ्ट होंगे, जैसे, कोकनट ओल, यानि के नारियल, कतेल, क्या से हो गएगा आपका Saturate Unsaturated देखे मैं बेसे के लिए आपको एक बात बताना चाहूंगा जितने भी आपके Saturated Fat होगी वो कही न कहीं कैसे होगी Solid Form में होगी जमने वाली वसा जमने वाली वसा जो बाहर जमेगी वो आपकी बोडी में भी जमेगी जब आपकी बोडी के इंदर फैट जमेगा तो क्या होगा मैंने बताना था हमारी जो प्लाजमा होगी प्लाजम में एक प्रोटीन होगा लाइप प्रोटीन का काम क्या होगा ब्लड में Saturated Fat का विखंडन करना उसको अप घटन करना उसको दिक्कत आएगी जब दिक्कत आएगी तो वो हमारी जो रक्त वाहिनया होती उसमें ठका बनेगी जमेगी और फिर जब ब्लड को रास्ता ने मिलेगा तो हर्ट को क्या बनेगी दिक्कत बनेगी उसको आगए सप्लाई भेजनी हो सप्लाई मार्ग में क्या बादा बनी होई है तो फिर हर्द को दिक्कत बनेगी और क्या आएगी हाड अटाइक उसके जो चैंबर होंगे वो क्या होंगे वो लिकिस होंगे किसके हर्ट के किले नहीं चीज़े देखे भई नारियल का तेल कहाएगा आपका इसी के अंदर आ रहेगा अगर आप इन चीज़ों का ज़्यादा यूज करोगे तो आपके स्वास्ते के लिए क्या होंगे भाई है हाँ नहीं का रहे है ठीक है नहीं मैं बताऊंगा आपको एक बिमारी बताऊंगा अगर आप स्वास्ते को ज़्यादा यूज करोगे तो आपको होने वाले बिमारी कौन से उड़ाएगी चलिए मैं बात करूँगा यहाँ पर एसंत्रप्त वसा देखिए मैं आपको यह चीज़े बताऊंगा फैट सबसे ज़्यादा कहा मिलेगा ठीक है नहीं सबसे ज़्यादा फैट मिलेगा आपको अखरोट के अंदर लेकिन अनिमल्स और यह फूट जो होंगे ना हमारे इन दोनों की फैट जो लेवल होगा वो डिफरेंट डिफरेंट होगा तो हम उनके सोर्सिस की बात अलग से करेंगे खरोट को बिफ जादा होगा यहां पे लेकिन कम ब्होंगा फ़स जête होगा तो यहां पर बात करते हैं उंस्साचुआट इड़ फैट की इसके स्रोथ क्या हो जहेंगा आपके तो यहां पे मैं आपको बता ना चाहओगा चितनह भी आपकी unsaturated fat होगी, यह सभी कैसी होगी, नया जमने वाली होगी, liquid form में रहेगे, और जब बहाँ liquid form है, तो बोड़ी के अंदर भी liquid form में, तब तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, तो हम यहाँ पे source की बात करते हैं, तो सबसे पहले में, मैं उसे की बात बताना चाहूँगा, जो हमाँ सबसे अच्छी होगी, नमबर एक पर लेखें आप, जैतून, ओईल, जैतून, ओईल, सबसे अच्छा माना क्या है हमारे लिए, नमबर दो, कुसुम, ओईल, अब इसके बाद, मैं अक्रोंट और बादाम की ओईल की बात रहूँगा, लेकिन ज्यादा कोशली होने के कारण, यूज ने कर पाने के न, नहीं कर पाने के न, तो उसके बाद मैं किसको लेकर जाओंगा यहाँगा, यहाँपे, सुरज मुखी, और उसे भी पहले मैं मुंख फली लेकर आओंगा, यहाँपे, मुंख फली ओईल, मुंख फली का तेल, इसके बाद दोंगा फिर मैं यहाँपे, सुरज मुखी सनफ्लोवर, सुरज मुखी का, इसके बाद आपका जाएगा, एक होता, अलसी, ठीक मेरे भाई, एक होता, आप कब सुनाओगा, अरंडी, देखाँ आपने कमी ओईल, इसके बाद आएगा तिल, ठीक, यह मैं ओईल होंगे, जो हमारे हर्ट के लिए, हर्दे के काम करने के, सही तरीके से क अच्छे होंगे कहीं न कहीं, किन की तुनला में, ऊपर वालो की तुनला में, रोज-रोज मखन खाओगे, रोज-रोज-रोज क्या लोगे, पनीर लोगे, तो कहीं न कहीं आपको दिकत बन जाएगी, मोटा पाजाएगा मिर भाई, तेल वो ही अच्छा, जो आपके हर्ट के अच्छा हो, आपको बोडियों ही बनाने, उससे मेरे भाई, आपको अपने सेदा, अपने हर्ट का ध्यान लखना होगा, अगर वो एक बार काम करना, उससे बंद कर दिया, तो चाहिए सब शीचे बेकार आपके लिए, तो यहाँ पर हमने बात की, अब मैं कुछ ड्राइफ बादाम का तेल, अख्रोट का तेल, अब बताइए, क्या आप इनको अपने धैनिक भोजन में यूज़ कर पाओगे, कर पाओगे, बहुत ज़्यादा कोशली होने के कारण, अब चीज़ें यह भी थोड़ी कोशली होती है, हम कहां चलते हैं मेरे भाई, उपर वालों की और चलते हैं, उनका ज़्यादा यूज़ करते हैं, तभी जाके हमें हार्ट डटेक वाली इतनी ज़्यादा बिमार्या बनी होई है, तो नोट केज़ आप इनको, चलिए आगे बढ़ें भाई, नोट कर रहो भाई भी, चलिए आगे बढ़ते हैं आप, अब मैं बात करूँगा, ट्रांस फार्टी फेट क्या होता भाई, अब इसके बात करूँगा, इसको आपको समझना होगा, अब से ज़्यादा, देखें अगर मैं बात करूँ, स्वास्ते के लिए अच्छा होगा, जहां स्वास्ते के लिए क्या होगा, बहुत ज्यादा, हाने कारग, वो आसानी से मिल जाएगा, लेकिन सैच्टिट कैसा होगा, कोश्ट्ली होगा, आसानी से नहीं मिले, अब जैतों आउयल कौन खालेगा भाई, सब कहां चलते हैं, सर्सो के लिए, और सफोला वगेरा ये यूज़ करते हैं न, तो हमने क्या काम के, बीच का फैट निकाल लिया, ना बहुत ज्यादा अच्छा ना बहुत ज्यादा खराब, जिसको हम क्या बोलते हैं, ट्रांस फैटी फैट, अब ये ट्रांस फैटी फैट कैसे बनेगा, मैं उसकी बात करूँगा, आपने एक प्रोसी सुना होगा, हाइड्रोजनी करन का, सुना, देखिए, तीन करन बताऊंगा, आपको एक उतो होता, वलकनी करन, ये किसका होगा, रबर का, फोस बनाने के हाइड्रोजनी करन के अभीक्रिया कराके, एक आटी फैट, जिसको हम क्या बोलते है, ट्रांस फैटी फैट का, निर्मान करते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, आपे ट्रांस फैटी फैट, ये कही न कहीं लंबे समय तक टिकाऊ होगा, अगर आप इससे कोई, फुट खाने पिने की सावंग भी बनाओंगे तो वो लंबे समय तक चिलेगे आपकी, समझे नहीं कहानी, तो लिखें यहाँ पर आप, लिखें, वसा के वेस्रोथ, जिनके हाइड्रोजनी करन करके, वसा के वेस्रोज जिनके हाइड्रोजनी करन करके, एक अन्य वसा बनाई जा सकती है, वे वसाएं ट्रांस फैटी फैट कहलाती है, प्रांस फैटी फैट कहलाती है, जिसका प्रियोग हम, जिसका प्रियोग हम, लंबे समय तक, लंबे समय तक, चलने वाली खाद सामंग्रियों के निर्मान में करते हैं, जिनका प्रियोग हम, लंबे समय तक, चलने वाली खाद सामंग्रियों के बनाने में करते हैं, यह प्रियोग हम, लंबे समय तक, चलने वाले खाद पदार्तों के निर्मान में करते हैं, जैसे, चिप्स, लिखे आप, जैसे, आपके क्याब रहेंगे भई, चिप्स, मैं लिख रहा हूँ आप है, भुजिया नमकीन, डाल तो कोई दिकत नहीं है, भुजिया नमकीन, हल्दी राम की जितने भी पोडेक्ट होंगे, सारे कौन से होंगे, ट्रांस पार्टी फैट के अगर मैं बताओं, यह देखिए, कमपनी कितना बेकूँ बना रही है, आपका बेटर बाइट, बेटर की तो, मनलब एक सुरक्षित रहने की जो होगी, वो 48 से 22 गंटे के बाद, खुद रुगन हो जाएगी, बेटर के अंदर, तो कहां चलेगा आपका इसकी, चार महीने, महीने, वो बस लगा दिया आपके साथ, बेटर बाइट, तो मैं क्या तो रहा हूँ, उसके अंदर उसका एक फ्लेवर डाल दिया उन्होंने, बेटर वाला, अच्छी रहेगे बहुत ज्यादा, अच्छा रहेगा, मार्केट में मिलेगा, बिस्किट और अन्य सामंगरी लिख सकते हैं आप यहां पर, अन्य सामंगरी, अब मेरे भाई, आपको यहां दखना होगा, एक क्योशन आएगा, आप से क्योशन पूछ लेगा, सिंगल फॉम कि वसा के हाइड्रोजनी करण में, वसा के हाइड्रोजनी करण की किरिया में किस धातु का प्रियोग उत्प्रेरक के रूप में किया जाता है, जानते हैं उत्प्रेरक क्या होते मेरे भाई, उत्प्रेरक वो पदार्थ होते हैं जो अभी किरिया के वेगो को घटाने या ब एक element डाल देंगे लगसे, जिसका काम क्या होगा, अगर fast होगी, slow करना, slow होगी, तो उसको fast करना, और वो क्या कहलाएगा आपका, उत्प्रे रख कहलाएगा, तो यहाँ पे जब, मैं वर्णिस्पती तेल होगा क्या करना, हाइडरोजनी करना, अगर process बहुत slow चला, या बहुत fast चला, तुम्हें किस धातो को यहाँ पे, उत्प्रे के रूप में यूज़ करूँगा, उसके लिए एक metal होगा, कौन सा, निकिल दातो, यह important point लिखिये आप, वसा के, हाइडरोजनी, वसा के हाइडरोजनी करन की किरिया में, उत्प्रे रख के रूप में, निकिल दातो का यूज़ किया जाता है, निकिल दातो का प्रियोग किया जाता है, और ये कितना इंपोर्टेंट होगा, ट्रिपल इस्टार लगा रहे हैं, क्योस्टन अबर SAC का फैवेट क्योस्टन कहीं बार, अब तक SAC ने पता नहीं कितने बाइस को रिपीट कर लिया, मैं आपको तीन, अभी तीन करन की बात करूँगा, मैं आप सामने तीन करन की बात करूँगा, जो हमारे SAC में बेसिकली उस हो रहे हैं, अभी, सबसे पहले मैंने एक होताओं, वलकनी करन, वल कनी करन, एक हो रहेगा आपका, पहले इसके बारे मात करता हैं आप एमें, वलकनी करन किसका होगा, रबर का, क्यों होगा उसको ठोस बनाने के लिए क्या बनाने के लिए ठोस बनाने के लिए यहाँ यहाँ यूज किसका होगा भाई उत्परे रख क्या बनाना यहाँ पर तलफर यह मैं यहाँ पर उत्परेखना लिकरके मैं लिखोंगा किसका यूज की वलकनी करण की किरिया में किस धादू का यूज किया था सलफर का के लिए सलफर का प्रियोग करते हैं रबर में हाटनेस लाने के लिए बहुत इंपूट अन्ड क्यूशन हो मैंने का ना तीन करण बताऊँगा आपको पहला कि नमद्द आपको हाइदोजनी करण किसका होगा पैट का एक होज़ाएगा किसका रबर का, जिसको हम क्या बोलते हैं आपे वलकनी करण एक हुझाएगा आपका गैलवी करण मैं बता रहाँ उसके बारे में भी यही पर आपको भी तो मैं यहाँ पर लिख रहाँ में गैलवी करण अब मेरे भाई कौन बच्चा बताएगा आपको पताऊगा लोह धातु को जंग से बचाने के लिए उसके उपर जिंकी कोटिंग की जाएगी और जिंकी कोटिंग करने के प्रिकरिया को हम क्या बोलते हैं यहाँ पर गैलवीन करण समझे रहाँ आप यहाँ पर तो अब यहाँ पर इस करण का क्यूज कहाँ पर रहेगा लोहे धातु को जंग से बचाने के लिए उस पर जिंक धातु की कोटिंग करना वलकनी करण क्या लाता है गैलवी करण के लिए जिंक धातु यहनि जिंक को बोलते हैं जस्ता जैडन कि कोटिंग करना क्या क्या लाएगा आपका अच्छा मैं एक बार तो बताऊंगा आपको एक होता जिन्हें रजिमी करन यहां पे लिख रहा हूं मैं कलर चेंज कर रहा हूं थोड़ा निर्शिमी करन यह क्या प्रकारिया होगी एक करन यह भी होगा Sun अगर माली कहीं पर बैक्टिरिया बहुच्छ जयादा हो और वहाँ से बैक्टिरिया को हमेशा के समाब्दद करने की प्रकारिया को क्या बोलते हैं मैं आपने जर्जमी करन तो यहां पर लिखूंगा मैं कि इस थाई प्रक्रिया को क्या बोलते हैं यहाँ पर हम निर्जमी करन समझे ना तो मैंने आपको चार करन बताए निर्जमी करन निर्जमी करन माल यह कहीं पर बैक्टिरिया का बोज़दा एफेक्ट हो रखा और वहां से हमें क्या करना बैक्टिरिया के इस एफेक्ट से थोड़ा सर रिलीप लेना तो क्या करना एक प्रक्रिया करनी होगी हमें क्या लेना होगा आइस लेना होगा एक कोल्ड इनवार्मेंट क्रियेट करना होगा वहां पर जैसे हमने वह जैसे मैं फ्रीज की बात कर रह आपको मैं फिर से एक बार बता रहा हूं पहली किरिया पांस फैटी फैट बने की प्रोसेस को क्या बोलते हैं आपे हम हाइडोजनी करन या दखना होगा आपको इस हाइडोजनी करन की प्रोसेस में उच्प्रेवक के रूप में किसका यूज होगा निकल रात हुगा समझेना कहानी फिर हमने बात की एक होता है वलकनी करन यह किसकी प्रक्रिया हो रही है आपकी रबर कोट बनाने के लिए और क्या मिलाएंगो उसमें सल्फर एक हमारा रगा गैलविनी करन गैलविनी भाई सोरी हमने गैलविनी करन करना असको गैलविनी करन यहाँ पर लोह धा जंग से बचाने की पर्किरिया होगी और उसके उपर किसी कोटिंग होगे आ पर जिंक जल्टात्व की कोटिंग होगी हालां कि एक ग्रीस होता ता ना ४ उसको लगा कर भी कि आप लोहिस को जंग से बचा सकते हैं लेकिन वह एक पमन एटली प्रोसिस नहीं होगा वह समय के लिए होगा वह समाब थुलेगा फिर वहां पर वह चीज़ आ जाएंगी एक हमने बात किसकी कि यहां पर जिमी करन की यह चारो करन आपको याद रखने होंगे ठीक है भई न हो गया भई नोट अब देखिए अब मैं जो आपको बताने जा रहा हूं वो अब तक का सबसे टा पॉइंट होगा जोगा भई अब मैं बात करोंगा यहां पर किस की वसा का जमना और इसका स्वाआट फोम में रहना यह किस पर डिपेंड करता यह रहना करना यह चीज़े यह इनको बोलते है फैट आधार पर ही हमारी fat होगी होगी solid form में लिक्विड form में आएगी तो कहीं बार question आएगा बताईए सूखने वाले तेलों में और ने सूखने वाले तेलों में कौन से fatty acid पाए जाते हैं यह question होगा कभी-कभी आएगा कि बताईए हमारे लिए मनुष्य के लिए कौन सा fatty acid बहुत लिखिए, पैट का जमना, वे सूखना, पैट का जमना वे सूखना तो एक ही बात है ना वही, वे ने सूखना, अब कि बार किसकी बात करूगा है, आप में, ने सूखना, वे दर्व अवस्था में रहना, दर्व अवस्था में रहना, वसा में उपस्थित, वसा में उपस्थित, फैटी एसिड की उपस्थित के कारण होता है, तो फैट का जमना, वे सूखना, वे ने सूखना, ये दर्व अवस्था में रहना, वसा में उपस्थित, फैटी एसिड, पर निर्भर करता है, अब सब नमबर एक पर लेखिए, ने सूखने वाले तेलों में, ने सूखने वाले, वसा लिख लिए, ये तेली बूतर में सही होगी, फैट में पाय जाने वाला, पैटी एसिड, ओलिक एसिड हो रहाएगा, कौन सा, ओलिक एसिड और ट्रिपल इस्टान लगा लेना, जब कभी आप एपसी आई का एक्जाम देने जाओगे न, उठाएकर देखना, पुराने औलिक ऐसिड औलिक ऐसिड, ये ओलिक ऐसिड, ये ओलिक ऐसिड है क्या एक ऐसिड इभी अँप इस बात करोगा भूँगे बही अअब लिक, औलिक ऐसिड, ये फोलिक ऐसिड चलाएक जलागा ना वैटामिन से में इकलवाले, बहाल नीग alligator हो बहाएँ सेवाँ आब फैट म या फिर जमने वाली वसा में पाए जाने वाले पैटी एसिड ये कौन से रहेंगे आपके लिनो लिक पैटी एसिड नोट के जाब इनको अब मैं यहाँ पर दो फैटी एसिड क्यों बात करूँगा भाई मनुष्य के लिए मनुष्य के लिए अनिवार ये फैटी एसिड लाइनो लिक लिनोनिक एक हो जाएगा लाइनो निलिक दोनो फैटी एसिड क्या आप जाएंगे भाई हमारे लिए मोस्ट इंपोर्टेंट बहुत जादा अनिवारी होंगो दोनो लाइनो लिक और लाइनो निलिक एक मिस्टेक इसमें भाई यहाँ पर लिनिक लि निक और हमने लिखा निलिक यह सही करना समझें न कहानी आगे बढ़ते हैं भाई ने दोनो ना चेंज है भाई यह लाइनो लिक यह लाइनो लिनिक पैटी एसिड हो पैटी एसिड अंतर तो मेरे भाई माइट्रो कोईट्रे बताएगी जब उसको यह अज़ेस्ट करने होगे अपने अंदर पैट बनाने के लिए लिकिए हमारे सरीर में हमारे सरीर में वसा उतकों के अंदर एक लेयर के रूप में एक लेयर के रूप में संचित रहती हैं एक लेयर के रूप में संचित रहती हैं जिसे पैने कुलस एड़ी पोसस कहते हैं जिसे पैने कुलस एड़ी पोसस कहते हैं जिसे हैं बताएयए पैने कुलस एड़ी पोसस क्या है वहाँ एक लगियर के रूप में क्या होगी जो कहीं ने कहीं हमारे बोड़ी के टेम्टीचर और साथ ही जो क्या होगा भई बाही आगाहसरी क्या देगी हमारे सुरीर को एक सेप्टी देगी समझे काहानी यह समझे काहानी आप ये क्या करेगी इसका काम क्या होगा आप मान को कंट्रोल करना आप मान को क्या करना इसको बैई कंट्रोल करना होगा और साथ ही जो बाहिया आघात होगा बाहिया आघात होगा कहाँ पर हमारी बोड़ी पर उससे क्या देना होगा थोड़ा एड़ी पॉसस का होगा, नोट केजिए आब इसको. अब मैं यहाँ पर लाश्मोंट के बात कर रहा हूँ. यह एंटरो इसकलो इस एंटरो इसकलो एकमेंट रोसिस इसकी बात कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर. डिलेक्ट फोंबे आएगा, एंटरो इसकलो रोसिस क्या है? डिलेक्ट क्योशन आएगा, एंटरो इसकलो रोसिस क्या है? तो इस आंसर क्या करना होगा इसका? तो देखिए, अगर आप saturated fat का ज्यादा यूज़ करोगे क्या करोगे saturated fat का ज्यादा यूज़ करोगे तो मैंने वे आपको बताया fat आपके tissue के इंदर एक layer के रूप में store होगी जिसको हम क्या बोलते है paniculus adiposes ये paniculus adiposes जो होगा ये कहीं न कहीं इतना लचीला हो जाएगा वो fat लटकना start हो जाएगा समझते हो न कहीं बार तोंद का लटकना ये हाथ की जो fat होगी निची लटकनी start हो जाएगी उस disease को हम क्या बोलते है anthrosclerosis बोलते हैं यहाँ पे समझे काहने आप ये किस कारण से होगी संत्रप्थ वसा के ज्यादा 7 से समझे काहनी ये point आपको याद रखना होगा तो मैंने कुछ fatty acid की बात की ये store कहाँ पे होगी उसकी बात की मैंने साथ ही बात की कहाँ पे बनेगी क्या काम होगा कितने type की होगी ये साच सी चीज़े हमने fat के लिए जो हमारी आने वाले अग्साम की तुष्टी से important थी सारी हमने यहाँ पे क्या कर लिए अपनी cover कर लिए अब बाकी आपको fat में क्या करना होगा इस class का एक बार अच्छी सी division करना होगा दो तीन बार देखना होगा पढ़ना होगा आपको कही तरी किसे और छोटे छोटे जो point होगे वहाँ आपको क्या करना होगा लगसे underline करके बार बार पढ़ना होगा और फिर fat से आने वाले question जो आपने previous exam में किये ना उनको एक बार match करना कि जो हमने यहाँ पे class ले वो क्या question यहाँ से हमारे attempt हो रहे या नहीं हो पारे अगर वहाँ तो कुछ कमी होगी तो आपको और ज्यादा मैनत करने के आप शकता होगी फिर तो हमारी आज की class में क्यावल इतना ही होगा ठीक है भाई बाकी की अगली जो class होगी हमारे वो किसकी होगी मैं चल पढ़ाऊंगा आपको वोटर पढ़ाऊंगा ठीक है मेरा भाई कर देखें आज क्यों हमारी klas होगी इससे पहले मैं भोजन पढ़ाऊंगा आपको भोजन में मैंने आपको क्या करा आया आप वीटामिन कर आया मैंने कार्बोड़ इट करा प्रोटिन कर आया फेट कराया और इससे पहले अब आपकी जो आज की क्लास होगी होगी इसकी होगी मैं जल पढ़ाऊंगा यूकि जल भी हमारे क्या होगा भोजन का एक पार्ट होगा और मैंने बता है फाइवर उसमें से मैंने आपको क्या बता है जल और जो आपके यह होंगे कहना यह आप मैं जो बता रहा हूं आपको जह कैसे होंगे हमारे जिस मेंसे क्या होंगे कुछ जो नुटिशन होंगे हमारे यड़ प्रणीच पदार्थ वो सभी कैसे होंगे ऐकार्बनीक और बाकिश Jew में कैसे होंगे हमारे कार्बनीक तो अब मैं आपको पुराने किया जा रहा हूं जो एकार्बनीक पोशक पदार्थ होंगे उनको बढ़ाने जा रहा हूं उसमें सबसे पहले क्या लोओंगा आज मैं तो मैं अगर कहूं जल एक compound है आप इसी से agree हो ना कि जल एक योगिक है किसका hydrogen का और किसका oxide का और इसी definition को मैं दूसरे सब्दों में इस तरह से बोल सकता हूं कि जल क्या है hydrogen का oxide तो मैं दो वर्ट्स दूआं किसके लिए जल के लिए और दोनों का लेवल क्या होगा chemistry लेवल का होगा मैं अभी जो वोटर की बात करूंगा तुम्हारी जोग्रफी chemistry और physics तीनों लेवल पर बात करूंगा तो सबसे पहले मैं यहाँ पर बात करता हूं जल है क्या तो जल हाइड्रोजन का एक ओक्साइड है यह पॉइंट आपको यह दखना होगा जिसका रासाइनिक सुत्र जिसका रासाइनिक जो केमिकल फॉर्मूला होगा इसका वो क्या होगा है एच टू ओ यह तो हर बच्को बता होगा लेकिन चीजह यहां से सशु के इस टू ओ कहीं और से सशु आपके लिए हमें एक जल का ऑक्साइड होगा इसमें वो दो चीजह बात करेगा मैं इसी के लिए एक विड ओर यूस्ज करूँंगा यसे मैं कहूं यहाँ H2O क्या है अब मैंने ये तो chemical name दिया किसका जल का अगर मैं यही पर बात करो फिर H2O क्या है तो यह क्या होगा एक योगिक किसका hydrogen का और oxygen का समझे रहा है आपर काहनी तो लिखिए H2O hydrogen वे oxygen का एक क्या होगा मेरे भाई योगिक योगिक के definition हर बच्चे को बताऊगा definition योगिक के कौन कौन जानते बच्चे भाई जब दो या दो से रिक तत्व या पदार्थों को एक निश्चित अनुपात में आपस में संयोगित या मिलाया जाता है तो बनने माला जो पदार्थ होगा आपका जो तीसतरा पदार्थ आपको मिलेगा वो क्या कहलाएगा आपका योगिक कहलाएगा जैसे मैं कहूं जल ठीक है नहीं अब मैंने क्या लिया यहाँ पे hydrogen लिया और क्या लिया oxygen लिया और दोनों को एक निश्य तनुपात में मिलाया तो क्या बन क्या में सामने जल बना जिसको हम बोलते है H2O आगर मैं बात कर यहाँ पे ही जो हमारा H2O होगा है निकी जल होगा जल में hydrogen वे oxygen के परमानु भारो का अनुपात यह कहीं बार क्यों शुन आया भाई जैसे मैं कहूं एक ग्राम ठीक है नहीं जल में hydrogen वे oxygen के परमानु भारो का जो रेस होगा वो कितना होगा यह चीजा आपको अच्छे से याद दखनी होगी मेरे भाई तो जैसे हम इसको count करते हैं ऐसे नहीं करते हैं देखिए यह क्या हुआ हुआ है अब मैंने यहां क्या लिखा परमानु भारो का अनुपात जो रेस्वा बताना होगा मुझे किसको को इतना हो जाएगा को ए परमानों भार एक होगा ना कि यह कि इतना हो जाएगा तो एक और इसे कितना रिगा और टो इसका यहां अयलन चीजिस्की ऐना दो कितना ऑ Cum अक्सिजन का सोला कितना बनाए कितना आए कि वन प्रेसो एक अनुपात आठ एच और यह क्या होगा यहां ओ ठीक है नहीं ऑक्सिजन का यह मैंने क्या बताया यहां पर परमानु भारों का अनुपात परमानु भारों का अनुपात और कितने कुवांटेट में बताया एक ग्राम जल यहां एच टूओ के लिए मैं फिर क्या रहा हूँ भाई क्यामेस्टी के लिए फैवर्ट क्योशन होगा यहां से बनाने के लिए वह आप से एक बड़े सी अच्छी सी दिमांड रखेगा एक ग्राम जल के अनुवो में हाइडोजन और उक्सिन के परमानु भारों का जो रेस होगा वह कितना हो जाएगा तो आपको क्या करना होगा यहां तो यहां पर अच्छे से लंड कर लिए एक बार अच्छे से माइंड में सैट कर लिए जैफिसको आप निकालना सीखिए क्या करना होगा मैंने लिखा हैं एक ग्राम जल के अनुवो में हाइडोजन और उक्सिन के परमानु भारों का जो रेस होगा वो कितना हो रहागा यहांपर लिखा मैं hydrogen और oxygen के परमानों भारों का जो अनुपाथ हुदाएगा एक अनुपाथ 8 यहां तक के लिए के लिए ना यहां तक सबका चलिया आगे बढ़ते हैं पर अब मैं बात करूँगा यहां पर जैसे मैं काऊं एक ग्राम जैल में हाइड्रोजन वे ऑक्सिजन सोट में देख रहा हूँ है आपर के अनुवो के आइतन का अनुपाथ यह अलग से चीज़ों हो गये आपके लिए अब देर्फ कैसे क्यांट करना होगा आप किसके बाद कि यहां पर किसक की बात कि यहां पर आप के बाब प्रमाहनो भारो की तो बात के यहाँ पर आउपन की अब कैसे देख से चुछ याँ पर on बर एक कितने लिए मैंने दो बेंगर इीक तो कितना एक डिए 2 पर जो इतना ऐगा यह हमारा धो आन नौ पार एक उस अ insanely तो ये दो चीज़े आपको यहां दखनी होगी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ जल और जल के बारे में मैंने इसका एक जो रासाइनिक लेवल की जो चीज़े होती है अभी मैंने आपको बताई यहां पर एक बार फिर्म देखते हैं अभी जल है क्या तो हाैडिवन का एक ओक्सइट जिसका केमिकल लेम क्या होगा एक चीज़ें यहां पर अब मैं बात करता हूँ एक ग्राम एस्टो में जल में हाइड्रोजन वे औक्सिजन के प्रमानु भारों का अनुपात कितना होगा यहां पर तो उसके लिए हमें क्या करना होगा जितने भी हमारे लेकिन क्या करना हो на को मुटी-मूटी यहां थम्सका है सो ला इन पर लेकिल नयुक्स है किरें मेरी बाकनंपात किसा घ्राम में इसका हाइडोजनока और कितना होगा तो उसके लिए क्या करना होगा यहां पर यह लिखना होगा से अब हम आगे बढ़ते हैं यहां से अब मैं बात करूँगा लिखे जल का सबसे शुद्धतम रूप यह कहीं बार क्योशन आया जल का सबसे सुद्धतम रूप कौन सा हो जाएगा यानि कि सबसे प्यूर वाटर तो यहां चीजे क्या करनी होगी 21 समझे आपके पुरा एक प्रोसिस होगा जैसे आपने सुना होगा चल का प्रभाजी आसवन प्रभाजी आसवन सुना और यहीं प्रभाजी आसवन एक तो हमारी लैब में होगा और एक कहा होगी हमारे प्रकृतिंगेpower उसको में बोलते हैं जल चक्र देखे कहानी क्या होगी मैं आपको समझा रहा हो यहां पर यह हुगा अब मैं ध्रातल पर क्या ले रहा हूँ एक छोटा जलमंडर ले रहा हूँ और मैंने क्या ले लिए एक छोटा सा समुंद्र ले लिए यहाँ पर ठीक है मेरा भाई अब इसमें क्या होगा यहाँ पर यह जल होगा पानी-पानी होगा हर जाए आपर ऊपर क्या निकलेगा यहा रहेगा नदिया चाही हें नदियों का जल को आएगा सब ने यो के माधियम से में अब जब जल आएगा तो का माध्यम क्या होगा जोटे च्छोटे कोवाइड के रूप में कहाएगा जहलेग समझे Cheese को ऑब जल का रहाएगा इस समद्र में जल क्या होगा है आसुखिक्यों कि जलatra तरी क्या हो और यूप सुद्र के रूप में क्या पाइद आएंगे आपके छोटे-छोटे मिनल्स बहुत माइक्रो कॉंटिटी में ठीके मेरे भाई अभी जल हमारा क्या हो चुका असूद्र जल्क क्या आपने कभी सुना समुंद्र का जल्क पी नहीं होगा नहीं होगा क्योंकि इसमें बहुत सारा अब यहां पेप्रेद्चाड और नहीं होगी वास्पित नहीं होगी केवल जो जल होगा वह सब्सक्राइगा और ने द्सक्राइख नियजह जर्क होगा जैसे इस हिसंद में हिम्लेखा और नहीं आट ऐले जैसे ही संगनन हो तो हमारी वायुमन के सबसे निचली प्रत होगी उसको हम बोलते हैं वहां पर क्या बन जाएंगे कुछ चोटे क्लाउड्स बादल बहुते हैं इस बने हैं बादल में जो जल होगा वह कौन सा मुझा सबसे तम रूफ होगा कियो कोई क्या निया सूद्य यह बात करनेगी अब जब यह एक्टिविटी होगी हाई प्रेश वाली तो बादल क्या करते हैं जल मंडल से स्थल्मंडल पर आएंगे भई जैट इस्ट्रीम आपने सुना ओगा पवने होती है वाई पारीक पवने उनके माध्यम से कहां रहेगा धरातल पर यानि कि यह तो जल मंडल होगा यह कहां रहेगा धरातल पर यह चीजज समयजने होगी वर्सा होने का प्रोस्टीस यह होगा और जब यह इस पर आएगा तो यह बादल कहां चुके है जैट इस्ट्रीम के माध्यम से मानसून बन करके धरातल के उपर और यहां आधरता ज्यादा होगी है यहां आधरता ज्यादा होगी यह बताई है आप मुझे कहाँ होगी यहां होगी ने और यहां क्या होगी काम होगी अब यह जो सन्ग्नन के काणन बादल बने थे इन संग्नन का यहां विग्टन हो जाएगा कि अब क्या का ध्रातल गर्म होगी जब वह गर्म होगी तो क्लाउड थे यहां क्या एगी पानी कि बूंदन्य ये जहांगी मेरे भाई और अगर उन पानों की बूंदों को एक अ quantify काँच के बरंतन में किस में स्टूर कर लूँ तो व घृ रह सक रूद जल मुझे किस पॉनट पर पोशचना था वर्सा के जल पर जल ча सबसे रूब हो जाएगा वह कौन सा रहेगा वर्सा का जल तो इतनी जो चीजे मैंने आपको बताई तो मुझे वह सारी चीजे हटानी होगी और क्या लिखना होगा यहां पर जल का सबसे सुदुतम रूप क्या होता वह यहां पर वर्सा का जल जिसको हम क्या बोलते हैं भाई डिश्टल वाटर या आसुत जल जिसको हम क्या बोलते हैं आपर आसुत जल किला नहीं चीजे भाई नोट किज़े आप इसको देखें चीजे समझनी होगी जब तक चीज समझोगे नोई तो आपको लोंग टाइम मेमोरी नहीं बन सकती आपकी अगर आप उन चीजों को रटने की कुछिस करोगे बार बार तो कितना जब तक विटामिन बेसिक्स एक्टिव होगा तब तक काम चीजे आपके साथ और जैसे ही विटामिन बेसिक्स का लेवल क्या हो हमारी बोडी के इंदे थोड़ा कम हो चीजे आप किस मर्ति लोग भुल जाओगे आप उसको तो हमें क्या करना होगा वो चीजे समझ नहीं होगी जब आपका कॉंसेप्ट के लिए रोगा तो चीजे आसान हो जाए आपके लिए बहुत जादा अब देखिए जल का सबसे सुत्तम रूप आप जान चुके क्या होगा वर्षा का जल रोशी समने देख लिया क्यों होगा एक बात बताईए आपने कभी गरम पानी किया आना जब आप पानी को गरम करते ना कुछ समय के प्रस्चान आपके जो धादू का बरतन होगा उसके निचे एक सप पानी उड़ दाएगा नबग नीचे राजाएगा किसके कोटिंग के रूप में नीचे और इस प्रिक्रे को हम क्या बोलते हैं जल का प्रभाजी आस्वन यह जो हमारा विशलरी होते हैं डिस्टिल वाटर यह इसी प्रोसीस से बनता हुई समझे कानिया तो जल का सबसे सुत्तम रूप आपका कौन सा जाएगा वर्सा का जल जिसको हम क्या बोलते हैं यहां पर इस्टिल वाटर या आसुत जल अब मैं बात करता हूँ यह जो आसुत जल होगा यह वैद्धूत का कुछालग होगा यह सुचालग होगा इसका चीजे मैं फिर बोलना हूँ एक बात समझ नहीं होगी मेरा भाई रटने से काम नी बनने वाला चलिए लिखे जल का जल का शुद्धतम रूप उसमा वैवै धुत अब देखिए उसमा मैंने गलत लिखा सही लिखा मैंने उसमा गलत कर दे हैं मेरा भई यहाँ पह असमा का मतलब क्या होगा उसमा तो हीट भी होगी क्या ये गरमली होगा गरम तो होगा मेरे भाई तो केवल मुझ को लिखना होगा वैध्धूद अगर वहां आया उस्मा और वैध्धूद तो आपको वहां से उस्मा को खटाना पड़ेगा तो जल का- सुदुतम रूप वैधुत का क्या होगा भाई ये कुछ आलक होता है कि अगर आप वर्सा के जल में क्या डाल दो बिजली की वायर डाल दो और बरतन किसका होगा आपका काच का हो तो उसमें इलेक्ट्रॉन्स का फोलो यानि करंट नहीं चलेगा आप उसमें हाट डालेना है ठीक है मेरे भाई चलिए अब देखें यहाँ पर मैं बात करूँगा इसके पी एच बान की लिखिए शुद्ध तम जल का पीएच मान देखें अब यहाँ बात करने हो गी है कितना हो रहेगा तो अब नहीं जुद्ध फिर हो गारन कि लिख नहीं करेगा तो क्या कि अधोह उद्ध पर seram में थीक है नहीं तो सुद्धितम जल का पी एच मान कितना ओं इतना बान्याज़वान दे यहां तक बताइए कोई चीज आगर आपको समझ ना ही हो तो बताइए एक बार चलिए बताइए बताइए देखिए भाई, अब मैं आवे बात करूँगा जल की आगे की चीजे, हमारे सरीर में जल की मात्रा कितने परसेंट तक होगी, अब देखिए यहां अलग-अलग राइटर ने अलग-अलग डेटा दिया, मैं क्या रहा हूँ आप बड़े कनफुजन होगे यहां पर, कुछ लोग 65-70, कुछ 57-65, और कुछ 7-65, तो आप किस डेटा फरजाओगे, तो आपको जाना ह होगा 65-70, क्योंकि हमें यहां आयोग की बाते माननी होगी, ना कि राइटर होगी, आयोग किसको क्या सही मानना, वो चीज़े लेके चलनी होगी, तो लिखिए मनुष्य के जल में, जल की हमारे स्रीमें, जल की मात्रा, 65-70, प्रतिस्थ, मैं पहले कहा रहा हूँ, यह होगी, अपना अलग डेटा होगा, अब मैंने यहां पर बात की, अब इसके बाद में अगर बात करूँ, हमारे स्रीर में जल का नियमन, किस आंत्रिक, अंग के दवारा होता है, अंग के दवारा होता है, मेरे भाई, बड़ा ही अच्छा की उप्षन होगा, और जिस बच्चे को इसका आंसर पता होगा, क्या करेगा, किड्नी, यहनि किसको बोलते हैं, वग, तो हमारे स्रीर में जल का नियमन, नियमन का मतलब, इसका नियमन का मतलब क्या होगा, यहां नहीं करने देना, तो इसको कंट्रोलिंग पाउर किसके आत में हो जाएगे, यहां पे, किड्नी, यह पाट करेगा, किड्नी, समझेना एक कहानी आप, आगे बढ़ते हैं पर, जल के बारे में हर चुट-छुटी बात करनी होगी, जो आग्जाम से संबंदित होगी हमारी, अब हम बात करते हैं भई, अब यह तो जल होगा, जल के लिए आगे बढ़ता हूँ और अभी, जल के परकार, तो प्रत्वी पर, जल दो अबस थाओं में मिलेगा आपको, जो हमारी प्रत्वी होगी, प्रत्वी पर, अब मैं, क्यामिस्ट्री से स्वड़ा बहार आ रहा ठीक है भई, आगे चलते हैं आप लिखे प्रत्वी पर, प्रत्वी पर, जल की मात्रा, कितने होगे भई, 71 परतिसत, कितने, 71 परतिसत, ठीक है मैरे भई, अब यहाँ एक चीज़ा आपको और याद देखनी होगी, प्रत्वी पर, जल, किन-किन अवस्थाओं में पाया जा जाता है, किन-किन अवस्थाओं में पाया जाता है, मेरे भई, यहाँ से क्योशन कहीं बार आया, कि हमारी प्रत्वी पर जो जल होगा, वो किन-किन अवस्थाओं में होगा, तो आपको चीज़ा बताऊगा, कि जो हमारी प्रत्वी होगी, प्रत्वी पर जो जल होगा, वो से विजिकली बाद नहीं करना चाहरा हूं मैं एक जोगरीफल कंडिसन पर बात कर रहा हूं यहां पर हमारी प्रत्थी पर जो जलोगा वह दो था वस्ताओं में मिलेगा किसमें एक तो हिम के रूप में जिसको हम बोलते हैं और दूसरा नदियों में जेलों में साग्रों में महासाग्रों में तालावों में और भूमिगत्र, शम्जना काने आब एक तु कहान मेरा जला में हिम यानि ग्लेसियर में जो बड़े-बड़े क्या होते हैं, हमारे mountains होते हैं तुम्हें बताओगा और पर क्या होगा हम रेखा है बाहर की जो जितने भी जलवास भोगी हो किसमें जल के रूप में बदल चुकी होगी कि दूसरा हमारा एक तो रहेगा सागर कि महा सागर कि भूमिगत जल कि एक रहेगा हमारा नदियों में कि अधिकर देना भाई आपको पताओगा प्रस्षी पर जो जल मिलेगा यहां पर मिलेगा इन अवस्थाव में मिलेगा अब देखिए यहां पर जल का सबसे जल का ठोस रूप होगा वो किस रूप में मिलेगा आपको कि देख मैं आति कंग ग्लेशिः और उस घल क्लेशिः जैसे टम्परिटराब को वह अग्लेऋ वह तैनल स्रीटाइन नीकिले जल स्रीटाई निकखिगी और जल पधनीboarding श्राउप लेने के प्रशाद क्या मनेंगे नदिया बनेंगे और वह एक जल जाएगा ये पूरा बन जाएगा जल चक्र मोलते हैं सब्सक्राइब अब मैं यहां पर देखें ध्यान थोड़ा इधर रखें मेरा भाई यह दिक्त आप इके सामधे बंदेगा ध्यान हटा तो दुर घटना घटी तो ध्यान सुनिए जल का सबसे सुत्ता हुरूप हमने बात कि आप सब्सक्राइब और कि आप इसको नोट किजिए भी आप हो चुका ना चलिए लेकिस साधारन ताप पर साधारन तापर जल बताईए कैसा होगा एक तो रंग हीन होगा दूसरा क्या हो रहेगा भाई स्वाध हीन और किस अबस्था में होगा दर अबस्था में कि नोट किजिए आप इसको कि चले भाई आगे ठीक है भाई अब मैं बात करूँगा यहां पर जल के प्रकार की जल के प्रकार तो यहां आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा आपने कहीं बार पढ़ा होगा जल दो प्रकार का होता है एक soft water और एक hard water, पढ़ाना आपने, एक soft water और एक hard water, तो लिखिए, रासानिक संगठन के आधार पर, जल दो प्रकार का होता है, रासानिक संगठन के आधार पर, दो प्रकार का होता है, कि लेना यहाँ पर अब देखिए मैं बात करूँ इसके यह दो टाइप कौन-कौन से होंगे एक तो जाएगा हमारा मर्दुचल एक हमारा हो जाएगा यहाँ पर कठोर चले समझेना कहानी आप इसी को हम बोलते हैं भई मेठा जल ठीक है नहीं सॉप्ट वोटर सॉप्ट में डाल जाएगा एक हमारा हो जाएगा कठोर जल ठीक अब हमने बात की कठोर जल और जो मर्दुचल होगा इनकी पहचान क्या होगे यहाँ पर देखिए सॉप्ट वोटर इसके लिए मैं एक सब्द दूँगा वहजल जो साबुन के साथ आसानी से जाग देता है वहजल मृदुचल यहाँ पर यह दोनों चीज़ आपको बड़े किलियर सब्दों में पता होनी चाहिए मेरा भाई यहाँ कि वह जल जो साबुन के साथ बड़ी असनी से क्या देगा जाग देगा वह क्या कर लाएगा आपका मृदुचल और इसी को हम क्या बोलते हैं पीने योग्गे जल यानि डिंकिंग वोटरी का रोप में आप किसको यूज करोगे इसी को करोगे मृदुचल को बात करते हैं कठोर जल मैं इसके लिए एक सब्दों दूँगा वह जल जो साबुन के साथ आसानी से जाग नहीं देता है बलकि क्या रहेगा मेरा भाई बताइए अवक्षेपित हो जाता है अवक्षेपित हो जाता है यह जल पीने योगे नहीं होता है पीने योगे नहीं होता है ठीक लिखे लिखे इस जल की यह है विसेश्ता आपको बताया भी मैंने जो कंडिशन बताइए नहीं किस वाले जल की जो जल के साथ आसानी से यानी साबुन में मिलने के क्या नहीं देगा जाग नहीं देगा बलकि क्या रहेगा अवक्षे पर थोड़ेगा फट जाएगा वो क्या कहलाएगा आपका कठोर जल और यह क्या पिने के लिए योगे होगा नहीं होगा और इस प्रकार के जल की यह है विसेश्ता क्या कहलाएगे जल की कठोरता कहलाएगी हाटनेस समझेना कहानी आप इस जल की यह है विसेश्ता जल की हाटनेस कहलाएगी कठोरता कहलाती है जल की कठोरता कहलाती है अब मुझे सब कुछ छोड़ना होगा अब क्या पढ़ना होगा जल की कठोरता अब मैं थोड़ा इस इसको आगे लेकर आ अब मुझे बात करने होगी किसकी कठोरता की ठीक है यह पर इचलिए अब हम बात करते हैं यहाँ पर यह सबने किसी दिए मेरा भाई आगरा हां जी देखे जहां जल क्या जाएगा अवक्षित हो जाएगा जैसे आपने कई बार कप्ड़द होने के लिए डिटरिजन डाल दिया असमें अब यह है क्या यह सोडा यह है क्या भाई आपका है कि यह यह डिटर्जन पाउडर आपका है इयँ केमी कलीनगेठ आपक नियां करेगा जल के साथ किया तो और एक्षे कर देंगा तो जल के अंदर पहले से क्या बहुत सारी असुद्यां मैंगे इंके सलफेट और उन कुछ क्या होंगे लवन गूले होंगे जब उनके साथ रियक्षन करेगा तो जल के साथ वह चीजा क्या व्हाँ हैं कि फट जाएंगी फटने को हम क्या बोलते हैं अवक्षेपित होना क्य मैं था किसी चिर्ण का फट खळानां जैसे ब्रौ का फट आना उसको बोलते आव खषय thrill हो चुगा हम बोदे क्या ची जल्णा दुद हमारा सनुका की खिष्थ हो जित कीस बनना हैं यह रोगा छिल पहने तो ने तो कहले नहुंगा अब अब हम बात करते हैं यहाँ पर जल्की का ठोड़ता लिखें जल्की का ठोड़ता अगर मैं यहाँ बात करूँ जल्की का ठोड़ता की तो जल्की का ठोड़ता दो प्रकार की होती है कितने प्रकार की उजाएगी यहां पर हैं दो प्रकार की नमबर वन यहां पर एक कौन सी रहेगा हमारी एस्थाई कठोरता और एक हमारी उजाएगी मेरा भाई यहां पर कह FIFA प्रमानानटी हाडनेश और इसको क्या बोलते हैं यहां पर हम तैन्परेरी हाडनेश एक को बोलते हैं यहां पर हम प्रमानाइटली एक को बोलते हैं यहां पे हम TH, तो यहां पे P का मतलब क्या होगा, permanently, और T का मतलब क्या होगा, यहां पे हमारी temporary, चलिए बाई, सबसे पहले बात किसी करते हैं, स्थाय का ठोड़ता गिर्म, कि किसी की कर लिज़े, कrophe मैंने यहां पर क्या हैं, एक जल लिया, यहां इसको थियोरीय नहीं किरा ना, मैं केवल मैपिंग से बात करूँ ने हैं इसकी सिजिया, अब देखे यहां पर क्या लिया लिया जब इस जल नहींद जम्यां का घुला होगा? KLAES, प्लस मेंगनेशियम कैल्सियम वे मेंगनेशियम के सल्फेट होके के लborक्त से लोड घुलिए होँगे यहाँ पे के समझे ना कहा निए भात की हमारे जल के इंदर कैल्सियम उर्प्रस्मैशियम य तुम्हें को जल में जो हाजनेस आईगे वो कौन से रहेगे आपकी परमानेंटली और मैं इधर बात करता हूँ किसकी ऐस था इकट होड़ता जब जल में कैलसियम प्लस मेगनेशियम कि क्या घुले होंगे बाइकार्बोनेट मेरे भाई यह चीज़े आपको बहुत अच्छी तरीके से समझनी होंगी तो इस टाइगराम को आप बनाईए मैं एक बार फिर से रिवाइस करा रहा हूँ आपके चीज़े देखिए जल की हाड़नेस दो प्रकार की एक हमारी कौन से रहेगी इस थाई और यह कौन से रहेगी एस थाई अब यह क्या एक पहचान होगी यहाँ पर जब हमारे जल में कैलसियम प्लस मैगनेसियम के सलफेटों के क्या घुले होंगे यहाँ पर छोटे चोटे पार्टिकल्स यानिकी सॉल्ट घुले होंगे लवन घुले होंगे उसके हमारे जल में कैलसियम प्लस मैगनेशन की क्या गुले होंगे बाइकार्बोनेट तो वो कहीं ना कि सोट टाइम के लिए हाइगी हाड्नेस और इस प्रकास से इस हाड्नेस को हम क्या बोलते हैं आप एस थाई कठोरता ठीक है ने अब इनको कुछ विदियों के दौरा हम क्या दूर करते हैं तो हम में सबसे पहले कया करना होगा जल की अस थाई कर से होगी और यहाँ यह वाले मिलने के कारण होगी आब इनको दूर करने की व发 मैं बात करूं से पहले होगी तो इसको बताओंगा तो क्या करना होगा इसकी दो परिक्रिया होगे हैं मारे पास देखिए एक तो वह होता ना कि कुछ लोग शोटे बड़े जो गरीब आदमी होगा वो वो सपस्तार साधन अपनाएगा जो बड़ा आदमी होगा वो बड़े स बाधन अपनाएगा कि तो मुझे क्या करना होगा सबसे सिम्पल जल की एसत्व कर्ठों करने करने मेरे पास प्रोसिस होगा हो क्या का हो इस जल को उबाल करके कि जल को उबाल करके पहली कलिया ठीक है नहीं अगर मैं इस जल को क्या कर लूँ मेरे भाई उबाल लूँ तो यह क्या जाएगी भाई इसकी हार्डनेस समाम तुझाएगी ठीक है नहीं नंबर दो क्या लिखाए मैंने आप यह भाई है ठीक है मेरे भाई अब मैं अगर सोडियम कार्बोनेट डाल करकी क्या करूँ उसको गर्म करूँ तो क्या रहेगा यह एक बड़े पैमाने पर और बहुत ज्यादा क्वालिटी के बड़े निकि एक अच्छे प्रोसिस के ताहद ज्यादा प्योर हो रहेगा तो यह एक सस्ता सा होगा यानि कि जल को सोडियम कार्बोनेट यह इसको बोलते हैं कि आप यहाँ पर हम सोडियम कार्बोनेट कि मिला करके गर्म करने पर तो दो प्रोसिस होंगे हमारे पास जल की टैंप्टेरी हाड्नेस को दूर करने वाले ठीक है मेरे भाई आगे बढ़ू चलिए अब मैं बात करता हूं यहाँ पर जल की जो हमारी है इसको दूर करने की क्या पर क्रिया होगी और कैसे होगी देखिए नमबर एक जल को अबाल करके इस नमबर दो यह दोनों पर क्रिया यहाँ भी होगी और यहाँ भी होगी दूसरा स्टॉडियम कार्बोनेट मिला करके गर्म करने पर ठीक है मैंना भाई नोट करें जाब इसको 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 आइए और तीसी चीज़ों जो होंगे हमारी होंगे वो बड़ी ही क्या होंगे भाई अच्छी होंगे नोट करें जाब चले देखिये मैं यहीं पर कर देता हूं इसको तीसरा वाला भी आपने सुना होगा क्या बोलते हैं इसको मेरे भाई कैल्सियम हाइड्रोकसाइड और कैल्सियम हाइड्रोकसाइड आपके क्या होगा बुझा चुना समझे ना कानिया इसको हम बोलते हैं बुझा चुना चुना कैडाल करके आशुद्या अवक्षे पित करके जैसे ही मैंने इस पानी पहले से क्या घुलावा कैल्सियम प्लस मैगनेशन सलफेटों की क्या गुलोई सॉल्ट गुलोई मैंने उपसे क्या डाल दिया इसमें भाई यहां पर अब मैंने इसमें उपसे डाल दिया सी ए ओ एच्टू का होल्ट गुलोई मैंने यहां पर इसके अंदर अड़ कर दिया अब ही दोनों आपसे में क्या करते हैं एक रियक्षन होगी और रियक्षन होने के साथ क्या होगा कुछ समय के पश्चाथ जो असुद दियाओंगी वो कहा हो जाएगी नीचे और सुद जल क आउ रहेगा यहां पर आ जाएगा यह जो असुद दियाओंगी यह आवक्षित हो पर कहां बैठेंगी यहां पर नीचे बैठ देंगी तो इसको मैं क्या बोलता हूं कैल्सम हाइड्रोकसाइड या फिर बूजा चूना डाल करके अशुद्या कि आवयक्षेपित होकर नीचे बैठ जाती है भाई मैं आपको फिर बता रहा हूं जैसे ही आपने इस वोटर में का डालिया बुजा चूना तो जहाग आएंगे कार्बन डाई ओक्साइड गैस क्या आओगी मुक्त होगी और जब वहां से कार्बन डाई ओक्साइड गैस वहां से मुक्त होगी तो पादिवे जहाग के साथ कुछ जो असुद्या ओंगे वो क्या ओड़ेंगे फट जाएंगे अवक्षेपित तो कुछ समय के पस्चार जब जैसे ही ऑक्सिजन क्या ओड़ेंगे समाप्त हो तीसरी प्रकृतर केर में बात करूं यहींपर मैं कर लेता हूं अभी चोछी वाली जलके वाहाप आस्वन के द्वारा कि घप आश्वन के दवारा जबाब आश्वन चेंवे डवारा इससे पहले मैंने गल्ती से नाम प्रपाजी आश्वनằn पिछली, जो स्लाइड थी हमानी, मैंने किसकी discuss की, उपहाँ पे प्रभाजी आस्वन ये प्रभाजी आस्वन वहाँ एक mistake थी उसको सही करना होगा प्रभाजी आस्वन किसका होगा? पैट्रॉलियम का जलका क्या होगा? भाप आस्वन, समझे न? द्यान से देखना मैंने साथ लिखा नहीं वहाँ पे लेकिन मिश्टेक से बोल दिया क्या भाई प्रभाजी आस्वन यह भास पास्वन नहीं बोला मैंने वहाँ भाई भाई चले कोई लिक्कत नहीं है तो यहाँ पे हमें क्या लिखना हूं का भाई पास्वन विधी के द्व यहां तक बताईए किलियर चलिए अब यह चीज़ आपकी थी यह कहीन है कि सभी कही चली चली अब मैं थोड़ा था एक बाइस को और लेकर जा रहा हूं कहां लेकर जा रहा हूं बाइलोजी की साइड क्या करना होगा अब देखे कभी-कभी जल में क्या होगा बैक्टिरिया जाएगा क्या जाएगा बैक्टिरिया अब उसको में क्या कौंगा जल को जीवानु रहित बनाने की वेधिया क्योंकि जो हमारे लिए असुद जल होगा वो कई फोम में होगा एक फोम हमारी कौन सी हो चुकी यहां पर जब यह चीज़े मिली होंगी तो हाड़नेस हो चुक जीवानु रहित बनाने की प्रक्रिया ठीक है नहीं एक बार मैं समय देख लेता हूँ कि चलिए हमारे पास अभी है दो मिंट कि जल को कि जीवानु रहित कि बनाने की अब देखे जैसे जल में क्या हो भाई अब की बार बैक्ट्रिया गुलावा क्या हो जल आपके लिए एक अच्छा जल होगा नहीं होगा अब मुझको क्या करना उसको जीवानु रहित बनाना जैसे मैंने बात कि यहां पर मेरे पास क्या होगा ही जल हो यहां पर किसी एक बरतन हमाण के इंदर और इसमें क्या हो भी सुक्सम पर जीवी हो क्या हो सुखसम पर जीवी जिनको मैं क्या कहूंगा यहां पर जीवानों हाला कि जल में पाई जाने वाले जीवानों सभी हमारे लिए हानिकारक नहीं होंगे कुछ जीवानों हमारे लिए क्या होंगे यहां पर लाब बैक भी होंगे लेकिन कुछ कैसे होंगे हानिकारक होंगे अब हानी कारक्त जिवानों को जल से समावत करने की हमारे पास तेन पर करिया होंगे नंबर एक पर पहले वाला ओजोनी करण ओजोनी करण ठीक है मेरा भाई नंबर दो यूवी किरणों के दवारा ठीसरा बुझा चुना क्या बोलते हैं उसको भाई कैलसियम परमेगनेंट का चुरन डाल करके देखा होगा आपने कहीं बार घंटा घर कहीं कभी आप एक वहाँ पे एक कश्रा बीनने की क्या बनी होई वहाँ पे एक चोटी सी इस्टोर सा बनावा तो वहाँ पे हम क्या डालते हैं पोटेशियम परमेगनेंट का चुरन डाल देते हैं वहाँ पे वाइट कल जकी पाउडर होती है ठीक है नहीं उसको डाल करके तीसरा हां नहीं ब्लिचिक पाउडर इस हो रही है वह मिस्टेक थी यहाँ पे बोलते हैं Potassium Permagnant Potassium Permagnant पच्चुरन डाल करके ठीक है नहीं Fourth process हमारा होगा Chlorine करण Chlorine करण प्रकिरिया के दुवारा अब देखिए मैं इनका हलका छोटा छोटा आपको concept बताना चाहूंगा ज्यादा अंदर ने जाना है यहाँ पर सबसे पहले मैं क्या करूँगा यहाँ पर क्रिया यहाँ पर क्या होगा मेरे पास एक बड़ा एक पानिकल टैंक होगा आधी ऐसे पाइप होगी पाइप के यहाँ पर क्या होगा यहां पर क्या होगा इसमें एक चेंबर लगा होगा इसनि क्या वरी होगा यहां क्याँ अप्र छ।री parasite ेदध बंब दिखने पानी जल की उबरी सिताइँ आ despacji रहेगा यहां बनाएगा अपना निवास और यहां पर हम क्या करते हैं यहां से इसमें और जौन की एक गयुत मार देगा और यहां पर जितना भी रैक्टिरी आओगा वो क्या हो जाएगा डैड हो जाएगा मर जाएगा और यह परकिरिया कहा होगी बड़े पैमाने पर जैसे च्छावनी जो हमारी military force होती है न अब वहां पर कितने आरो लगाओगे आप कितने आरो लगाओगे बताओ नहीं प्रोस कि पुराने टाइम में यह बनते थे उसके उपर होगे ऐसे एक लगाओगा कुछ और उसके उपर ऐसे लटकावाओगा कुछ हाला कि पानी टपकतर आएगा वहां आप तो ही चीज़े फिल हो चुकी और बहुत सारी advanced technology हमारे पास आ चुकी ठीक है नहीं तो यह process था लेकिन अग्जाम दे के लिए पुराने उसको तो वो चीज़े पूछने चूँ पुरानी हो चुकी तो पहली प्रकिरिया क्या होगे हमारी ओजोनिक रंड के दवारा और बड़े प्यमाने पर कहां पर सेना उसको यूज करती थी कौन करती थी भही सेना ठीक दूसरी हमारी क्या हो और यह कितना गाएगा बारा जार रुपे गा कौन सा यह वाला यूवी वाला यह अलगी होते हैं ब्याले सुरुपे की ट्यूब होगी उसके इंदर अल्टर जो देश छोड़ते हैं मेरे भाई सारी कीमत जो प्राइस होगा उसी का होगा अब कहानी क्या होगी जैसे हमारा लिए प्राइस होगा यहां से पानी कूच जबस अपर सेुकी मर्जाए गर्ट यहां से अंदर-चेवान हो ये गरेलू लेवल पर, कहां पर होता हैं? घरेलू इस तरपर तीसरी परक्रेया पोस्थम्र मंगनेट का च्वून डाल करके कहानिक क्या होगी? दूर दराज के अथी पिछडो इलाकों मे笑 अथी पिछडे इलाकों मे langue है जलको जीवानौ रहित बनाने की परकिर्या को हम क्या बोलते हैं को यूप क्यशन डाल करके कैसे जहिल होग typically क्या कई डाल देंगे चारों और पूटेश्यम प्रमेग्नियन का इस चूरन डाल देंगे, क्योंकि जो पानी होगा, पानी की सटाए पर आएंगे, धाराय बहार की वराएंगे, तो बैक्तिरिया आएगा, कहा हैगा, वह बहार की वराएगा, भैकर के, और वहाँ से किरिया करने के प्रचात वो क्या हो जाएगा तीसरा झाल दाल देगी पाने के अंदर chlorine प्रसन यह एगा कि बताइए एक झाल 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 पर एंदर झाल झाल गर जल के सुधी करने का सब से जो उप्योगी उपाए होगा हो किसको यूज करेगा, ओजो निकरन को या यूवी के रंद को या फिर पोटेशम को या फिर कलोरी निकरन को, किसको क्लोरी निकरन समझे ना कहा नी, तो जल के लिए हमें इतना ही पढ़ना होगा, आर पिया फ्ल्प और एल वे देखिए मैं अगर आपको बताओं डबलू एचो डबलू एचो ने एक अपना एक प्रोटोकोल बनाया हूं उसमें बताया कि जैसे जिस जहां पे कोईला प्रधान छेत्र होगा वहां आरो का यूज़ करना चाहिए भारत में केवल दो ही छेत्र होगा एक तुक उनसे छोटा से पानी में आर्सनिक के क्या होगी एक असुद्धी के रूप में वहां मिलेगा तो वहां पर आरो का यूज़ करना चाहिए गंगा घाटे में आरो के कोई आवशक था नहीं होगी तो यह जैसे हमारा मुझा फनगर सानपूर मेरट यहां आरो के कोई खास जरूरत मैं नही आज हमारा बाजो जी का चैप्टर नमबर साइकेंड स्टार्ट होने जा रहा है भई तो चैप्टर का नाम देखना होगा ठीक है नहीं कौन कौन सी चीज़ेस में हमारी कवर होने वाली वह एक एक करके मैं डिटेल वाइस बेसिक प्लस थोड़ा था एडवांस दोनों तो मैं सबसे पहले चैप्टर का नाम बताना चाहूँगा आज मैं आपको पढ़ाऊंगा भाई मानाव परती रक्षा ठीक मैरा भाई हमने पढ़तना होगी हτί हुवयन डिफिर्शन्सी माना वह परती रक्षव हम बोलते है या स्वास्थे आवं रोग चैप्टर नमरे क्या होगा हमारा दो हमाले क्या हरा आपको भोजन थीक कि मैं अब सबसे पहले चैप्टर का नाम क्या होगा मानाओ परतिरक्षा ठीक है नहीं और इसी को मैं कह सकता हूँ स्वास्थ एवम रोग तो सबसे पहले मुझे जानना होगा स्वास्थ एवम रोग एक वक्ति के लिए लिए आप स्वास्थ वक्ति कैसा होगा और रोगी वक्ति कैसा होगा और एक रोगी व्यक्ति, रोगी कहूँ या फिर मैं क्या कहूँ भाई, भीमार कहूँ या फिर मैं कहूँ इसको व्याधित, व्याधित व्यक्ति, इनको आप कैसे पहचान होगे, कि कोई व्यक्ति स्वस्थ व्यक्ति होगा, या कोई व्यक्ति किसी व्याधि से ग्रस्थ होगा, तो इसके लिए क्या एक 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 आयोग वाले डेफिनिशन आपके पास होने चाहिए, बताईए, एक स्वस्थ व्यक्ति और एक रोगी व्यक्ति में जो मुखे अंदर होगा या पहचान होगी वो क्या होगी, एक व्यक्ति को आप स्वस्थ कम मानोगे और एक व्यक्ति को आप रोगी कम मानोगे, आप मुझे यह बताईए, बताईए एक स्वस्थ व्यक्ति और एक रोगी व्यक्ति की पहचान बिमारिया तो आपको भी होती है मेरे भाई और स्वास्थ आपका भी सभी सही होगा तो जब आप रोग अवस्था में होगे हो और आज आप स्वस्त हो तो आपके साथ बोडी का क्या बैवार होगा आपकी। सुस्ति, सुस्ति तो अन्य कानों से नेंद, चलिए मैं मान सकता हूँ सुस्ति, चलिए देखिये, मैं बता रहा हूँ आपको यहां पे, जब किसी व्यक्ति को, जब किसी व्यक्ति विसेश को व्यक्ति लोग यहाँ पर जब किसी व्यक्ति को प्रियावरण के अनुकूल ठीक है नहीं? मैंने यहाँ बताया जब किसी व्यक्ति को प्रियावरण के अनुकूल जीवन निर्वहा कर्विने में जीवन निर्वहा करने में कोई कठनाई या फिर बहुँ ऐस है जिता महसूस नहीं होती है महसूस नहीं होती है समझे ना अंतर मैंने बता आपको जब किसी व्यक्ति को प्रियावन के अनुकूल जीवन निर्वाह करने में कोई कठनाई या ऐसाज़ता महसूस या उत्पन नहीं होती है तो व्रू व्यक्ति क्या कहलाएगा आप एक स्वस्त व्यक्ति कहलाएगा उसको कोई परिसाने यहाँ पर है ही नहीं किसके लिए प्रियावन के साथ उसकी परिस्तितियों के साथ जीवन निर्वाह करने में समझे ना कहाने आप देखिए मैं इसके पोजिट बात करूँगा रोगी रेक्ति या फिर विमार रेक्ति या फिर एक व्याधित रेक्ति की क्या पहचान होगे यहाँ पर तो देखिए एक जो रोगी रेक्ति होगा उसकी क्या हो जाएगी जब किसी रेक्ति को परियारण के अनुकूल जीने में कुछ कठनाई या ऐस साजताव का सामना करना पड़ता है तो वह व्याधि क्या कहलाएगा आपका एक रोगी या भीमार व्याधि कहलाएगा समझे ना का नी तो यहाँ पर मैं दो सब्स लिख रहा हूँ जब किसी रेक्ति को जब किसी व्याधि को परियारण के अनुकूल जीवन निर्वाह करने में जीवन निर्वाह करने में ऐसे हजदा या फिर कुछ कठनाईया होती है सारे रिक व्यमानसिक तो वहाँ वैक्ति किसी विशेश रोग से गरस्थ होता है विशेश रोग से गरस्थ होता है और वहाँ वैक्ति एक रोगी वैक्ति कहलाता है और वे हैं व्यक्ति एक रोगी या फिर मैं कहूँ उसको बीमार व्यक्ति कहलाता है यहां तक बताईए आप समझाएना एक आनी देखे एक बार फिर समझे जब मैं बात करता हूँ स्वस्थ व्यक्ति की जब एक व्यक्ति को प्रियावन के अनुकूल जीने में कोई जीवन निर्वाह करने में कोई कठिनाई या कोई प्रोब्लम या कोई ऐसा ऐसा उत्पन नहीं होगी तो व्यक्ति कहता है आपका स्वस्थ व्यक्ति उसके पोजिट जब किसी व्यक्ति को प्रियावन के अनुकूल जीवन निर्वाहद करने में ऐस है या फिर कुछ कठनाई या होती है सार्विग में मान सिकते हो वहन वैक्ति किसी विश्य व्रोग से क्या होगा भई गरस्थ होता है और वह व्यक्ति क्या कहलाएगा एक रोगी या बिमार्य व्याधित व्यक्ति कहलाता है अब देखे जीवन निरवहा करने में पृषानी बहुत सारी हो सकती है भई मैं कहूं किसी के साथ धन की मनी प्रोब्लम तो मनी प्रोब्लम एक बीमारी नहीं होगी वो एक समाजिक समस्या होगी ठीक है नहीं घर में लडाई जगडा ये बीमारी नहीं होगी ये भी एक समाजिक क्या होगी बुराई होगी ये समाजिक प्रोब्लम होगी उसकी मैं जब म roges बोल सकता हूं, चाहिए उसका कारण समाजिक हो, आर्थिक क्या कुछ भी , आराज न canvas नतिक कारण वोगी, तो मैं इसको क्या कॉँगए M मानव परतिरक्सा क्या है यह एक छोटा सा पॉइंट था इस चैप्टर का बेस ताकि पहले तो यह पैचान करनी होगी कि चैप्टर जो बना किसके लिए बना एक स्वस्त रहखती और एक रोगी रहखती के लिए बना और इस चैप्टर का जो most important पॉइंट होने वाला, जिस पर सारे चर्चा होगी, वो क्या होगी? मानव परतिरक्षा. ठीक है, नहीं? अब एक्जाम के जो चीजे हैं, इमपोर्टैंट होगी, वो यहां से निकल के आने वाली आपके लिए. सबसे मैं बात करता हूँ भाई, मानव परतीरक्सा है क्या, क्या होती है परतीरक्सा, जिसको बोलते हैं, एम्मिनुटी पावर, ठीक है नि, ये क्या चीज होती है आपको, अध्यान जा सुनना, लिखना बाद में पहले समझना होगा, देखे, हमारी जो बोडी होगी, हमारी जो शरीर होगा, उसमें एक विसेस्ता होगी, क्या विसेस्ता होगी, जो हानेकारक, जितने भी रोगवाहक, जीवानों, विशानों, ठीक है नि, पैरासाइट्स जो परजीवी होते हैं भाई, या कवक, बहुत सारी चीजे होती हैं भाई, उनके परभाव का, हमारे उपर पर जो हानेकारक रोगानों होगे, जीवानों, विशानों, जो भी चीजे होगी, उनके परभाव का क्या करना होगा, परतिरोद करना होगा, किसको हमारे सरीर को, और उनसे हमें क्या देना होगी, एक अभूत पुरू समता देनी होगी, ताकि वो हम पर क्या ना हो चुके, एक्टिव ना हो चोगे और हमें कुछ रोग ना हो सके, अब हमारे स्रीर में जो उनसे लेड़ने की एक समता होगी, वो हमारी क्या कहलाएगी, परतिरक्सा कहलाएगी, और परतिरक्सा दो प्रकार की होगी आपकी, एक होजाएगी सोभाविक जिसको हम बोलते हैं नैचुरल, जो हमें परकर्ति से यह जन्मजाद मिली होगी, और एक हमारी कौन से होगी, बताइए, दूसरी कौन से लेगी, विशिश्टि करत बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं, स्पैसिपिक, डिफैंसी, वो हमें जन्मजाद ना मिल करके, बाहर से इंजेक्ट करानी होगी अपने जैसे आपने सुना होगा, पोलियो का ठीका, चेचक का ठीका, रैबिज का ठीका, जैसे कोरोना की वैक्सिन थी, ये भी क्या थी, अगर कोरोना से लड़ने की इम्मिनुटी आपके अंदर थी, तो फिर आपने वैक्सिन क्यों ली, अब कोरोना जब आएगा तो आपके तो लिखिए मनुष्य के सरीर में विभिन प्रकार के रोग वाहको वै रोग आणवो के दूस्य प्रभाव का प्रतिरोध करके मनुष्य के सरीर में विभिन प्रकार के रोग वाहको वै रोग आणवो के दूस्य प्रभाव का क्या करना होगा प्रतिरोध प्रतिरोध करके एक विशेश प्रकार के एक के विशेश प्रकार के यहां पर एक थोटी मिश्टेश प्रकार के दूस्य प्रभाव का प्रतिरोध करके सम इस्थैतिकता सम इस्थैतिकता और इसी को मैं यहां पर लिखूँगा हॉम्यो स्टैटिस हॉम्यो स्टैसिस बनाए रखने की समता होती है बनाए रखने की एक शमता होती है जिसे हम मानो पर तिरक्षा कहते हैं बहुत सरल सब्द में मैंने आपको बताया भी जिसे हम एक की विशेश प्रकाकी की आओगी समता होती है जिसे हम मानो पर तिरक्षा कहते हैं यह मैं क्या रहा हूं कि यह डैफियेशन एक्जाम की तरशे से इंपोर्टेंट ना हो करके इसमें मैंनो जो एक वर्ट दिया कौन सा हम एक्जाम के लिए सबसे इंपोर्टेंट की वर्ट होगा आपके लिए इसको आपको फोकस करना होगा सबसे ज्यादा मैंने आप बताया भी आपको कि मानव परतिरक्सा है गया तो यहां आपको समझना होगा मनुश्य के स्रीर में विभिन परकार के रोग वहा को वह रोग आनव के दूस पर वहा का परतिरोद करके सम इस्थातिक्ता जिसको हम बोलते हैं हो में स्टाइटिस बनाए रखने की एक शमता होती है जिसे हम मानव परतिरक्सा कहते हैं अब एक चीज़ समझे आप का मार्मायद आपका अस्पास घुमरी मेरा हाई अ मैं अब एक वेक्ति को कह एक हो यहीं पर सब्सक्राइट कि क्या सकता है जो खाम हो सकता है इंघ कि बरसते तब जब दूसरे वैक्ति समझ लेना यह जो मानूं परतिरेक्सा होगी क्या ओगीए लोग एक गिरेगी होगी और एक व्यक्ति ऐसा होगा उसके इर्दगिर्द कितने लोगी व्यक्ति घूमते रहें उसको कोई दिक्कत नहीं होने वाली तो कहीं न कहीं उसके इमृटी पावर्ज ओगी होगी बड़ी ही स्टॉंग लेवल की होगी समझे ना तो हमने बात किया आप पर मानव परतिरक्सा क्या है तो जितने प्रकार किया जिबी सादिक रोग वहां के रोग आनू जीवानू जो भी चीज़ें होंगी मैंने यहाँ पर उनके नाम नहीं लिखे रोग वहां को ठीक है नहीं और रोग आपको मैं अभी बताऊंगा कौन-कौन से होंगे भई ठीक है नहीं जैसे कौन-कौन से जीवानू विशानू यह नहीं वाइरस इसके बाद प्रोटोजवा प्रिताकर्मी ठीक है नहीं कुछ और परसाइस होते हैं परची भी जिन से हमें क्या हो सकते हैं कुछ बीमारिया ह पता मिन्हीं होगा अब यह बहुत सारे विमारिया अटांग कर लेकर लेकशे मेरे में से इम्मुनुटी पावर होगीös जो मुझे क्या देले उनसे सेपटी समझे ना का नि, ये चीजे, मेरे साथ नहीं सबके साथ होगी चीजे, ये अद्रश्य होगी हमारे सम्दा समाई होगी है, लिखे भई, आगे बढ़ते हैं आपे हम, लिखे मानव परतिरक्षा दो प्रकार के होती है, मानव परतिरक्षा दो प्रकार के होती है, कितने प्रकार के हो जाएगे हैं, दो प्रकार के, अब ये प्रकार हमें अच्छे से जानने होंगे, ये दो प्रकार कुन कुन से होंगे हमारे, देखिए, हमने बात की मानों प्रतिरक्षा के प्रकार के, दो प्रकार के होगे, नंबर एक, इसको मैं बोलता हूँ यहाँ पे, स प्राकर्तिक इसी को मैं बोल सकता हूँ यहाँ पर जन्मजात यह हमें अटमाटिकली ठीक है नहीं आटमोड पर मिली होई है तो इसको मैं पहले वाली इसी पहले वाली के नाम हमारे तीन होगे मैं जन्मजात भी बोल सकता हूँ इसको प्राकर्तिक भी बोल सकता हूं, इसको सब्भाविक भी बोल सकता हूं, टैकिन नमबर जो हमारी होगी वो कौन सी रहेगी? विशिष्ट करते हैं, परती रक्षा, इसको बोलते हैं, इसपैसिक, स्पैसिफिक ठीक है भई? अब देखिए नेचुरल जो डिफेंजी होगी और स्पेसिपिक्स जो हो जाएगी आपकी इन दोनों में अंतर क्या होगा ठीक है भई और हमें इनके बारे में थोड़ी थोड़ी जानकारिया लेनी होगी अब मैं सबसे पहले बात किसी करूँगा यह जो सवभाविक या फिर प्राकरती के जन्मजाथ हमारी परतिरक्सा होगी यह कैसी होती है भाई तो मैं इसके बारे में आपको एक बहुत इसीली बता रहा हूँ यह हमें बाहर से न ले करके हमारे सरीर में पहले से ही क्या होगी सवभाविक तोर से इंस्टॉल होगी और यह कुछ अंगों के रूप में हमें मिली होगी क्या मिलोगी कुछ अंगों के रूप में हमें मिली होगी तो हमारे जो सरीर की सवभाविक परतिरक्सा होगी यह कौन-कौन सी होगी देखिए नमबर एक जो कही न कही हमें रोगों से क्या करा रही है भाई एक सेप्टी वो कौन-कौन सी होंगी नमबर एक पर सबसे पहले लिखूँगा मैं अब पसीने में मिलने वाला लाइसो जाइम लाइसो जाइम नामक एंजाइम्स अच्छा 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 एक मंट एक मंट नहीं कर लेते हैं से इसकों पसीने इसकों से ब्लाइसो जाइम्स नामक एंजाइम्स नमबर एक हैएःट यह हमारी कैसी रहे भाई, नेचुरल इम्मुनुटी पावर, मैं बताऊंगा, नमबर दो, आर्शू, आके जो आर्शू होंगे, इसमें भी क्या मिलेगा आपको, लाइसोजाइम, नमबर थर्ड, कान का पिन्ना, नमबर चार, हाँ कान का पिन्ना, अब समझाओंगा, क्या होती है कान का पिन्ना, अभी बताऊंगा, इसका, यह सोभाविक पर्थिरक्सा के मैंने अंग बताए, यहाँ पे, कि कौन-कौन सी immunity power हमारे कहीं न कहीं हमें एक 50, यानि कि जो हमारी natural यह सभाविक पर्थिरक्सा होगी, उसके कौन-कौन से पार्ट होंगे, जो हमें जन्मजाद मिले होएं भाई, तो उसके मैं यहाँ पे पार्ट बता रहा हूँ, नमबर एक पर मैंने लिखवाँ, पसीने जो पिनना होगा, यह भी क्या होगा, एक थर्मामेटर की तरह काम करेगा, जैसे नमबर एक पर, नमबर दो पर WBC, अब WBC तो क्या करती है भाई, हानिकारक रोगानों और जीवानों का भख्षन करेगी, अभू कहां से मिली, नैचुरल, कहीं बाह से दोनाने लिख, इसके बात मैं बात करूँगा, नमबर पांच पर, जो हमारा पाचकरस होगा, पाचकरस, पाचकरस में क्या मिलेगा आपको, SCL, हाइड्रो क्लॉरिक एसिड, ठीक है ना, समझे ना, आप कहां नहीं समझ आपको थे होती रहे, पाचकरस में SCL, इसको बोलते हैं, हाइड्रो क्लॉ और एक, एसिड, ये इसका भी अपना एक रोल होगा हमारे सरीर में, नमबर छेंबर बताइए आप, नाक में उपस्थित बाल, ये भी क्या करेंगे भाई, आपको एक, कही ला कहीं, आपकी परती रक्सा का ही क्या होंगे, हिस्सा होंगे, ठीक है मेरे भाई, अब मैं इनके उपर थोड़ी थी, दो दो सब चीजे बताना चाहूँ आपको, जैसे मैं बात करता हूँ, ये जो पसीना होगा, ये आपके एमिलूटी पावर का कैसे एक छोटा सा पार्ट होगा, किसका नैचुरल वाली का, देखें जब आपको पसीना आएगा, और पसीन अब आपकी स्किम पर चलेगा, तो आपकी स्किम पर जितने भी छोटे- छोटे आओंगे, पारा साइट्स होगे, जिवान हो अगयरा, अब उनकी जो सैल्स होगी, उनकी सैल्स हमारे पसीने में जो एंजाइम्स होगा, लाइसोजाइम, ये कैसा होगा? लवन ये, यानि कि इसमें salt होगा, ठीक है नहीं, अब उनकी cells क्या करेगा है, यह reaction करेगा और reaction करने के बाद, उसकी cells क्या बहाएगी, मर जाएगे, और उससे आपको क्या मिलेगा, एक safety मिलेगे, तो पसीना क्या देगा आपको एक safety देगा, पसीना कैसा हमारा प्राकरतिक, जन्नमजाति यह सभा लिए ठीक है नहीं कई बार ऐसा भी होगा आप निकालनी पाओगे तो हमारी आख के अंदर आसू होगे आसू भी गया होगा समय एंजाइम होगा लाइसोजाइम अब उस परजीवी को क्या करेगा वहीं पर डाड कर देगा मार देगा अगर वह अंदर गया तो आपके तंत्र किदा कहा होगा तंत्री का तंत्र से वह वहां के रास्ते कहां पहुं सकते हैं अंदर भी तो कहीं न कहीं लाइसोजाइम क्या करेगा वहां पर उसको वहीं पर डाड कर देगा मैंने कहा कान का पिन्ना आप कोगे कैसे मैं कान का पिन्ना और नाक की हमारी क्या होती है सबसे मोई से किया रगने लगी कान को अगर आपको सर्दी, नीगी रगने लूगा यहां से चाहँ करेगा। बहुत जाड़ा अगर यहाँ इसको आपने कवर कर लिया तो समझेज़े आपकी 65% जो सर्दी होगी वो क्या हो जाएगी खतम हो जाएगी बाकी अगर आप कितना भी कपड़ा उड़ दीजिए अगर आप यह कान नहीं क्या हो एक कवर नहीं होगे वहाँ पे आपको ठंड से क्या नहीं मिलेगी निजात नहीं मिलेगी और कहीं न कहीं बढ़ते टैंपरिचर का एक क्या होगा एक सूचक होगा कान का पिन्ना जैसे ज लगति रहनी दिए लेकिन समेटना कान से जारी कान के पिंने से। तो कान का पिंना हमें क्या देगा, किसको? ब्रेन को तंत्री का तंत्र को कई न गई फिर क्या हुगा एक एसे ही हमारे एक्टिवेटी होगी जलदी से जलदी हम क्या करते हैं उसके लिए कुछ जो भी प्रभावी थादन होगा सोपनाएंगे भाई WBC आपको पताओगा WBC क्या होती है भाई स्रीन में आने कारेक रोगानों और जीवानों होगा बखसन करेगी तो यह से बाहर से निली काहा से मिली जनमजाद पांच अक्रस में क्या मिलेगा हाइड्रक्लॉरिक एसिड जब आप दो दिन का तीन दिन का या कोई बहुत जादा खराब हुआ भोजन खा लोगे तो उसमें बहुत सारे क्या हो जाते हैं रोगानों तो उन सब को कौन मार देगा अंदर एसियल हैड्रक्लॉरिक एसिड तो वो भी क्या करेगा आपको एक सेप्टी दे रहाना मेरे भाई देगा न तो वहाँ पर हमने बात की इसके बाद मैंने बात कहीं याँ पर नाक में उपर स्थित बाल यह भी एक फिल्टरेसन का कारे करते हैं हमारे इंदर जो हमारे नाक में छोड़े छोड़े बाल होंगे किसका काम करते हैं फिल्टर का जो जितने भी हमारे वाईयू यह हमारे अंदर पहले से ही क्या अब इंस्टॉल होगी नेचूरल ठीक है मेरे भाई देखिए अगर मैं कहूँ पसीना किसी इंसान को नौ आये तो बहुत सारे हानिकरक जीवानू स्मिवानू जो भी चीजे होंगे कवाग वगेरा हमारी स्किन पर क्या हो सकते हैं भई अपना इंफेक्शन जो भी काम हो सकते हैं उसको एक्टिव कर सकते हैं भई यह हमें बाहर से नहीं लेनी होगी यह चीजे यहाँ पर क्या करती हैं वो चीजे करती हैं भई मैं धर बात करता हूँ जो हमारे स्पैसिपिक क्या होगी डिफैंसी होगी यानिकी इम्मुनिटी पावर होगी इसका क्या काम होगा अब देखिए मैं पहले बात करूँगा यह है क्या विशिष्टिक अर्थ प्रतिरक्षा किसी रोग विशेष के वाहक की पर्थक पैचान करके उसके इस्थाई विशिष्टिक विशेष के वाहक की पर्थक पैचान करके उसके इस्थाई विशिष्टिकर्थ पर्थिरक्षा कहलाती है विशिष्ट करत परती रख्षा कहलाती है यहां आपको समझ आई न मेरे भाई यह हमें क्या होगी नहीं लेनी होगी और यह हमें बाहर से लेनी होगी जैसे मैं कहूं गामिज का टीका, पोलियो का टीका, चेचक का टीका, कुरोना वैक्सीन जो टीका लगावा आपको यह सब है क्या चीज़ा है आपकी यह आपकी स्पैसिपिक यह तो इम्मिनूटी पावर है यह आपके अंदर नहीं थे, यह आपको बहार से दे गई, इंजेक्ट की गई आपकी बोडी के अंदर किसके माधियम से टीका करण के माधियम से अब यहां गर मैं बात करूँ, इसमें होगा क्या, माली जग कोई एक विश्यस प्रकार का रोग होगा हमने पहले उस दोग के वहाँ के क्या की, पहचान की, अलग से उसकी identify किया उसको फिर हमने लाब में उसके लिए क्या बनाया, एक antibodies बनाया, बनाया ना भई, और फिर हमने उसको एक पिकागण के माधियम से अपने body में क्या कर लिया, इंजेक्ट कर लिया अब हमारे अंदर उसका क्या बन चुका एक, image बन चुकी, जैसे ही हमारे स्रीर में वो रोग वहाँ काएगा, तो हमारे blood में जो antibody उसी रम में होगी, वो उसकी पर्थक पैचान कर लेगे, और उसका जो effect होगा, तो क्या कर लेगी, महीं पर सुनने कर देगी अब पोल्यों को ठीका सुना होगा आपने, अब तो किसी को पोल्यों नहीं हो रखा ना, ठीक है नहीं, बच्चों को रैबिज के ठीके लग रहे हैं भाई, चेचक के ठीके लग रहे हैं, चेचक बिमारी अब नहीं हो रही ना, किसी को क्यों नहीं हो रही, बच्चे को जन अंदर पहले से क्या है उसका एक एंटिबोडी बनावा एक इमुनिटी पावर इंजक्ट की गई तो वो पोलियो उसको कुछ करी नहीं सकती फिर उसको वहां पे तो उसको हम क्या बोलते हैं वहीं विशिष्ट करत परतिरक्षा मैं यहां पर लिख रहा हूं इसके लिए एक आधियम से बाहर से शरीर में इस्थापित की जाती है इस्थापित की जाती है जैसे पोलियो का ठीका ठीक है भाई रैविज का ठीका चेचक का ठीका ठीक है नहीं कोरोना वैक्सीन का ठीका आधि कर लेना यह सब है क्या यह आपकी विशिष्ट करत पर ठीक्सा का ही क्या होगा एक हिस्सा होगा जो आपके इस्थापित कर दिया और वो जब हमने इस्थापित कर दिया तो हमारे ब्लड के सीरम में जो इस्पैसिपिक इम्मिनुटी पावर समझ आए नहीं चीजे तो हमने बात कि अभी यहां पर मानव परतिरक्सा यह कितने परकार्षक होगी दो परकाल के एक हो जाएगे हमारे विशिष्टिक करत हमें बाहर से नहीं लेनी होगी और हमारी जो सब्सक्रों को कहीं बार हम बोलते हैं उपारजिध अम्रिशिशन के बार का जयए झालोग nella हम झाल comenz उल Johry पारजित परतिरक्षा यह भी हम इसको बोल सकते हैं यह ठीक है भई यह थे मानव परतिरक्षा अब इसके बाद मैं पढ़ाऊंगा आपको डिसीज यानि की बीमारिया क्या होती है ठीक है चलिए अगे इसको नोट कर लिए सबने भई आगे बढ़ो चलिए देखते हैं आप हम अभी लिके मनुश्य को होने वाले परमुक रोग मनुश्य को होने वाले परमुक रोग या बीमारिया या फिर मैं एक सब्द लिक हुए हाँ व्याद हिया ठीक है भई अब आप बताइये मुस्हे मुख्य को मुख्य कीतने परकार की बैमारिया होती है वाई तो यहाँ आपको जाधा नहीं करना बहुत छटी सी बात तो मुनवश्य को मुख्षित तीन प्रकार के रोग होगуют है, मिरे बाई यह तो तीन प्रकार के रोग वाहग बताया आपने मैंने पूशा लोगों के प्रकार यह वाहगों के प्रकार होंगे तो किसी भी जीवधारी को या किसी भी मुनुष्य को तियन प्रकार की disease होने के सबसे प्रबल क्या होती है बाई possibility होती है आपे नंबर एक संक्रामक रोग शंक्रामक रोग साइकिन नंबर एशंक्रामक रोग और तीसरा हमारा हो जाएगा अनुवानसिक रोग ठर्ड हमारा कौन सो जाएगा अनुवानसिक रोग समझे कहानी आप याप मनुश्य को होने वाले प्रमुख को रोग होगी अगर मैं प्रक्रिय की बात करहूँ प्रकार के तो किसी भी जे दारी को या मनुश्य को तीन परकार के रोग होने की क्या होगी परबल पोसिबिलेटी होगी नमबर एक पर कौन सा होगा आपका संक्रामक रोग और आपका थर्ड कौन सा रहेगा आनुवान से क्या जानिटिक डिजीज होती है कुछ ठीक है नहीं अब यहां इनको थोड़ा सा और आगे देखते हैं मेरे भाई संक्रामक रोग मैं बात करता हूँ इनकी एक बार इसकी बताऊँगा थोड़ी डिटेल और थोड़ी इसके ये संक्रामक रोग कैसे रोग होंगे जो कही न कही एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में क्या होंगे संचारित होंगे किसके माध्यम से जल वाईयो सारीजिक इसपर्स भोजन आधिके माध्यम से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में क्या होंगे संचारित होंगे, वो सभी रोग क्या कहलाएंगे आपके संक्रामक रोग, यानि कि वो रोग सभी संक्रामक रोग होंगे जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलने के क्या होगी, संभावना होगी हवा जल, सादिक, संपर्क भोजन, आदि के माधियम से भोजन, जल, वायू, सारिरिक संपर्क आदि के माधियम से संचारित होते हैं संचारित या पैलते हैं वो सभी रोग आपके कैसे होंगे भरे भाई संक्रामक रोग ए संक्रामक व्यक्ति विशेश को परभावित करने वाले व्यक्ति विशेश को परभावित करने वाले रोग क्या कहलेंगे आपके एसंक्रामक रोग जो एक व्यक्ति तक ही क्या होंगे सिमित होंगे अनुवानसिक रोग जो जन्मजाद होते हैं जन्मजाद या एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी तक जीन के माध्यम से जानते हूँ जीन क्या होता मेरा भाई ठीक है नहीं हाँ जीन के माध्यम से संचारित होते हैं जोहांस बर्का नाम सुनाओगा आपने जोहांस संसोरी जीन चीन नहीं जीन ठीक है नहीं जीन के माध्यम से नहीं हमारी बोड़ी में होते हैं भाई आप दिरे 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 के लिए अपकी ठीक है अब मैं कुछ संक्रामक रोगों के नाम रिखना चाह रहा हूंगे संक्रामक रोग हमारे किस किस से होंगे आपके जिवानू से होंगे विशानूशे होंगे वायरस से भी होंगे कवक से होंगे ठीक है मेरे भई और किसे होंगे यहां पर है जो परजीवी होते हैं परजीवी उसे संक्रामक रोग और ऐ संक्रामक रोग ऐ संक्रामक रोग कैसे रोग होंगे किसी सरीर में किसी तत्व की कमी से या उसकी व्रधी की कमी से किसी तत्व की अधिकता ये नियुनता से अधिकता वे नियुनता ठीक है मेरा भई, जैसे मैं कहूँ अधिकता से एनेमिया, रक्तिशिनता जो होती है भई, मैं कहूँगा मेनी माटा नामक रोग, बू बेवी सिंड्रोम्स, हाला कि मैं एक कैटिगरी ओर दूँँगा, पर्दुशन जनीत रोग वह पर्दुशन जनीत रोग कैसे होंगे कहीं न कहीं एक व्यक्तित होंगे न अगर मालीजे एक बाँ बताई आप मुझे किसी को ब्लू बेबी सिंड्रोम्स वा उसके बराबर में कोई व्यक्ति बैठ गया तो उसको नहीं होने का हो हां रोग तो हो यहां में बात करता हूं तीन अर्वाञसिक लोग बताईए आप मुझे नमबर एक पर हिमोफीलिया क्या लिखूँ है या पर मैं हिमो अप फिलिया अब देखे तो एक फंगी इफेक्ट होगा गंज़ापन क्या होग फंगी इफेक्ट होगा लेकिन कहीं न कहीं मैं इसको कहा ले के चुनूँगा एक जैनेटिक भीमारी भी मानता हूँ मैं नहीं मानता हूँ साइन्स गंजापन नमबर दो गंजापन और बताईए एक अनुवानसिक रोग बताईए आप मुझे और ख्लाट ब्लाइडनेस वरनान दिता वरनान दिता यह सबी कैसे होंगे अनुवानसिक रोग होंगे अब जीवानों से बहुत सारी होने वाले बिमारी आँगे उनकी चर्चा करूँगा मैं मैं वाइरस से होने वाले परमुग रोग उनकी चर्चा करूँगा यहांपे मैं वाइलेस से होने वाले कवक से होने वाले परमुग रोग उनकी चर्चा करूँगा यहाँ पर फिर मैं बात करूँगा किन से परजीवी से होने वाले चोड़ चोड़ी परासाइट्स होंगे कौन सी डिजीज होगे उनकी बात करूगा यहाँ पर अब चैप्टर तो भी इस्टार्ट तो भी वह आपका है एक्जाम में आने वाले चीजे तो इस्टार्ट अब होई आपकी आपको देगा कौन सा रोग जीवानुजनित है कौन सा अंग परभावित होगा क्या इसका ट्र करने मैं आपको छोटा साइक जूडा चाप डॉंक्तर बना दूंगा चैप्टर में मेरे भाई अगर आपने इसको लाफ टक देख लिया तो हां समझे न बिने डिगरी वाले वाले को जोडा चाप बोलते हैं न भाई तो छोटा डॉंक्तर बना दूगा आपको मैं अगर आ लुब भी बात करते हूं यहां सबसे पहले अब मैं संक्रामक रोग ही पढ़ाओंगा आपको क्या पढ़ाओंगा यहां सबसे पहले संक्रामक रोग तो संक्रामक रोग, मैंने आपको बताया, संचालित होने का ही क्या होगा, उनके पास एक माध्यम होगा, और किस-किस से होगे, जिवानु से, वाइरस से, कवक से, और पैरा साइट से, परजी भी उसे, अब सबसे पहले हडिंग डालेजे, परमुक जिवानु जिनित रोग, अब मैं यहाँ पर संक्रामक रोग के डैफिस नहीं देने का आपको, मैं आपको ड्रेक्ट क्या पड़ाऊंगा, परमुक जिवानु जिनित रोग, तो यहाँ पर हमें क्या करना होगा, सबसे पहले, परमुक जिवानु जिनित रोग, यह कौन-कौन से होगे आपके, अब देखिये, यह आपको परने से पहले मैं एक पैटन बता रहा हूँ, कैसे पढ़ना होगा, सबसे पहले हम जिवानु से होने वाली एक डिजीज लेंगे, पहले हम उस बैक्टिरय का नाम, जिससे वो डिजीज हुई में होई, इफेक्टिट पार्ट क्या होगा, उसके सिंट परने बात करता हूँ, मैंने बैक्टि देखिए, एक बिमारी ले रही कौन सी, बैक्टिरिय से होने वाली मैंने एक बिमारी ले रही कौन सी, मैं यहाँ पर ले रहा हूँ, हैजा, ठीक है, नहीं, हैजा एक बिमारी होगी, जीवान उजी, विब्रो कैलोरी नाम का, क्या हो होगा इसका वो सारी चीज़ जाननी होगी जिस प्रकार से मैं बात करूं कि इसकी टीबी को बोलते हैं हम तपेदिक अक्षे रोग काक रोग ठीक है नहीं अपर भावितन क्या होंगे आपके फेपड़े ठीक है नहीं अब किस से वाएं उस वैक्टिरा का नाम आपका इफेक् प्रक्तिरियस से होने वाले परमुक जो नाम होंगे उनके नाम बता रहा हूँ यहां पर ठीक है नहीं तो देखे जीवान उसे होने वाले परमुक रोग कौन कौन से आपको पढ़ने होंगे नमबर एक पलिक है आप है नमबर दो पीबी ठीक है भई इसके बाहाद होगे आप काली खांसी इसके बाद होगे आप टिटनेस निमोनिया ठीक है भई हैजा टीबी प्लैग डिप्तिरिया काली खांसी टिटनेस और बताइए बताइए जिवानों से वने वाले परमुक रोग और कौन कौन से होंगे देगे मैं ट्रीकी बात करूँ ट्रीक मैं आपको बताओं डीप सिटी में कुटनी एक ट्रीक बना रखी लोगोंने डीप सिटी में कुटनी जैसे डिप्तिरिया प्लैग मेरा हो चुका सी से बताइए आप सिफलिस की से टिटनेस कू से कुछ ट्रोग यहां चुटावा में डाल देता हूँ यहां पर कुछ ट्रोग ठीक है नहीं और ने से क्या होगा निमोनिया मैंने पहले डाल दे हां पर तो यह ट्रीक भी आपकी चलेगी ठीक है भई, डीप सिटी में कुटनी, आप यहां से जीवानु जीनीत रोग निकाल सकते हो ठीक है मेरे भई, तो यह पर्मुग क्या होंगे, जीवानु जीनीत रोग होंगे अब कल कि जो हमारी क्लास होगे, सबसे पहले में क्या करना होगा यहाँ पे एक disease लेनी होगी हैजा अब हैजा जो होगा इसका यह तो हमने बात करे लिए यहाँ पे यह क्यासा रोग होगा एक जीवानु जनीत रोग हमारा ही होगा लेकिन हमें इस चीश से मभी अग्यात होंगे कि यह जीवानु कौन सा होगा यह तो नहीं पता ना यह जीवानु आएगा कहां से ठीके मेरा भाई किस औरगन को इफेक्टिट करेगा इसका treatment क्या होगा इसके symptoms क्या होगे वो one by one एक एक point पर हमें कल चर्चा करनी होगी तो कल की जो हमारी class होगी परमुक जो जीवानु जनीत्रोग होगे उनके उपर चर्चा होगी तो आज की जो हमारी class होगी वो कहां तक होगी यहीं तक होगी ठीके भाई तो कल बिलकुल यहीं से start होगी आप ही class जो परमुक क्या होगे हमारे जीवानु जनीत्रोग ठीक है मेरे भाई ओके चले बच्चों आज की जो हमारी क्लास होगी वो कौन सी होगी परमुख जीवानों जिनिस जो रोग होंगे उनको पढ़ना होगा कल की जो मैंने क्लास ली थे आपके हमारा चैप्टर था मानव परतिरक्सा और उसमें मैंने आपको स्वास्ते एवम रोग और जो मानव परतिरक्सा इसके बारे में कुछ डेटेल वाईस समझाया उसके बाद आज मैं अपने क्लास कंटीनू करूंगा अगे तो मैंने कहा था कि जो मनुष्य को होने वाले बिमारिया होंगे वो तीन प्रकार की होंगे संक्रामक और अनुवानसिक अब मैं सबसे पहले संक्रामक रोग कराऊंगा आपको संक्रामक रोगों के तीन प्रकार के वाग होंगे जीवानु वायरस प्रोटोजोवा ठीक है नहीं और कवक बहुत सारी जो परासाइट्स होंगे कुछ उनसे भी क्या होंगी छोट छोटी डिजीज होंगी अब हमें वह पढ़ने वाले परमुक जीवानु जनित रोग ये बात मैं आपको पहले बी एक बार बता चुका हूँ भी कि कौन-कौन सी डिजीज हमें बैक्टरिया से होंगी मैं एक बार उनके बारे में फिर बताऊंगा आपको जो जीवानु से होने वाले हमारे परमुक रोग होंगे उनके बार नाम लिख रहा हूंँ आपर जैसे सब से पहले में लिखूंगा है जा कि इसके बाद एक डिजीज हमारी लोगी इंच टीटनेश एक हमारे वहीं टीबी ठीक है बई टीबी के बाद एक हमें हो रहेगा क्या जो बैक्टरिया से ही होगा कुछ ट्रोग कुछ ट्रोग नेक्स्ट डीजिस हमारी क्या होगी है प्लैग एक हो रहेगा नियुमोनिया ठीक है मेरा भाई डिफ्टेरिया इसके बाद एक बिमारी रहेगा सिफलिस ठीक है भाई और बताईए टाइफाइड बिल्कुर सही जवाब होगा टाइफाइड आधी कर देना होगा ये सभी वो बिमारी रहेगा जो कहीं ने कहीं इनसान को किसे होगी बैक्टेरिया से अब हमें क्या करना होगा एक एक डिजीज को लेना होगा उसको डेटेल वाईज करना होगा तो मैं आपको बताना चाहूँगा मेरे भाई यहाँ पे जैसे सबसे पहले मैं आपको पढ़ाऊँगा यहाँ पे हैजा हम यहाँ से एक डिजीज लेंगे सबसे पहले कौन सी हैजा अब इसको हमें थोड़ा डेटेल करना होगा जैसे मैं बात कहूंगा यह हैजा कैसा रोग होगा एक जीवानुजनित रोग यह कैसे डिजीज होगी जीवानुजनित रोग अब यह बात तो हमें पहले से भी पता थी कि जो होने वाले बिमारी होगी हैजा ही कैसे होगी बैक्टिरिया से अब यह तो नहीं पता ना बैक्टिरिया कौन सा होगा बैक्टिर तो काफी होंगे भाई तो यहां इसका जो जीवान होगा उसका नाम क्या हो रहेगा उसका नाम हो रहेगा आपका विब्रिया विब्रिया कॉलेरी एक नाम का बैक्टिरिया होगा जब ये हमारी कहां आत्में प्रवेस कर जाएगा ठीक है नहीं तो उसमें एंजरीप कर देगा ठीक है नहीं तो ये जीवानों कौन से देगा वेब्रियो कैलोरी कैलोरी स्वरी कॉलेरी और यहां पर जो परभावित अंग होगा इसमें वो क्या हो जाएगा आपका आंत ये इसके अलेक्शन क्या होंगे भई जब किसी इंसान को हैजा होगा तो उसके सिंटरम्स क्या होंगे ये जाना होगा आपको इसके सिंटरम्स क्या होंगे तो मैं आपको बतना चाहूँगा इसके सिंटम्स होंगे भाई ओल्टी दस्त वे पेशियो में एठन पेशियो में एठन मैं बोल सकता हूँ हाथ पैरो में अकडन भी कह सकता हूँ इसको समझें आप कहानी इसका इलाज क्या हो रहेगा भाई उपचार तो उपचार में क्या करना होगा आपको सबसे पहले लिखना होगा उचित प्रामर्स उचित चिकिस्सक से प्रामर्स उचित चिकिस्सक प्रामर्स प्लस ठंडी वस्तुओं का सेवन ठंडी वस्तुओं का सेवन और रोगी को थोड़ा सा स्वच वातावरन में रखना होगा ये आपकी पहले बिमारी हो चुकी कौन सी हैजा अब इसमें एग्जाम से संब्धित कौन सी चीज़े आपकी इंपोर्टेंट होगी वो देखना होगा सबसे पहले वहाँ आपसे इच्छा रखेगा कि बच्चे को ये मालूम होना चाहिए कि ये हैजा नामक डीजीज होगी इसका वहाँ क्या होगा वहाँ खुरेगा इसका बैक्टिरिया बैक्टिरिया का नाम क्या होगा विब्रिया कॉलेरी इससे affected organ क्या होगा आपका आत इसके symptoms क्या होंगे ये वाले तीन हो फिर बात करेगा इसका उपचार क्या होगा उची चिक सक से promise लेना होगा और उसकी ही देख रेक में आपको कुछ medicines लेनी होगी और साथ ही ठंडी वस्तों क्या करना होगा सेवन करना होगा ये आपके पहले विमारी हो चुकी कौन सी है जा हम बात करते हैं दूसरी विमारी यहां पर यहीं पर लेंगे टीटनस तो टीटनस भी क्यासा होगा आपका ये जीवानु जनित रोग ये तो हर्चिद के लिए कॉमन होगा क्यासा बढ़ाएगा ये जनित रोग अब कहाने ये आई कि टीटनस का जो बैक्टरिया होगा जो जीवानु होगा उसका नाम क्या हो जाएगा ये इंपोर्टन्ट होगा आपके लिए तो बताइए जो टीटनस होगे टीटनस आपको किस बैक्टरिया के एफेक्ट से होगी ये बताइए आप मुझे बताईए टिटनेस उस बैक्टिरिया का नाम बताना होगा कॉलेस्टेडियम टिटैनी कॉलेस्ट्रेडियम टिटैनी यह तो बैक्टिरिया होगा यह जब आपके सरीर में क्या कर जाएगा प्रवेस कर जाएगा तो आपको एक बिमारी होगी इसको बोलते हैं टिटनेस यह मैं बात करता हूँ लक्षन या परभावित अंग सबसे पहले मैं बात करूँगा लक्षन जिब किसी इंसान को टेटनेस होगी तो क्या लेक्सन होगे उसके तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा उसका जो प्रिसंचरन तंत्र होगा क्या होगा प्रिसंचरन तंत्र ये क्या हो जाएगा प्रभावित प्लस इसके साथ हमें क्या देना होगा तंत्री का तंत्री भी प्रभावित करनी होगी प्लस नर्वस सिस्टम तंत्री का तंत्र यानि कि जो केंद्री है तंत्री का तंत्र होगा हमारा संट्र नर्वस सिस्टम वो भी क्या हो जाएगा प्रभावित हो जाएगा यह लक्षन सोरी हमने सिंट्रम्स न बता करके यहां प्रभावित अंग कर लिए चलिए कोई नहीं प्रभावित परभावित कर लिया हमने परभावित जो चीज़ें होंगी यहां अब मैं बात करूँगा इसका इलाज क्या होगा दो चीज़ें जाननी होगी अब देखिए यह टेटनेस के अब मैं बात करूँ यहां पर इसके इलाज की बात करता हूँ तो यहां पर मैं यह स्लाइड लेकर आओंगा भी यहां मैं बात करता हूं इसके इलाज की बात अब देखिए एक तो रोगी होगा जिसको हाली में ततकाल में किस से फेक्टियर होगा कोई कॉलेस्टियम टिटैनी से तो उसके लिए तो क्या होगा ATS का एक इंजेक्शन होगा क्या लेना होगा? ATS का ठीका? ठीक है मैं यह लेना होगा? और ATS कि फुल फोम क्या रहेगी? एंटी टॉक्सीर्ट थीरं यह आपको क्या लेना होगा? एक ठीका लेना होगा मार्केट में आसानी समय जाएगा अगर मैं बात करूँ बच्चों में रोग थाम के लिए बच्चों में रोग थाम के लिए जनम के 72 घंटे के अंदर उसको एक ठीका देना होगा उस ठीके का नाम क्या और आएगा आपके DPT का ठीका इसका ठीका DPT बच्चों को देना होगा यहाँ पर DPT का ठीका मैं DPT की बात करूँगा DPT के आओगा एक ट्रिपल वैक्सीन होगी जो कहीं न कहीं अकेला ठीका टीन डिजीज के लिए काम करेगा मैं फिर कह रहा हूँ आपको shepherd को इसट दें काइब कॊन्स नायगा बताइए ट्रिपल डेधिक का तीक-ठीक हमारा DPT का ठीका होगा, इसको हम बोलते हैं, ट्रिपल वैक्सीन, और ट्रिपल वैक्सीन क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये एक ही ठीका, टिन डिजिस के लिए क्या करेगा, काम करेगा, नमबर एक पर DPT, मैं यहाँ पर देख रहा हूँ फिर आपको, ये DPT, तो D से क्या होगा, Diphtheria, इसके लिए भी काम करेगा, पी से Pertuses, क्या होती है, काली खासी, ये होती है हमारी यहाँ पर, Pertuses, ये काली खासी, इसके लिए भी काम करेगा, फिर यहाँ से T, और T से मैंने आपको क्या बताया भी, Tittness, T से हमने किसकी बात क्या पर भी, Tittness की, तो जिस कारण से हम डीपीटि को क्या बोलते हैं यहां पर ट्रिपल वैक्सीन तो हमने अभी इसकी दो डिजिस की बात कि यहां पर पहए पैरी डिजिस हमने कौन से कि यहां पर जो प्रेट्टेस होने वाली है आज़ा आज़ा एक जीवानों जीनी तरोग होगा जिसका वहां परभावित दो चीजे होंगे हमारी और इसके लिए क्या करना होगा अगर किसी बड़े व्यक्ति को में प्रजैंट में ये इफेक्ट हो जाए किसका कॉलेश्यरुम टिटेनिका तो क्या करना होगा एक टीका लेना होगा मार्किट में असानी से मिल जाएगा किसी भी मैडिकल स्टोर से जिसका नाम क्या होगा ATS का टीका इसको बोलते हैं एंटी टॉक्षिट सीरम यह लिए और बच्चों में जो रोग थाम होगी उसके लिए क्या ले ना होगा डिप टीका ठीका तो यह हमारी कौन सी भीमारी थी यहां पर भी डिफ सीरिया सोरी टिटनेस आप हम किसको बढ़ते हैं यहां पर हम टीवी नोट के जाब इसको डिप टीरिया पर्टोसिस और टिटनेस यही डिप टीवी के फुल फॉर्म है टें डिजिस के लिए अला काम करेगा रिपल वैक्षिन बोलते हैं स्पूम यहां पर कि पढ़ेगा हमने पहले यहां पर लिख दिया पर यह संचर्ण तंत्र चले आगे चलिए अब हम बात करते हैं पर अपनी नेक्ट डिजिस कौन सी होगा हमारी टीवी किसकी बात करते हैं आप हम टीवी की अब मैं टीवी अगर बात करूं इससे अच्छे कासे की ओशन बनते मेरे भाई सबमक टीवी के संक्राम गोग है कैसा रोग होगा संक्रामग्रों यानि कि यह एक भारत की एक बड़ी समस्या बनी हो ईए अब तो एंगर जीवान जले। फोग का ये वे विर जीवान उन द्रोंग ये जीवान जिनीत लोलग हो गा। अब ये जीवान जले तुझे रोग होगा ये बात वो सबको पूताया चोकी लेकिन हमेर बात करने में चुशन माइको इंचे वे व्यूतरी पाद मुडाई कूं। इसका बैक्टिरिया यह बैक्टिरिया जब आपके स्रीर में इंजेक्ट कर जाएगा प्रवेस कर जाएगा तो समझ लेना कहीं न कहीं अब आपको एक डिजीज हो चुकी जिसका नाम क्या होगा टीबी अब मैं अगर बात करूं टीबी के कुछ इस्थाने नाम टीबी को हम कुछ इस्थाने नाम उसे पर जानते जैसे काक रोग यक्ष्मा तोरी अक्षे रोग तपेदिक और एक नाम क्या लाएगा इसका टीबी यह सभी किसको बोलते हैं यहां पे हम टीबी कोई बोलते हैं मेरे भाई अब इसको और चीज़े पढ़ने होगा इसके अंदर हमें जैसे मैं बात करूं यह जो टीबी का बेक्टरिया होगा इसका खोज करता कौन था तो माइको बैक्टरियम टूबर कलोसिस की जो खोज की थी यह किस ने की थी इसका खोज करता था एटीन एटीन टू की बात होगी रौबर्ट कोच कौन रौबर्ट कोच रौबर्ट कोच के दुवारा यह बात बताई गई थी कि मनश्य को होने वाला पुरमुक रोग होगा टीबी वो किसके कारण होगा माइको बेक्टरम टोबर लॉसिस्स से होगा और इनकी इस खोजी के साथ ही इनको कहीं ना कहीं साइन्स की एक साइड में एक नाम दिया गया जिसको क्या है यह Jee Landa vector okay से आधिनिक जिवानु विग्यान का पिता कहा गयान को किया कगा जयान को आधिनिक जनक एक क्यूशन ये होगा एक होगा आपके पास सुक्सम जीवानु विज्ञान का जनक मैं तीनों पहले क्यूशन लिख रहा हूँ आपके सामने एक हर रहेगा आपके सामने आधोनिक जीवानु विज्ञान अब देखिए भई सबसे पहले में बात करूंगा यहां पर अगर सिंपल आए फादरो बैक्टरियलोजी क्या आए फादरो बैक्टरियलोजी तो आपको उस केस में क्या करना होगा यहां पर बात किसी करना हो जीवान ग्यान की बात करना ना तो उसमें माइक्रो लगाया ना यहां मोडल लगाया केवल क्या लगा है यहां पे बैक्टियोलोजी तो ऐसे में आंस्वर क्या करना होगा एंटी लियोवेन होग क्या देना होगा एंटी लियोवेन होग क्या देना होगा इनका नाम देना होगा तो अगर आपसे कहें, father of bacteriology, तो आपको क्या आंसर करना होगा, anti-loven hawk को देना होगा, और फिर अगर question आपके सामने ये हो, कि micro bacteriology, father of micro bacteriology, यानि कि सुखसम जीवानों ग्यान के father जना कौन होगे यहाँ पर, तो इस case में आंसर क्या करना होगा आपको, लुइस पास्चर, क्या देना होगा यहाँ पर, लुइस पास्चर, क्योंकि इन्होंने ही सबसे पहले ये बताया था, दोल से दही बनने वाली जो fermentation की क्रिया होगी, या सिरका बनने की acidic acid से बनने वाले process होगा, वो fermentation की उसको हम बोलते है किनवन, यह किस से होगा, यह जीवानू से ही होगा, और बहुत slow motion में चलने वाली होगी, क्या होगी, chemical reaction होगी, यानिकि slow motion ही बड़े धीरे धीरे, जिस कारण से इनको नाम क्या दियागा आपर, सुक्सम, Microbacteriology, क्योंकि दूद से दहीं बनना एक बड़ा process होगा, हाला कि एक दिन में घटत हो जाए घटना, लेकिन समय 6-7 घंटे, ऐसे ही acidic acid, सिरका बोलते हैं जिसको बननने का 3-4 महिने का process होगा, एलकोल, लंबा process होगा, तो कहीने कहीनों ने बताया कि यह जो reaction होगी chemically, हाला ही यह जैक रेक्षन भी होगी, और यह जो होगी बड़े ही slow motion में होगी, किस के कारण होगी, कुछ बैक्टीदा के कारण होगी, तो जिस कारण से यह क्या होगी बहुत छोटी होगी, और छोट पुल्णिक जिवानी वे ध्यान का जनक अभ यहांबे बात आ चुकी पिर इस यहां फ़ीнок आंसर करना होगा Would झाल कि और आपके साहथ बैफ्वा दिकतं बनेगी खेघ रजट्पर सांपल से सा इस्य। अभ यहांबे बात किसी रही आपे रावपट इस चछわか Ар sotto यह आपको नोट करना होगा और हम बेसिकली बात किसी कर रहे आप वह इप ही टीबी के उपर रहे आप है तो TB एक जीवानों जुनित रोग होगा जो किस से होगा Mycobacterium tuberculosis से और इस थाने इसके कुछ local name कि कौन-कौन से काक रोग, अक्षे रोग, तपेदिक और TB इसके जो बैक्टरिया था Mycobacterium tuberculosis इसके खोज करता कौन थे यहां पर यह 1882 की बात थी रोबर्ट कोच ने यह बात बताई थी सबसे पहले कि मुनुष्य को होने वाला जो यह TB होगा ही किस से होगा यह फलाना बैक्टरिया से होगा, उसका नाम क्या हो रहेगा यह वाला हमने बात बताई तो इसी कारण से इसको नाम क्या दिया गया आधुनिक जीवानुविग्यान का जनक अब फिर हमने बात कि यहां पर सिध्य तीन की उष्ण बनाए सिंपल जीवानुविग्यान माइक्रो और एक हमारा कौन से रहेगा मौडन यह तीनों की उष्ण आप कुई आद रखने होंगे देखे कभी कभी ओ यहां पर क्या देगा रोबर्ट कोच के स्थान पर क्या देगा रोबर्ट हुक रोबर्ट हुक आंस्वर नहीं होगा रोबर्ट हुक कहा रहेगा सेल्स के लिए कोशिका में केंदर के खोज किस ने के थी यह रोबर्ट हुक ने के थी समझे ना भई तो यहाँ पर हमें Robert Coach देना होगा ना कि Robert Hook की बात करने होगी अब हम ओए TB की बात करते हैं अभी continue करना होगा भई लेखे मैं बात करता हूँ यहाँ फिट TB की अब TB के परकार की बात करता हूँ यह TB हमारी basic लिए चार परकार की होगी लेकिन तीन को देख रहे हैं तीन से क्यों बनते हैं नमबर एक हमारी हो जाएगी brain TB एक हो जाएगी हमारी bond TB और एक हमारी हो जाएगी हाँ हड्यों में भी TB होती है भाई हमारी ठीक है नहीं और एक हमारी हो जाएगी blood TB और इसके आतिरिक एक टीबी कौन से आपकी बताईए आंत टीबी यहां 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 यह चाट टाइप टीबी के बताए गए इसको नोट किजिए आप हो चुका नोट करने दो कि यह सोरे यह यहां पर ब्लड लगाई है आप चलिए इसको सही कर लेते हैं आप लेड़ टीबी कि अच्छाट टीबी कि अच्छाट टीबी चले में आगे बढ़ते किसी को बचाना होने से तो तब क्या करना होगा ठीक है नहीं दोनों पर बात करनी होगी तो देखिए अब मैं सबसे पहले बात करूंगा तीबी के लक्षण इसका लक्षण क्या होंगे जब किसी इंसान को तीबी हो जाएगी तो तीबी के उसके साथ कौन से सिंटम्स उसमें देखनों के मिलते हैं मेरे भाई तो देखे सबसे पहले मैं बात करूँगा यहां किसकी तेज बुखार बुखार आएगा इनसान को निकलेगा नहीं बुखार उसके सरीर से से सेगिंड सरदर्द उसका सर भारी रहेगा कभी कभी कि पेसियों में अकडन पेसियों में एठन बोल सकता हूँ इसको मैं थोड़ा था को टेक्निकल प्रोब्लम मेरे भाई दीखे भाई यहां पर मिस्पिंट होड़ा बार बार तो ध्यान से सुनना सरदर्द और पेसियों में एठन या अकडन ठीक है नहीं और इसमें अब लिखिया आप परभावित अंग और एक से जहां देखना कफ भी बनेगा क्या बनेगा कफ बनेगा और सूखी तेज कासी सूखी और परभावित अंग क्या होंगा इसमें आपके फेफडे परभावित अंग क्या बनेगा इसमें आपके फेफडे लंग्स ठिक अब लिखिये उपचार अब मैं उपचार यहां पर दो स्टैब में बताऊंगा एक रोगी के लिए और एक बच्चों में रोग थाम के लिए बच्चों में रोक थाम यहां दो स्टैब में बात अब रोगी के लिए क्या होगा माली जै किसी को टीबी हो चुकी और टीबी के लिए उसको क्या करना होगा जितने भी सामूदेग स्वास्ते केंदर होगे वहाँ पर एक विंडो बनी होगी इसको बोलते हैं मिलेगा मुप्त इलाज मिलेगा और बाद में टीबी मुक्ति का क्या मिलेगा सर्टिफिकेट मिलेगा ठीक है नहीं जब वो टीटमेंट पुरा करा लेगा क्योंकि कहीं ने कहीं ये एक अगर किसी इंसान को पता चल जाए ना देखो कि मैं कुष्ट प्लैग और टीबी कहीं लोग इनसे थोड़ा थाना दूरी बनाना स्टार्ट करते हैं अगर किसी को हो जाए तो कोई लोग पैनिक ना हो तो कहीं न कहीं भारत सरकार क्या करती इसको टीबी मुक्ति का एक स्थोटा स्टिफिकेट भी देगी आप टीबी से बिल्कुल सुष्ट हो चुके डोट पनाली के तहत मिलेगा आपको इसमें एक रुपे की स्थोड़ी सायद मासिलिब बनेगे आपकी और सारी दवाईया क्या मिलेगे आपको फिरी मिलेगी ठीक है नहीं तो रोगी को डोट पनाली के तहत क्या कराना होगा अपना मुक्तिलाज कराना होगा ठीक है नहीं बे सी जी जी के ठीक हाय कि खोज करता की बात करूछ यहां से पहले में इसके खोज करता करूं होगे ओर इस एक पर फुल फहर्म क्या होगी बैसल आ। यूरीन कॉलमेट यूरीन कॉलमेट ने और यहाँ पर मैं BCD के वर फुल फोर्म के बात करूँ बैसल इस क्लाइमिटी ग्योरेन ठीक है मैरे भाई नोट केजिए आप इसको मैं कहा रहा हूँ कि यहां से यहां तक का डाटा आपके लिए बहुत जारा इंपोर्टेंट होगा मैं कहीं बार क्या चुका हूँ BCD की फुल फोर्म बहुत सारे एक्जाम में आ चुकी वो पूछ लेगा यह जो TB का ठीका होगा BCD की फुल फोर्म क्या होगी तो हमें याद दखना होगा BCD क्लाइमिटिक यूरीन और BCD क्लाइमिटिक यूरीन जो वैक्सीन थी यह बनाई किसने थी यूरीन कॉलमेट ने ठीक है नहीं यह बच्चों में दे रहेगा TB की रोग थाम के लिए समझे ना आप और यहीं पर अगर मैं बात करूँ अगर किसी बड़े वैक्ति को TB हो चुकी रोगी बन चुका हो तो उसको क्या कराना होगा डॉट पर्णाली के तहत अपना मुक्तिलाज कराना होगा ठीक है नहीं तो यह थी हमारी कौन सी बिमारी TB TB में आपको इतना ही पढ़ना होगा इस यादा कुछ नहीं पढ़ना ठीक है मेरे भाई आगे बढ़ता है यहाँ पर नेक्स्ट हम डिजिज अपनी कौन सी लेंगे इसको नोट किजिए आप नोट हो चुका आगे चलें चलिए अब हम बात करते हैं बही यहाँ पर नेक्स डिजिज गी तो हमारी जो अगले बिमारी होगी वो कौन सी लेंगी प्लेग ठीक है भई प्लेग को हम बोलते हैं लिपैसी समझें न अब यहाँ पर मैं प्लेग के अगर बात करूं यह जो बिमारी होगी यह कैसी होगी जिवानू जनित रोग ध्यान से सुनना मेरे भई अभी जितनी भी आपकी ब्रहांतियरा सब दूर हो जाएगी इसको ले करके बैक्टिरिया जनित रोग होगा और यह जिवानू कौन सा होगा यह बात तो हमें पता हो चुकी यह कही ने कहीं किससे हो जाएगी जिवानू से अब हमें बात करनी होगी वो जिवानू कौन सा होगा तो उसको हम बोलते हैं पास्चु रेला पेस्टिस पास्चु रेला पेस्टिस अब ये पास्ट्रेला पैस्टिस होगा अब इसका वाहक क्या होगा तो वाहक देखें तीन स्टैप होंगे यहां पर ध्याले सुनना सबसे पहले में क्या लोगा है यहां पर चूहा ग्लहेरी नेवला ठीक है नहीं और इसरु पिल्ली छलो मैं मालोगा बिल्ली अब यहें से बनेगा लौगे तो इनकी स्कीन में एक विश्यस परकार का क्या मिलेगा वहां पर आपको क्या मिलेगा एक विसेश परकार का आपको अगर मैं बात करूँ पिस्टू मिलेगा जिसको बोलते हैं भई हम जैनोब सिला के ओपिस जैनोब जैनोब पिला के ओपिस ठीक है भई जैनोब पिला के ओपिस यह क्या मिलेगा इसके अंदर एक पिस्टू मिलेगा क्या मिलेगा पिस्टू अब यह पिस्टू जब इनसान को काट लेगा या हमारे संपर्क में आएगा तो इससे एक बेक्ट्रिया निकल कर जाएगा कौन सा पास्चुरेला पेस्टिस और यह पास्चुरेला पेस्टिस हमारी स्कीन में जाने के पस्चाथ हमें क्या देगा एक बिमारी देगा इसको हम क्या बोलते हैं भाई प्लेग इसमें परभावित अंग वहाँ का आप जान चुके क्या होगा चुहा चुहे के बाल में यह जैनोपिला के नाम का क्या ओपिस नाम का पिस्ट्सु होगा इससे आप को बिमारी होगी और कौन सा पास्चुरेला पेस्टिस के माधियम से परभावित अंग क्या होगा इसमें आपका इसकीन पर भावी तंग क्या होगी इसमें आपकी तब्चा इलाज क्या कराना होगा आपको इसका बताइए जब किसी इनसान को कुष्ट हो चुका हो ये बिमारी हो चुकी प्लैक तो क्या कराना होगा आपको बताइए आपको बताइए आपको तो आपको लेना होगा सलफा ड्रक्स क्या लेना होगा भई इस लफा ड्रक्स में कुछ इलाज कराना होगा यह बहुत होती है एक पूरी कैटेगरी है उसकी यह लेनी होगे आपको और अगर मैं बात करूं इसके साथ ही स्वच वातावरन में रहना होगा और एंटी सेप्टिक इसनान करना होगा एंटी सेप्टिक इसनान ठिक और बस यही आपको करना होगा फ्लेक के लिए लक्सन में टेज बुखार होगा सिंटरम्स ने पूछने का इफेक्टिट पार्ट की बात करेगा कोई भी विमारी हो फिवर्थ हो नहीं हो ना सल्फा ड्रग्स सल्फा ड्रग्स यह हमने से बना दिया अपना है यह हमारा अधग है ठीक है नहीं सल्फा ड्रग्स चलिए नोट किजी आप इसको चलिए बात करते हैं नेक्स प्रग्स चलिए आप बात करते हैं नेक्स प्रग्स चलिए बात करते हैं नेक्स डिजीज काली खांसी अब जडर आप नोट करना ध्यान लगा कि रखना ये पर जिवान जनीत रोग होगा ऐगा कैसे अब आएगा जिवान जनीत रोग और जिवान का नाम क्या रहत ररागा बैक्टिर्या का नाम कि la अ बार्ड टेला कि कि पर्टूसिस कि ठीक और ये तेन से बारा वर्ष के बच्चों में सामाने से देखने को मिलेगी परभावीत अंग कि परभावीत अंग क्या होगा आपका शोशन आंग ठीक है भई सांस लेने वाला पुरा सिस्टम जो सवसन आंग होता ना आपका ठीक है नहीं सांस ले में दिक्कत बनेगी बच्चे को हाँ ठीक है नहीं सवसन आंग बोलते हैं उसको कि और इसके लेक्षन के आओंगे भाई टेज खांसी बुखार ठीक है नहीं और सरदर्द बच्चे में इलाज डीपीटी का ठीका डीपीटी का ठीका बॉड़ो टेला पर्टोसिस ठीक है मेरा भई हां जी बॉड़ो टेला पर्टोसिस अ समझने आई मैं फिर कहना हूँ बॉड़ो टेला पर्टोसिस ये बैक्टिरिया आओगा किसका काली खांसी का जी तीन से बारा बस के बच्चे में सादा देखने को मिलेगा और क्या लेना होगा डीपीटी का ठीका सुखी तेर खांसी बुखार उस दर्द होगा इससे के साथ नेक्स हमारी डीजिस कौन से होगी यहीं पर उसको देखते हैं आप हम अभर मैंने कुछ ट्रोग कराया आपको चलिए बात करते हैं किसकी हम कुछ ट्रोग कैसा रोग होगा जीवानु जनित जीवानु का नाम माइको बैक्टरियम लेप्री ठीक परभावित अंग स्किन सब्चा ठीक है भाई और इसके माइको बैक्टरियम लेप्री ठीक है नहीं वो जो वहाँ पर था ना टीबी वाला वो टूबर क्लोक्सिस था यह लेप्री थोड़ा ही डिफ्रेंस होगा जी और यहाँ पर हम बात करते हैं इसका इलाज क्या हो रहेगा MDT के तहद Treatment के तहद इलाज MDT के फुल फॉर्म पूछ लेगा MDT आया इसके लिए कुछ ट्रोक के लिए फॉल फॉर्म मल्टी ड्रग ट्रिट्मेंट मल्टी ड्रग ट्रिट्मेंट ठीक है भाई और इसमें आपके तीन मेडिसिन्स होती है भाई कितने तीन दवाईयां यह दवाईय के नाम ने आपसे पूछने का बिल्कुल भी हो वहां पर बस आपको याद दखने वहां तीन दवाईयां आऊंगे यहां पर हमारी इससे होने वाले लास्ट बिमारी कौन सी बच्ची बैक्टिरिया वाली डिफ्थीरिया मैं यहीं पर करा रहा हूं उसको भी टाइफाइट पर कराऊंगा तो इसका जिवानों कौन सा रहेगा कौरीन बैक्टिरियम डिफ्थेरिया यह यह बैक्टिरिया होगा यह भी किसमें होगा छीरो से प्षर के बच्चों में इसको सिंट्रम लख्संद क्या होगे बही जब किसी को डिफ्थेरिया होगी तो तेज खा Gur ठीक है भई, बुखार और सरदर्द, इलाज क्या होगा इसका भई यहाँ पे, डीपीटी का टीका, डीपीटी का टीका, तो हमने यहाँ पे अभी काली खासी, यहाँ पे कुछ ट्रोग, तीन दवाहिया होती हैं उसके अंदर, यह दवाहिया की अगर मैं बात करूं यहाँ पे, इसके अंदर तीन मैडिसिन होगी, किसे में भाई, इसके अंदर, एक होगी, डेपसोन, फिलोब, जैमीन, और रिफेसेमीन, यह आप से नहीं बात करना गा हो, बिलकुल नहीं, पस कि आपके लेश्टा के नाम होगा इंदर कि की दिवाया उती है तीन कि जो यह को बहुत कर परकार का का निकलेगा पस निकलेगा और जहां पर दूसरे पर टेच हुआ वह भी दूसरे इंसान को लगा तो भी कहीं पर्भावित होगा तो यह स्कारण से लोग दूरी बनाने वही बस छुआ छूद वाले चीज़े ठीक है भई यहां पर नेक्स हमारी कौन से लेगी टाइफाइड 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 को हम बोलते हैं यहां पर भई मियादी बुखार मियादी बुखार क्या सा उदाएगा जिवानु जिनीत रोग होगा ठीक है नहीं और जिवानु कौन सा उदाएगा यहां पर ध्यान दे सुनना सालमो नेला टायफोसा टायफोसा इसमें परभावित अंग परभावित अंग क्या होगा आपका आंध इलाज क्या हो जाएगा आपका बताइए अंटी पायोटिक एंटे बायोटिक मेडिसीन से दवाईया और उचित चिकटसक प्रामर्स यह हमारे सभी जितने भी थे बैक्टरिया से होने वाले रोग हमने कवर कर लिए इस लास के अंदर अब हमारी जोगे लिए क्लास होगी उनको देखना होगा ठीक है बच्छो तो आज के लिए इतना ही होगा नेक्स हमारे क्लास किसकी होगी जितने भी वायरिस से होने माले डेजी मैं रिगेब्स हतलू, ने चलाइम होगी आरगी आरगी क्लास हो होwać कोण से प्राइब चली किला हो प्र्पय करहें डिये और सवास्ते आवम रोग जो आप Tina होते ही प्र्तिरुक्षंता आज हमारा चैप्टर नंबर फॉर्थ स्टार्ट होने वाला तो देखते हैं भाई हम आज जो हमारा टोपिक होगा वो कौन सा हो रहेगा पेशी तंत्र है आज टैक्स थोड़ा बड़ा रखूंगा भाई क्योंकि वीडियो देखने में बड़ी दिक्कसी बनती है तो थोड़ा टैक्स बड़ा रखूंगा ठीक है नहीं चलिए बात करते हैं पेशी तंत्र है गया तो सबसे पहले क्या करना होगा इसके बार में बेसिक जानकाई लेंगे इससे पहले मैंने आपको कंकाल तंत्र देख हमने क्या पड़ा एक मनुष्य होगा और इस मनुष्य का क्या होगा है कंकाल तंत्र होगा क्या हो चुका है कंकाल तंत्र हुआ अब कंकाल तंत्र में जोसके हाथ होंगे दोनों इसके जो यह अगर पाद बोलें इसको पसच पाद होते हैं ठीक है नहीं हाला कि बनाने वाला कंकाल तंत्र हमरा कोई कहीं ओर ही जा रहा फिला लेकिन समझने के लिए अप इसकी जो तस्थान अपर दो जृस्टिया अपर ले जाने और यह मैं कहूँ मनुष्य को एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर जाने के लिए जो हमारा कंकाल तंतर होगा एक इस्थाई सवरूब देने के लिए उसके ओपर क्या होगा एक मास पेशियों का आवरन होगा और उस मास पेशियों का आवरन को हम क्या बोलते हैं आपे पेशिय तंत्र बोलते हैं और इसका काम क्या होगा मनुश्य को या सभी जीवों को पेशियों के माध्यम से ही एक अंग को दूसरे साइड उठा के रखना सरीर को आगे से पीछे लेके जाना ठीक है नहीं जितनी भी गथी विधिया होंगी वो किसके माध्यम से होंगी वो पेशी तंतर के माध्यम से होंगी अगर कंकाल तंतर पर पेशिया नहीं होंगी तो कोई भी कंकाल के जो अस्थिया होगी, अंदर की वो क्या नहीं करेगी, वो active नहीं होगी, वो काम नहीं करेगी, अब एक बाँ बदाओ, मैं यह हाथ होगा मेरा, हाथ के अंदर मेरी यहां मेरी कौन सी अस्थिय होगी, हुम्रस, या नीचे के आओगी, अलना और रेडियस यहाँ पर कारपल्स, मेर्टा कारपल्स होंगी अब यह कारपल्स, मेर्टा कारपल्स जितने अस्तिया होंगे इनके उपर पेशिया नहीं होंगी तो क्या होंगी बेकार होंगी यह काम नहीं करेगी तो समझें न हम बात करते हैं पेशी तंत्र है क्या तो इसके लिए आपको छोटी से चार वर्ड लेखवा रहा हूं है लेखिए भाई मनुश्य तथा मनुश्य तथा जीवधारियों को समझे पहला मुइंट मनुश्य तथा जीवधारियों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने वे सरीर के एक अंग को हिलाने डुलाने की समता या ने सुनना भै सरीर के अंग को हिलाने डुलाने की शमता पेसी तंतर के माध्यम से होती है कि शम्ता पेशी तंत्र के माध्यम से होती है पेशी तंत्र के माध्यम से होती है तो ध्यान जब सुननी होगे आपको एक बार फिर से बाद अब हमारा जो शरीर होगा उस शरीर के पर जो नीचे कंकाल तंत्र होगा उसका अंकाल तंत्र में जितनी भी क्या होंगी अस्थिया होंगी उनको हिलाने डुलाने या फिर सरीर के संपून क्या सरीर को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने की जो समता होगी वो किसके माध्यम से होगी वो जाएगी पेसी तंत्र के माध्यम से ठीक है भई चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं मनुष्य के सरीर में मनुष्य के सरीर में पेसियों की कुल संख्या इस प्रकार से क्योशन होगा मनुष्य के सिर्में पेशू के लिए टोटल संख्या होगी जो जाएगी आगे बढ़ते हैं अब मैं अगर बात करो छह सो उन्तालिस जो पेश्या आउंगे इसमें सबस्यादा पेश्या कहाँ पेश्या मिलेगा आपको पीठ में कहाँ पेट में पीठ में कितनी एक सो असी इसमें से सबसे यादा पेसे जो मिलेगी वह हमारे सरीर के किस और गन में मिलेगी पीछे कितनी चेह सो उनतालिस पेसिया इसमें से एक्सो असी किलियर अब हम बात करते हैं भाई अब बालो जी में आपने बहुत सारी स्टड़ी पड़ी होंगी ऑब जी विग्ञान के बहुत साही से हो ते जिसमें हम अलाग अलक चेल की स्टड़ी करते मिसें पालग तो इसी प्रकार से अब एक विज्ञान के साखा इसकी भी होगी बात करनी होगी लिखिए लिखिए पेशी तंत्र का अध्यन जैसे आप से पूछ लगा जी विज्ञान के वह साखा जिसके अंतरगत पेशियों का ध्यन किया जाता है क्या कहलाती है एस को बोलते हैं क्या बोलते हैं मायलोजी यह वर्ड आपको याद रखना होगा इस्टरी अप जो हमारी मुशलर सिस्टम होगा उसको क्या बोलते हैं यहां पर मायलोजी के लिए यहां तब अब हम बात करते हैं भई पेशी सरचना की अब बात करते हैं पेशी सरचना अब जो पेशिया बनी होते हैं यह है क्या किसे बनी और क्या चीज़ इसके अंदर होगी तो स्लाइड चेंज करूं मेरे भई टोटल 649 चलिए भई अब हम बढ़ते आगे आप पेशी सरचना अब देखिए मैं फिसल डेटा दे रहा हूं आपको टोटल पेशी कितनी होगे आप छेंसो उन्तालिस अब शेंसो के शेंसो पेशी जो उन्तालिस होंगी यह बनी किस चीज़ से होंगी तो इसमें 75 परसेंट क आपका जल के लिए यह एक डेट किउशन आएगा कि पेशी ओमे जल की मातरा कितनी होगी 75 परसेंट और इसमें 25 क्या मिलेगा प्रोटीन अगर यहां से रिजसन होगा जल का तो जली होगा जल्टो मिलब कैटिकर्टी तो बताने का निहाँ से कौन सा जल होगा कौन से होगा क्यों सु बनने वाला है निक लेगं बात आइगी कहां कि हमारी पेसियो में जो प्रोट agu 20 उसमें से बनी होई उन्हीं है अब यहाँ पिय्था होगी इसमें दो मुख्यत प्रोटीन होंग एक को रख रहेगा yeah आए अपो पहंंने वाला टोपिक में तो मैंगे वाहं भी बता था कि मनुश्य के चृर्भ पाई जाने वाले परमुक्त पोरोब अब देखिए लिखिए dauổi सामाने तर लालंकी होती है कैसे लंकी होगी भाई रेड रेटल की होगी है जिनको सामाने भासा में क्या बोलते हैं मास ठीक है भाई पेशिया सामाने तर कैसी होगी लालंकी कैसी होगी ये लालंकी और जिनको हम सामाने भासा में क्या बोलते हैं महाँ पर मास अगर कंकाल तंत्र पर अस्थियों पर पेशिया नहीं होंगी तो शरीर को क्या नहीं मिलेगा एक शक्रियता नहीं मिलेगी सरीर क्या नोı कर देगा working mode में न ai आनेंगा बिल्कुल भ Ole khas आप लगे तो आपने जो फोर्स लगा कौन सा लगा आप हमारा सरीर हर भो किया काम करेंगा वालिय यहां से फona एक वह यहां पर आखे क्या करेंगा है अपने हायस्ट रोगा आगे चलेगा तो यह बों लगार किसे चला है किसे चला है पेशिये बल से चला भी यहाँ परर ठाला पेशिसी pizza का रता है अजाए और 6 को ते परकार अर्यक्त्र है तीन परकार की पेसिया पाई जाती हैं तीन परकार की पेसियां पाई जाती है अब देखें, यह बात हम ऐसा भी बोल सकते हैं, भैई पेशा कितने परकार की हो, तीन परकार की या तो मैं आखों यह बोल कि मनुषके सिरे में कितने परकार की पीशा है जहाँ तीन परकार की, कोई इसमें कोई ज़ादा बड़ी अंतर वाली बातों है नहीं मेरे भाई आप तो चलें भरते कॉन कौन सी पेसी आओंगी कितने परकार की कौन-कौन सी होंगी तो देखें भाई कि अगर मैं बात करों जो मनुस्ष्य के सिर्व में तीन परकार की पेसी आओंगी वह कॉन-कॉन सी होगी नमबर एक पर बात करते हैं यहां पर हम कुन सी? ए रेखिट पेशियां और थरड़ वाली आपके हो जाएंगी इस पेशल से अबना हरदे पेशियां क्या बोलते हिंको? हरदे पेशियां अब समस्ज़दें इस रेखिट पेशिया आऊंगी इनको हम एक नाम और शोजांगे इसको बोलते हैं एक्षिक पेशियां, कौन सी एक्षिक पेशियां कि जिन पर अपना क्या होगा खुद का चंट्रोल होगा हमारा वो कौन फूरेंगे आपकी है श पेशियां इसके बाद इनको बोलते हैं अनेचिक देखिए हिंदी में वर्तनी समबंदी तूटी हो सकती है भाई तो ठीक कर लियो जैसे कि एच्छिक सब्द अनेच्छिक सब्द में हो सकती है कभी-कभी थोड़ी-थोड़ी तो कर लेना अब देखिए हर्देवाली पेशिया इनको हम बोलते हैं भाई तो इस में मैं कहूं यहां पर एच्षिक प्लस अने च्षिक दोनों की निसेस्ता हो जाइए किसके अंदर यह जो हमारी कौन से उलाएगी रेखित पेशिया, सुरी हर्दे पेशिया अब सबसे पहले किसको परणना होगा हमें कि देखे मैं बता रहा हूं रेखित पेसिया उसको हम बोलते हैं यह जिन पर हमारा स्वर्म का क्या होगा पुरा कंट्रोल होगा अब है यहां पर खड़ा हूं मैं हाथ ऐसे करूं उपर करूं मैं नीचे करूं मेरा कंट्रोल है अब मैं अपने लिवर के साथ क्या कर लोगा यहां कि अग्ट्रोल मेरा नहीं है न बताएए अब ऐसे बात करूं कि इसकी आमाश है कुछ करूं ए नहीं हो सकता तो सरीर के इंटेनल ओर गन सांगे न उसमें जो पेसे होंगे वह तो ियालेगी इंट्रव यह पर आफ ऩा थीए नहीं अभण आयोगा कई I ale früher की बात कर रहा हूं आपके लीवर की बात कर रहा हूं अमाशे की बात कर रहा हूं थी ऑनकर आपका बाemptे गटो लोगा पाइँ आप अपने जो अग्राशे की जो बीटा सेल्स होंगी उनसे इतना ही इंसुलीन निकाले यूदिन आपको डेली चाहिए तो कभी भी किसे को डियेटेज नहीं होगा इंसुलीन का निकलना और बंद होना है तो क्या होगा diabetes होगा और diabetes हमारे control तो है नहीं मनें insulin hormones अगर हमारा control उसके उपर चलता तो साइध किसी को आज क्या नहोता diabetes नहोता समझे न कहानी तो ये चीजे कुछ ऐसी होगी अब चलिए भाई एक एक पेशी पढ़ते हैं सबसे पहले हम कौन सी रेखित पेशिया इस पर हमारे पास यहीं बहुत छोटा सा पढ़ना होगा इसमें सबसे पहले बात करते हैं हम रेखित पेशिया अब इसमें कोई हमें कोई definition नहीं देनी किसी की हमें केवल उन organs के नाम लि और ना इतना यह especially subject होगा कि हाँ सामान्य सोच होगी कि मैं उस बच्चे को इतना प्रखलू कि सभी जीसों में क्या होगा एवरेज होगा और जब एवरेज बात करेगा तो एवरेज क्यूशन रखेगा वहाँ हलां कि दो चार क्यूशन टप रखे जाएं समझे ना आप कहा अब अच्छी बात तुम भी रैंक लेगा हो ठीक है नहीं लेकिन फिलाल रैंक पर काम करना अपनी पोस्ट पर काम करना यह हमें चाहिए एक पोस्ट रैंक रैंक तो बात की बात होगी समझे ना अब देखिए बई रेखित पेशियां वे पेशियां जिन पर हमारा प्रत्य प्रत्यक्स नियांत्रन होता है परतिक्स नियांत्रन होता है अब हम बात करते हैं इनकी संख्या कितनी होगी मैंने बताया आपको टोटल कितने 649 पेशियां इन 649 फेशियों में से 400 जो पेशियां फ्राइप स्रवाधिक संख्या में फंसी फेशिया पाई जाती है तो आंसर करने में एक मिनट का समिर्य देन लगएगा आपको खाशल करोगए नाम देना और नाम देने के लिए किसका रेखित पेशिया जो टोटल मैं अगर टोटल कितनी होगी 649 इस 649 में से कितने 400 पेशिया कौन सी उड़ाएगे आपकी रेखित तो डेट क्यूशन आपको इस तरह से आएगा कि मनुष्य के सरीर में सरवाधिक पेशिया पाई जाती ह है रेखित ए रेखित हर्दे पेशिया इनमें से कोई नहीं ऐसे कुछ भी साइट कर देगा वो अपने एसाब से तो क्या आंस्वर देना होगा आपको रेखित पेशिया कितनी संख्या चैस सो नतालीस में से 400 समझे ना अब आगे बढ़ते हैं यहीं पेम अब यह स्लाइड कम्प्लिट तब तक नहीं चेहन करेंगा तब तक यह खतम नहीं होगी यहीं कोशिस होगी पूरी समझाने की देखिये भाई अब हम बात करते हैं आप यह 400 पेशिया आओंगी कौन सी हमारी रेखित भाई मैं तो केवल आपको डेटा दे रहा हूँ निसकस निकालना होगा खुद को देखिये दो चीजे होती है भाई जब आपके पास जानकारिया आओंगी ना मैं जब आपके पास डेटा इतना होग कि आपको हार जानका इसे अव्गत हो तो आपके साथ कैसे भी मैं क्या रख송 कोई क्यूशन रखो तो आप वहां से दिश्कस निकाल दोगे लेकिन आपके पास सूचना ही नहीं आप प्या निकाल दोगे वहां तो मैं के वल क्या दिए रहं हूँ आपको सुचना दे रहा कि यह भी क्योशन आया कहीं बार कि रेखित पेशियों की कुल संख्या में से सरवाधिक रेखित पेशिया कहां पाई जाती है टोटल 400 इन 400 में से सबसे ज़्या कहां मिलेगी पीट में कितनी 180 पेशिया समझे न कहां नहीं दो क्योशन बन चुके इस टाटिक पोर्ट्सन पर देखे समझे पहला क्योशन आपके लिए यह बनेगा कि मनुष्य के सरी में सबसे आदा मात्रा में कौन सी संख्या पेशिया पाई जाती है तो कौन सी रेखित संख्या कितनी हो जाएगी 400, 649 में से 400 पिर दूसरा क्योशन बना कि जो हमारे स्रीर में 400 क्या आओंगे रेखित पेशिया आओंगे यह सबसे ज्यादा संख्या में कहां पाई जाती है पेट में कितनी 180 दूसरा क्योशन तयार आपके लिए यह हो चुका इन 400 में से 180 सरवाधिक रेखित पेशिया कहा म मिलेगी समझगे अब मैं यहां पर बात कर रहा हूं कि रेखित पेशिया स्रीर के किन अंगों में पाई जाती है यह जाती है कोई पैसी सबसे लंबी होगी कोँछोटी होगी, आ वह मजबूत की होगी, जबड़े यहां क्या लिखते हैं भाई अग्रपाद इनको बोलते हैं हम पसचपाद समझे ना भाई क्या कहां जो करण होंगे आपका इन पर कंटोल होगा कानों पर नहीं करण में नहीं मिलेगी नाक में बताईए लिखे भाई आप नाक में होती है भाई कावत ऐसे नहीं पर मक्खी न करना और उसको इसके बाद और बताईए गरदन तो हिल डूलती है मेरे भाई और बताईए और बताओ और कहा मिलेगे यह अगर पादी हो चुके है पसच पाद हो चुके तो यह वाला जो पोर्सन होगा कौन से वाला जहां पर अमारी में खलाई होती है स्वरोणी में खला सगीरा के डांस ऐसे नहीं चलता है यहां से भई समझोंगे सखेट हुँए ऐसे कीसे खुमजेऄ नहीं तो कदपी शपया न कि ALL % आप सकुरा अरंस करहिaking है शकिरा सगिरा तहां भई तुम्हीं पता है वहां साइव्जवर स्टा जाने वाने चर्चेत और अपचिरे श्यायकर डांस धिक्सार अपने आप सगिरा इक वह दान्स रपूरे वर्ड में है जो स्रीर कह है आपने एकवल एकवल पार्ट को अलग मुवमेंट देगी डांसिंग में अगर आपने यहां कंधा रखान तो यही कंधा लेगा मैं तो ना सकता हो देख भई लेकिन बता रहा हूं अगर उसको यह कहाना कि केवल यहीं काफी होगा आपके लिए रेखित पेशियों में अब शलते हैं वाई हम कहाँ एरेखित पेशिया अनेचिक पेशिया कौन से सब्सक्राइब जबड़ा हाँ बिलकुल आएगा जबड़ा मुख लिख सकते हैं वाई हम यह आप इसको है प्रैक्टिकल करो ना आप खुद देख लो कहां कहां तुम्हारा कंट्रोल होगा चलिए वाई हमाई साइगे नंबर की कौन से रहेगे वाई एरेखित पेशिया जिन को हम क्या बोलते है वाई अनेचिक पेशिया बोलते का डालट लिखना होगा रहेखित पेशियों के पस्चात शरीर में सरवाधिक संख्याँ में जो पेशिया होंगये वो कौन झांगया आपकी अनेचिक पेशिय लिखिए संख्या में लिखें आपकी च्प्रास संख्या में क्या लिखना होगा रेखित पेश्यों के पस्चात स्थार होगा रेखित पेश्यों के पस्चात सर्वाधिक मात्रा में पाय जाने वाली जो पेश्या होगी वह आपके कौन सी होगी यही हो रहेंगे रेखित पेश्या संख्या में रेखित पेश्यों के पस्चात सर्माधिक पेशिया एरेखित होती है एरेखित पाई जाती है ऐसे कुछ भी लिखने हैं जानकर रखनी चाहिए आपको पेशिया होती है अब बात करते हैं भाई कहां में लेगी लिखिए सरीर के आंत्रिक अंगों मे जैसे अब देखिए आंत्रिक अंगों में भी होंगी जैसे तो ज्यादा मलब सामानने तो सब्सक्राइब लगाना होगा मुझे आज मलब जनरली तो कहां मिलेगी है आंत्रिक लेकिन कुछ अपवाद बाहर भी मिलेगी जैसे कर्ण अब मुझे कहां धला के दिखाओ आप कौन सार आ रहा था मेरे भाई खलाईए एक बार चलिए भाई नमबर दो पहले ख्याब अगनाशे मुत्राशे गरभाशे पित्राशे पित्राशे तो हो चुका इसके बाहर लिखिए आप अमाशे यकरत लिखिए आप यकरत आदी कर देना भई कौन सी पेस है मिलेगी है आपको यहाँ पे यह वाली पेस है मिलेगी विशेशता क्या होगी इन पर हमारा प्रत्यक्स कंट्रोल नहीं होता है क्या लिखना होगा जिन पेस ही ओपर जिन पेस ही ओपर हमारा प्रत्यक्स नियांतरन नहीं होता है वह पेश है क्या आगा रहेंगे आपकी एलेकेट पेश है नोट किजिए भई आप इसको जी भई जाब चले भई थोड़ा हाथ चलाओ अच्छा टैक्स सही दिखाए दे राज थोड़ा टैक्स जोना थोड़ा सही दिखाए दे रानाज थोड़ा ना हमारी दो पिशले क्लास थे तो चले भई चले भई अब हम बात करते हैं भई यहां पर थर नंबर की कौन सी थर दे पेशिया अच्छा उससे पहले में एक बात बतना चाहूंगा भई जो हमारी रेखित पेशिया होंगी अलगी मैं तध्यात में क्योशन कराऊंगा आपको शहां साथ लगांगा क्योशन अभी उसमें बताऊंगा रेखित पेशिया इनको बोलते हैं भाई हम ठकने वाली पेशिया ठकने वाली पेशिया जो मनुष्य को ठकान महसूस होगी न वो किस पेशी के आकुचन के प्रणाम सुरूफ होगी रेखित पेशियोगे और ने ठकने वाली इनसे हमें कोई ठकान महसूस नहीं होगी थकान नहीं होगी अब लीवर रात दिन काम करें साथ दिन काम करें हर दे चार दिन काम करें पार दिन काम करें पितराशे गरभाशे कुछ भी करें हमें को डैंसन नहीं नहीं है अपना आंतरी काम अपने इसाफ से करें अगर माले जाए आपके हमाश में भोजन ना पचाओ तो हो सकती है अपच की सम प्रोब्लम लेकिन अप्र थकान नहीं हो वह क्या एक वह समय दना वह पीडा एक लेकिन थकान निया मेरा भाई वह थकान जी होगी वह कैसे होगी एच्छिक पेसियों से और इन से हमें कोई थकान नहीं होगी नहीं थकने वाली पेसिया बोलते हैं इनको कोई नहीं चुट चुटे की उच्छिन जब कराऊंगा मैं बहाँ बताऊंगा चलिए भाई हर्दे पेशिया इनके बात कर ली जाए तीन ही पॉइंट कराऊंगा इसके लिए बहुत ज्याद नंबर दो ने थकने वाली पेशिया ने थकने वाली पेशिया ने थकने वाली पेशिया नंबर इसी को आएगा जन्म से मृत्यु तक निरंतर कारे करने वाली पेशिया कौन सी रदे की एक बार भी काम रोग देना अपना चल निकल लो जैसे जन्म स्टार्ट होगा जन्म क्या में तो भून वस्था की बात करूँगा हट जब गर्ववस्था में होगा मिस्व डर्म में कहानी बता होगे आपको तो वहां से आप बच्चे की दो धरकन स्टार्ट हो रहेगी तब से मालिजे आप तब तक क्या चलेंगे आपकी हर्दे की पेशिया निरंतर काम करेंगे एक दिन का भी रैस्ट आया तो कहानी खराब तो जीवन से मरत्यू तक दरंतर कारे करने वाली कोन से पेशिया होंगी आपकी हो जाएंगी हर्द्र पेशिया नय ठकने वाली पेशिया ठीक है नही है तो हम देखा नय ठकने वाली और अबली करके जन्म से मरत्यूं तक निरणत्र कार्यत करने वाली, सक्रीय रहने वाली पेशिया तो पर्थन कहीं फोम में आएगा कि मनुष्फिय के हर्दे पेिजिएंमें अच्छिक व्ह अनेच्छिक कि ए या फिर मैं ककॉल हो रेख्थित और रेखित यह यहां पर इस såटे हैं का नहीं होगा यह बात हिआं दैन्लम्हें झूर्द कि यह देख्षिक क नाम की पुर्शेंग मिलूज Stadt यहां थे हर्देपेशियों में, तो हर्देपेशियों में रेकित और रेकित दोनों के गुन पाई जाते हैं, दोनों के गुन पाई जाते हैं, तो यह हमारे तेन प्रकार की पेसिया थी, ठीक है भई, अब इसके बाद छोटे जो क्यूशन होगे, उनको बात करते हैं, मैं दो बात करूँगा, एक ठकान की और एक कपकपी की, इसकी बात करूँगा, एक ठकान और एक कपकपी, दोनों का संबन किसे होगा, पेसित अंत्र स होगा, और दोनों क्यूशन कहीं बार आए, और इतना important क्यूशन होगा, कि अगर मालीजे यहां से क्यूशन बनेगा, पेसि उसे, तो मैं कहा रहा हूँ, दोनों बार यह क्यूशन बनते हैं, उठाके देख लेना, आप PYQ कभी करके देखना, पेसित अंत्र से क्यूशन है, जो मैं अब बताऊंगा, दोनों आपको, हर बार, अगर पचास बार क्योशन आए, तो 41 बार कौन से आए, जो मैं बताऊंगा, यह वाले आए, नमबर एक लेखिए, ठकान, मनुश्य में ठकान कारण लिखे आप, साइचेंज करते हैं आप हम, मनुश्य में ठकान, यह ह हमने एक छोटी सी हेडिंग डाल ले आप पर भी, ठीक है नहीं, समझे ना कानी, अब देखिए, मैं इसको रेटवाने कानी, आपको मैं एक इसको समझारे कोशिस करूँगा, आपको, देखिए, जैसे मैं ही कहूँ, अब यह एक भाई साहब थे हमारे, हम एक हाथ बना रहे एगना है, आपको पर ठीक है, अब यह क्या कर रहे है, आपको एक रसाइज कर रहे है, इन्होंने का उठाया, अपने, डंबल इठाया, पर सुरी, चलिए कोई नहीं, अब यह कंद्य, से हाथ रेटेश कर लेते हैं, आप यह बाई साथ जीं कर रहे है, अपनी, समझा काहनी इसका वेट कितना होगा मैं करूँ पांच केजी अरे पांच ले लो इससे भी ठालो जिम पर भाई थोड़ देर के लिए अब इसके साफ से ले लो जिम आज अब यह क्या कर रहा वही वर्क आउट कर रहा तो जब यह गया ना स्टार्टिंग के पांच मिनट में इसका जो यह आजए वर्क आपन अगर्स देखेञा अश्ठाटिंग में थोड़ी पुद़्क फुद गन सी दो-चर इसने तब तक depuis नहीं के अब Twoव हमारी पेसे में दो जयबी किरियाएं होती है एक संकुचन और एक आकुचन ध्यांद सुनना होगा के अब हमारे पेशयों में दो जयवी किरिया ऐगों सी उड़ाएंगए की पुछे लेगा आपसे होने वाले यहाँ पे दो जयवी किरिया है जो कहीं न कहीं आंत्रीक कि कुद्धि पनों के प्रणाम सवरूफ होगे एक कौन सी आकुचन और एक कौन सा संकुचन मैं रटान दीरा हूँ आपको समझा रहो है कानी और तुम्हारे सामने करूँगा प्रतेक्स चाहे तो किसी सब भी पुसप करा लूँगा चारी यहीं और रिडल तुम्हारे सामने होगा भी देखे बाई आकुशन का मतलब क्या होगा है याप और संकुशन का मतलब सिकुडन मतलब उसका सिकुडना और आकुशन का मतलब उसका क्या होगा फैलना इसका मतलब यहां कहूँगा मैं विस्तार इसको क्या कहूँगा विस्तिन का मतलब यहां पे इसको मैं कहूँगा विमोचन विमोचन का मतलब पता है क्या हो उसका विमोचन तो दूसरा भई विमोचन नहीं बोल सकते हैं अच्छा होगा तुम समझ आओगे अब देखिए जो हमारी रेखित प्रकार की विसेश्था होगी क्या प्रकार की विसेश्था होगी जब उन पर हम क्या करते हैं भई पेसिये बल लगाएंगे तो उन में क्या होगा आकुचन होगा मनलब वो फैलती हैं और जिसको हम बोलते हैं कि हमारी बोडी क्या होगी पंप होगी दो मिट के लिए बच्चा खुस है बोडी बन गया तुछी मजा लेकिन पांच मिट के बाद फिर वहीं आ चुगी और फिर जो मोटीवेस ने मिला था तो यह क्या होगा यहां पे एक विशुष्फ परकार का लिकवीड सन्चित हो जाएका समय ठीक है नहीं में यह जिसका नाम क्या होगा यहां पे लेक्टिक कैसिट अब यह लेक्टिक एसीट बन चुपा नहीं आप जिए लेक्टेक ऐस्जिड बन चुआ तो अब मनुष्य को क्या होगी? ठकान महसुस होगी, क्यों होगी? क्योंकि ये गुलकोज का लेवल क्या कर दएगा पोड़ी के अंदर? कम कर देगा और जब कम हो चुका इस Iron Rifat राके लेकटिक एसीड बना कहां इस पिन पेसियो में अब उन पेसियो में क्या हो एगा भाई गुलकोज तो वहा होगा ने अब जब गुलकोज नहीं होगा तो क्या होगा तो काम नहीं होगा अब मनस्तु क्या होगी वहाँ पर थकान मैसूस होगी अब वो क्या करेगा यहाँ पर विश्राम विश्राम कितना करेगा मैं कहूँ जैसा काम ऐसा विश्राम अगर मालेजे उसने काम किया लगा थार चार गंटे तो एक गंटे का विश्राम तो चाहिए होगा अगर काम किया जस मेनट की चाहिए होगा आप उसने किया विरुटी जाएगी बो Lazart नीचे हो जाएगी अब मंद नीचे आएगी हो तो यह आप आपका lactic acid होगा यह किस में convert होगा और जब यह इसमें convert होगा तो फिर से स्रीर में क्या बनेगा ATP के form में cells में क्या आएगी और जब और जाएगी तो समय थकान क्या हो जाएगा आपकी कि इसको बोलते हैं अदेनो ट्राइफासफेट कोशी का कि अंदर स्रीर का जो एनर्जी का जो फॉर्मेट होगा वह किसमें होगा ATP का रूप में और यह ATP कौन ले गाएगा पायरूविक एसिड ले गाएगा और आकुशन के दोरान यह lactic acid में बदल जाएगा यह द्यान दखन होगा देखिए जब अड़ाइबान्स की बात करेगा ना वो बहुत ज्यादा एडवांस में बनेगा जब उसको केवल लेना हो कितना जीपी का नाम सुना आपने क्या हो जीपी का मैध और ग्रेडपे जब बात करेगा 2000 की 800 वाजे तुम में से कुई करने का ही नहीं जब ब लिगा उसके काम का बंदा जिससे मोगरी करा नहीं अब जब उसको देनी होगी तो अब वो थोड़ा लेवल बढ़ाएगा है अब वो कहेगा कि बताइए लैक्टिक एसिड पेस्यों की किस जैवी कीले के प्रणाम सवरूप बनता है आकूचन या संकूचन तो बनगा ना क्य आज बार क्योंकि सैल्डी क्या मिलने वाली ज्यादा मिलने वाली चलो कोई दिकत नी जिसना अंसर दिया वह उसको मिल चुगा अब उसको कितने देनी अड़तालिस सो सचोबवन इस च्वबन सो गडपे गा एक्जाम देना ऐसे बई और कितना उसे एक अच्छी गाड़ी स्री में जब उसको थकान मैसूस होगी तो लैक्टिक एसिड किस रूप में परिवर्तित होता है तो पाइरुविक एसिड में कर्णमर्ट होता है मलब टफ बनाएगा चीरकॉप की बार छीस टुफ सारी है यहां चीज तो मेरे भाई सब कुछ है है अब उसको न जैसा काम लेना ऐसा ही दाम देना और जैसा वह वेतन देगा तुमसे उम्मीद बी कुछ ऐसे रखेगा वाँ, समझे ना बई, जानगारी यह यह, क्यूशन तुम उठागे देख लेना, इतनी बार क्यूशन बने आसे, बहुत बार, पही बार क्यूशन आएगा तुम्हारा, कि मास्पेसियों में, जो लैक्टिक एस्टिड के कारण, ठकान महसूस होती है, पायरुक्वि और फिर क्या होगी इसका, विखंडन होगा, और सेल्स को क्या मिलेगी, उर्जा, जब सरीर क्या करेगा, काम करेगा, यह कहानी है सारी है, तो अब यह तो हमने कॉन सेप्ट समझा, अब हमें इसको थियोरी बेस लिखते हैं, ठीक है भई, मैं इसको बना रहा हूँ, अब इ देख रहा हूँ, लिखिए, कठिन परिश्रम के पस्चाद, जो भीकुल, जिस फोर्म है का क्यूशन, कठिन परिश्रम के पस्चाद, मनुश्य को थकान, मनुश्य को थकान, रेखित पेशियों में, देखिए, ठकान किस से बताई थी मैंने, रेखित पेशियों में, ए रेखित और हर्दे पेशियों तो कानी बनने की नहीं है, पहली कंडिशन तो यह लगा दी, रेखित पेशियों में, क्या लिखो भई, लैक्टिक, नहीं, रेखित पेशियों में आकुचन के प्रिणाम सवरूप आकुचन लिखना होगा आकुचन के प्रिणाम सवरूप लैक्टिक एसिड लैक्टिक एसिड के संचित होने के प्रिणाम सवरूप होती है लैक्टिक एसिड के संचित होने के प्रिणाम सवरूप होती है प्रिणाम सवरूप होती है तुम्हें ये बात घटने को तो कहीं जगा मिल जाएगी कि मनुश्य को ठकान किसे हो रही लेक्टिक एटिक के संचित होने कारण लेकिन क्यों हो रही यह नहीं पता होगा या दखनी होगे आज के बाद लिखिए विश्राम के पस्चाथ मैं इसी के साथ एड़ कर रहा हूं यह जानकारी भी विश्राम के पस्चाथ आकुंचन संकुचन में परिवर्तित हो जाता है जिसके प्रिणाम सवरूब जिसके प्रिणाम सवरूब लेक्टिक एसिड यह लिख दिया हमने यहां पर लेक्टिक एसिड किसमे कनवेट होगा पायरूबिक एसिड में ठीक समझगे कहानी भी यह विश्राम के प्रिणाम लेक्टिक एसिड किसमे कनवेट होगा पायरूबिक एसिड में और फिर से का मिलेगी उर्जा फिर से का मिलेगी उर्जा समझगे भई और यह उर्जा किस फोम में मिलेगी आपको सैल्स के अंदर मिलेगी ATP के फोम में ATP की फुल फोम कहीं बार पूछ लेगा एडिनो ट्राइफास्वेट ATP एडिनो ट्राइफास्वेट देखे एडिनो यह आप क्या बता रहें यहां पर एडिनो ये भी बोलते हैं इसको हम एडिनो सेन ट्राइफासपेट लेकिन सोट में इसको एडिनो ट्राइफासपेट भी बोल सकते हैं भाई हम ठीक है भाई नॉट का लेजे आप उसको चले देखें भाई और छोटी से जानकारी ये कपकपी के बारे हम बात कर लेते हैं भाई किसकी बात करते हैं हम जो सर्दे लेगने के बाद किड़ किड़ करते हो ना तुम वो क्यों हो रहा वो भी संबन यहीं से होगा तो चले भाई लेखें मनुष्य में कपकपाहट मनुष्य में कपकपाहट इसको बोलते हैं किड़ किड़ाना किड़ किड़ाना तुम अपने जैसे वियाद रखो एक ही काम होगा देखें बहुत छोटी सी जानकारी देगा वो एक ही बात कर लेगा आपसे कि बताईए जो मनुष्य को जब सर्दी लगने से उसका सिरी क्या करेगा किड़ किड़ा हट करेगा या कमपन करेगा तो वो क्या क्रिया होगी भाई मां हम बताओ सबके साथ होते हैं गटना तो भई बताओ तो देखें भई यहां क्ये समझे अच्छा मैंने बात नोट कि भई मेरा हाज जोना ओपर क्यों जाए चलता हो मैं कोशित अगर यहां के बजाए लिखने की यहां नहीं करता ऊपर की और चलता बतानी कि वहां आथ मैं सही करूंगा सभी नहीं दिकत अब सही तो करनी होगी मनुष्य में कि कंप कपाहट अब ही पतानी गए नहीं गए उस नीचे की और चलिए भाई अब देखिए जैसे माली जे आपको सर्दी लेगी हुई है तो सर्दी लेगी हुई है और ठंड में आपके किया होगा अनेचिक संकुचन देख़ो किड़ कराहत के समय आपकी जो रोम होगी हो खड़ी हो जाएगी तो लिखिए मनुष्य में कप का पाहट रेखित पेशियों में रेखित पेशियों में अनेचिक संकुचन मनुष्य में कप कपाहट रेखित पेशियों में अनेचिक संकुचन के प्रिणाम सबरूप होती है जिस से सरीर के तापमान में व्रधी होगी है आने सरीर के तापमान में व्रधी होती है जिस से सरीर के तापमान में क्या होगी व्रधी लिख लो तुम सर जान करिया देखे पूरी यहीं सबो जिस से देखिए हम यहां पर बात किसी करें थे भाई बहुत छोटी से जानका ही दाएगी थी अभी न हम किसकी बात करें यहां पर कपका पाहट की कपका पाहट अभी कपका पाहट है क्या तो मनुष्ये में कपका पाहट रेखित पेशियों में रेखित पेशियों में अनेचिक क्यासा होगा भई अनेचिक संकुचन के कारण होती है रेखिये कपका पाहट में सरीर के तापमान में क्या होगी भाई सरीर के तापमान में क्या होगी भाई सरीर के तापमान परसन आएगा मनुष्य के सरीर के सबसे मजबूत पेसी मनुष्य के सरीर की मनुष्य के पेसी ठीक है नहीं लेखिये एक क्यूष्य कहीं बार आया कहीं बार नहीं यह पिछले साल आया उठागे देखना MTS 27 मौंबर बाला क्या क्योष्य की क्या मुस्कुराते हैं तो हमारे चेहरे के कितने पेस्य का हो तो कुछ कहाना नहीं है बारा पेशिया कितनी बारा पेशिया डालरेट क्योशन आएगा मुस्कूरा tö मुश्कूराते को का मैं कि इस हो चेहरे की ही कि तुश्से कारे करती हैं बारा पेशिया सक्रिये होती है ठीक तो जब आप किसी को स्माइलिंग दोगे न तो समझ देना बारा पेसिया काम करते उस समय ठीक है नहीं मैं मुस्कुराहट के बाद कही खिल खिलाहट में हसे नहीं करने कितना बड़ा मुझ खार दिया असके टाइम फिर तो करेंगे 24-25 काम थल किसी स्माइलिंग जैसे ऐसे कितनी 24 मंद मंद मुस्काहरत होगे उसमें कितनी 12 और जब बड़े वाली करोगे आप तो वहां तो ज्यादा करेंगे काम तो ठीक है भाई पेसित अंत्र में आपको स्यादा कुछ नहीं करना और मैं कहा रहा हूँ कि अगर आपने यतना आपको जानकारी दी गए नहीं यह पढ़ लिया ना सही तरीकिसा तो मैं कहा रहा हूँ यहां से आने वाला क्योश्टन आपका आपके मैं कहार ओर के इंशे बारने जानेगा बरस तो आपको पढ़ना हो गए AND I am रहाँ अब मैंने आप को बार आपनों आपकर आया यहां जाने के बाद राजिश्टर कहीं और आप कहीं तो ऐसा थो कुछनी होने का इसको यहां जाने के बाद तीन बार पढ़ना दो बार तो क्लास देखनी है और यह बार क्या ना आपको नोट्स बनाना अच्छा था समझे ना और फिर मैं देखता हूं कि क्यों नहीं आपके याद होती है अब मैंने कहा था इस वीग आपका एक सरप्राइज टैस्ट होगा ठीक है नहीं वह आज हो जाए कल हो जाए नहीं आज तो हो नहीं सकता अब दो दिन बचे आप चलिए देखे भई आज के जो हमारी क्लास होगी वह किसकी होगी से अनस बोले तो सेंटर नर्वर सिस्टम यानिकि केंड्रिय तंत्री का तंत्र अब आज की जो ह अगर मैं बात करूँ हमें क्या करना होगा हमारी तंत्री का तंत्र होगा इसकी क्या वोकिंग प्रोसीस होगा क्या कंट्रोलिंग पावर होगी क्या कैसे होगा वो सब चीज़ाद हमें एक एक करके देखना होगा इस टोपिक के अंदर जिसका नाम क्या होगा सी एनस यानिक केंपर तंत्री का तंत्र समझेटा आप यह तो एक है करकर पहले तंत्र को समझना होगा और उसके बाद elaborative का तंत्र को समझना होगा एक सब्सक्राइद कि आगे बढ़ते हम रहना में तो हम पढ़ते हैं कि आप पर आज अपना टोबिक केंद्री यह तंत्री का तंतर इसकी बात करते हूं जाहने है अब इश्में नादोचीरी होंगी एक हमारी क्या उजा additional Tech एक बार पढाएं आपको comment केंदी है चंट्री का तंत्र पहले मैं आपको इन ही कि सबसे पहले मैं बात ंधा है तंत्री का तंत्र क्या है तो ये क्या होता है एक neuron कोशिकाओ का जाल आप से direct करेगा जो exam की भासा होगी वो पढ़नी होगी है हमें यह बहुत सा definition होगी सोचने समझने की समता messages को निर्देशों को समझने की समता यह सारे शीजर अलग-अलग definition होगी लेकिन definition क्या देनी होगी जो एक्जाम की दरस्टी से सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट होगी और जो वहाँ बार-बार पूछी जाएगी तो बात करने होगी तंत्री का तंत्र क्या है नियूरॉन कोशिकाओ का जाल जिससे मनुश्य में सोचने समझने सूंगने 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 ठीक है नहीं आधिकी समता होती है तो फिर हम एक बात करते हैं वही तंत्री का तंत्र क्या होगा हमारा नियूरॉन को सीका होगा एक जाल होगा जिससे मनुश्य में सोचने समझने सूंगने सूंगने आधिकी क्या होगी समता होगी क्रियर अब बात करते हैं यहां पर हम अब एक परसन पूछ लेगा हाला कि चुझे बहुत सारी बतानी होगी एक एक करके डालेट कहेगा तंत्री का कोशी का कि एक काई क्यालाती है इसको बोलते हैं नियोर। क्या बोलते हैं इसको हुम ns central nervous system जो कैं होगा अब central nervous system यह क्या होगा तो यहां पर मैं अगर बात करूँ एक तो हमारा जो ns कि स्टोरव सोड़ी ns कि सी एन चैंट जो कि यह क्या होगा हमारी जो तंत्री का तंत्र होगी तंत्री का तंत्र प्लस प्लस मनुश्य के संपौन तरेर को नियंत्रित करने वाली तार्किक संता क्या थे तंत्रि का तंत्रि क्यालाती है क्यां तरेर क्याथ तंत्रि क्यालाती है अब हमने केबल एक चोटा सा दिफ्रेंस देखने की कोशिस की वह कौन सी की तंत्रि का तंत्रि क्या होगा और केंद्रि का तंत्र किया होगा , दोनों पे e difference किया होगा यहां पे , अब यह जो केबल सोचने समझता है कि ? और यहां पे जो CNCively आपको इस पूरे पॉरे पाथ को control करने और प्लस हमारी जे टोटल्स क्या होगा ? शरीर होगा उसको कंट्रोल करने की जो समता होगी किसे होगी सियनस से होगी केंद्रे तंत्री का तंत्र से होगी समझें ना लिखिए अब केंद्रे तंत्री का तंत्र के दो भाग होते हैं कि नोट के जाब इसको कि आप आगे बढ़ूं कि नोट के जाब इसको झाल झाल चलिए आईए अब हम बात करते हैं आप है लिखे तंत्री का तंत्र को तंत्री का तंत्र को दो भागों में बाटा गया है अगर मैं बात करूँ उसको दो भागों में बात लिया है यहां पे अगर मैं बात करूँ मस्तिस्ख कि गलत हो चुका मस्तिस्क कि एक मस्तिस्क हो चुका हमारा और दूसरा मैरू रज्जु कुछ बच्चों के साथ अभी कन्फिजन होने वाला कि सर्मैरू रज्जु कहीं मैरू दंड तो नहीं है मैरू दंड अलग होगा और मेरू रज्जु अलग होगा ठीक है नहीं है कि अलद चेंज़ करते हैं यहां पर थोड़ अशा सही नहीं आरा ऐख मस्तिस्क пользователь को एれ सबसां कि क्या पमें मस्तिस्क पढ़ना होगा मस्तिस्क और उसके बाद पढविए अठीक होगा इसको हम बोलते हैं बुछ है पर एक अर इसको बोलते हैं फॉल अ इस पर नहीं सबसे पहले मस्तिस्क को पढ़ते हैं यहां पर मस्तिस्क हालाएं कि वर्त निकलात हो सकती है तो तुम्हें कोई टैंसर ने रहा और ना लेनी यहां पर लिख लेजिए ब्रेन आपको मतलब इससे होगा भी वर्त निपर नहीं जाना तो अगर मैं बात करो यह मस्तिस्क इसके इस्टेक्स को समयजते हैं आप ठीक है नहीं अब देखिए तो टाइगर थड़ा साना अभी सुनो सब कुछ इकलत बोल ले हो उसके बाद देखिए जो मस्तिस्क होगा मुणूश्य के मस्तिस के बारे में बढ़ते हैं लिखिए यह मुख्य अक्स पर इस्थित होता है अगर और क्यूशन आएगा कि मस्तिस्क होगा किस कंकाल का इस्तित होगा अक्स कंकाल या उपांग कंकाल तो यह द्याएज हो गात्ते हैं मस्तिक आख्स कंकाल पर इस्तित पर स्थित है एक बात तो यह याद रखनी होगी लिखे मनुष्य के मस्तिस के का भार मनुष्य के मस्तिस के का भार और सतन कितना 1450 ग्राम पुर्सों में और महिलाओं में 50 ग्राम कम महिलाओं में लगभक 1400 ग्राम ठीक है भई यह आपको याद रखना होगा मस्तिस का भार कितना होगा तो ध्यानी सुनना होगा आपको भई कहीं बार आपको यह डेटा कुछ बुक में अलग में मिलेगा मैं क्या रहा हूँ शीर को यह डेटा कहीं को पर आपको थोड़ा अलग मिलेगा ठीक है नहीं आप बेसे के लिए कहीं बार जो बुक में देखने को मिलता हूँ कितना मिलता है यह 14 मिलेगा ठीक है नहीं हाँ इसको और यह यहां मिल जाए कितना टेला सो पचास ग्राम महिलाओं में और सतना पचास ग्राम की क्या होगी कमी होगी क्योंकि और यहां जो मस्तिस्क का वेट बढ़ने का मतलब होगा वह इतना ही क्या होगा मंद होगा और जितना हलका होगा इतना ही क्या होगा वो तेज होगा या वेट बढ़ना का मतलब लाप्रोफिट में जाना लोस में जाना ब्रेन का वेट अगर बढ़ा तो समझे आप ज्यादा खुश होने की संभावना निकरने वह ज्यादा खुश होना वहापे वह एक हाने की और लेकर आएगा और वेट घटना एक आपको अच्छे संकेत की और लेकर आएगा लिखिए बई मनुश्य का मस्तिस्क यहां बात करता हूं मैं मनुश्य का मस्तिस्क आठ अस्थियों के एक खोल से घिरा होता है आठ अस्थियों कि एक खोल खोल को बोल सकता हूँ है आवरण से घिरा होता है जिसे क्रेनियम कहते हैं गोलते हैं कि क्रेनियम और डार्ट किउशन आएगा आपका साइंटाल सिस्टम से क्रेनियम क्या है तो हमें यहां दखना हुआ क्रेनियम आठ अस्थियों का एक खोल होगा जिसके अंदर हमारा ब्रेन क्या होगा कि पिठ होगा यानि कि उसके अंदर इस्थिर होगा जैसे मैं यह कहूं कि शारों और यहां पर हमारे ब्रेइन के 8 अस्तियां होंगे और 8 अस्तियों के एक क्या बनी एक है एक खूल बनाए और उस खूल को हमने नाम किया दिया वहाँ पर क्रेनियम समझे कानी तो डायर क्योशन आएगा अभी मैंने केवल आपको दो ही बात बताई एक्जाम वाली यह कहां होगा अक्सकंकाल पर होगा इसका वेट कितना होगा 14350 ग्राम होगा और यह जो होगा यह कहां होगा यह आठ एस्थी होगा जो एक खोल होगा क् समझे यहां तक आगे चले देखें अब बात करते हैं यहां पर मैं बात करूँ यह जो मनुश्य का मस्तिष होगा को बदाने कोशिस करूँगा मैं अब जैसे मस्तिष के गर मैं बात करूँ इसकी बनावाठी कुछ इस प्रकार से होगी कोई ज्यादा तुम्हें समय लोजिक ने लगा ना जैसे अख्रोट के गिरी होगी ना अपके अख्रोट के अंदर का जो पॉर्षन होगा इस तरह कुछ हमारा क्या होगा है ब्रेन कि जो मस्तिष्क होगा मस्तिषक के चारो और शंटार बाहर की जो यहाँग ओक एक खोला और ए नाम क्या कर रहा हूं यहां पर वन टो थे और वाइव चिक्स सेवन एट तो यहां पर नम दियन हमने यह आट बोंस होगे जो मैंने आखम को बता ना कपाल जो मैंने कंकालतंत्र पढ़ाया तो आट बोंस बताए थे वहां पर टैंपॉरल पराटाइल फ्रंटाल इस टाइप से कुछ कह यहां पर यहां पर इसके अंदर घिरावा होगा है यह हमारा क्या भाई मस्तिस्क कि जिसका वेट मैंने कितना बताया आपको 1400 ग्राम यह कहां पर था अक्सकंकाल पर और किसे घिरावाई आट अस्तियों के एक खौल क्रेंईयम क्रेंउर में अग्ष्टियूर कोश्च Candagat अब यह तो कहानी यह हो छुग हमारी आपि देखिए अब यह तो चार और का कवरिंग बताइए मैंने अब यह पोर्शन जो यहां पर उपर ऊगा अभी यह यहां लेहरो में चलूं तो यहाँ पर भी इस प्रकार से जैसे मैं आपर उपर से ब्रेन की और चलू जिससे यहाँ से आउंदर की और ब्रेन की और चलूं तो मुझे तीन लेयर दिखा देंगी इस पॉर्चा चिक लिखाई सो स्बहूं जब मैं अगर बात करूं यहां पर जो हमारा ब्रेन होगा मैं ब्रेन के अंदर घुषने कुछिस करूंगा यहां पर इंदर इस पोर्शन पर तो मुझे को तीन लेयर तोड़नी होंगी कितने तीन लेयर ऐसे ऊपर से आने पर नीचे की वह और पहले जो लेयर होगी उसको हम क्या बोलते हैं इसको हम दिवरा मैटर तो अब यहां पर इक पौइंट में डलवा रहा हूं यहां पर लेखे है का मस्तिस्क लेजह है को मनुश्य का मस्तिस्क तीन आव रणों से घिरा होता है ऐसे न आप पड़कर करके हम इसको ओर थोड़ा हाट एजी लैंग्वेज देंगे भई एक यह मैं इसको ओर फोड़ा हाट एजी करने को घीरा होता है या के अंदर होता है एक ही बात होगी यहां पर भाई ठोड़ा एजी कर लेते हैं देखे मनुष्य का जो मस्तिस कोगा आट रस्तियों को लोगा क्रेनियम वो चीज़े अलग होगी यहां पर अब ब्रेन यह तो मैंने चावयों का पॉर्सन बताया अभी जो मैं उपर से अंठ करोंगा यहां पर चलो ऐसे समझतें यहां पर को इंसान टकला वहाँ है वह भाई तो मिद्क के लिए अबनें उस टो से चोट मारने वाले उसको दिले तोड़नी होंगे हिंक कितनी मिंटले भूरक बोलते हैं बहुते हैं अवरॊन् यह तीन आवरॉन सेने विशह ठाल को यह समझते हैं चैण सरकेम संस्क्राइब कने तोड़ते हैं और YouTube न्योंर் भी लिखे नहमत मैं समझाओंगा ठीक है भाई अब देखे भाई यहां पर अब मैं आपको इधर बना रहा हूँ भाई लिखे मनुश्य के मस्तिस्क के तीन बहाई यह आवरण नमबर एक पर आएगा आपका भाई जैसे मैं यह कहूँ यहां पर यह क्या होगा मस्तिस्क होगा तो इस मस्तिस्क के आने से पहले यहां पर तीन लेयर होंगी कितनी लेयर होंगी तीन लेयर सबसे बाहिए यहर को हम बोलते हैं आपर दिवरा मेंटर सबसे बाहिये होगी है नाम क्या हो जाएगा डूराबैटर आगे साइगें कौन सी होगी है हमारी एरे क्राइड एरे क्राइड इसको बोलते हैं यहाँ पर हम मध्य एरे क्राइड और हमारी थर्ड रहेगे यहाँ पर पायोमेटर जिसको हम तीनों को आपस में लागे एक नाम देंगे मैनिंग जेंस मैनिंग जेंस जी डेलेक कहेगा मनुष्य के मस्तिष के जो तीनों बहाई यह आवर होंगे इनको स्विक तुरुप से क्या कहा जाता है मैनिंग जेंस को बोलते हैं उसको आप क्या बोलते हैं आप मैनिंग जेंस अभी मैं दो मिटका ठारा हो लोंगा और एक एक पॉइंट फिर सब्सक्राइब करूंगा आपके सामने अभी थोड़ा टफ पोर्सन होगा इसको मैं एक बार फिर से आपके सामने डिसक्स करता हूं देखें भाई जिसको हम बोलते हैं अग्स कंकाल पर अवर्स्तित होगा यह वेट कितना होगा 1400 यह सब्सक्राइब कर चुके अब इसके बाद अगर मैं बात करूं मनुश्य के मस्तिस होगा वह तीन भाई आवर्णों से कवर गिरावा होगा जिसको हम बोलते हैं मैनिंजेंस और मैनिंजेंस के अंदर तीन लेयर होंगी कौन-कौन सी दे ला-मेटर अरे-क राइट और पाइवा-मेटर मैने जेंस की सबसे भाई है जिवा-मेटर मद्धे में क्या होगा अरे-क राइट और सबसे अंдर का सबसे आंत्रिक यह जो यहां पर अंदर वारा ही इसको क्या बोलते हैं यहां पर मैटर परसे ना आएगा कि मैनें जैन्स क्या है तो मैनें जैन्स हमारे मस्तिष का भाहिय आवरन जिसकी तीन प्रते होंगी पहली डिवरामेटर साइगेंड कौन सी होगी एरेकराइट और फिर कौन सी होगी पाइवामेटर पत्थन आएगा कि मैने इन जैन्स की कौन सी एक बाहिये प्रत मनुष्य के मस्तिस्क को बाहिये आगहार से सुरक्सा देती है डिवरामेटर क्या करेगा भई जो मैने इन जैन्स की सबसे बाहरी जो लेयर होगी इसको हम क्या बोलते है आपे डिवरामेटर ये क्या करेगी मस्तिस्क को बाहिये आगहाथ से सुरक्सा बाहिये आगहाथ से क्या देगी ये सुरक्सा देगी परसन आएगा कि बताईए मैनेंजेंस की कौन सी लेयर या कौन सा आवरन मनुश्य के मस्तिस्क में ओक्सिजन वे भोज्य पदार्तों का वे भोज्य पदार्तों का समवहन करती है ये कौन सी उढ़ाएगे आपकी ये उढ़ाएगे आपको पायो मैटर दोनों क्यूस्टण बहुत बार आये होएं कि मनुश्य के मस्तिस्क गोबाई है आघा से सुर्ख़ा देने के लिए कौन सी लेयर होगी और भोज्य पदार्तों के समवहन के लिए कौन सी प्रत होगी पायो मैटर और मद्धे में क्या हो रहेगा एरेक्राइड जिसमें क्या होंगी एरेक्राइड के अंदर क्या मिलेगी आपको मस्तिस्क रक्त वाहिनिया क्या मिलेगी मस्तिस्क रक्त वाहिनिया यानि कि जो रुधिर वाहिनिया होंगी मस्तिस्क में कहा होंगी वो इसके अंदर हो जाएंगे आपकी रुधिल वाहिनिया ठीक है बही तो ये थोड़ा सा एक टब पोर्सन होगा आपको इसको एक बार ने तीन बार देखना होगा धीरे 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 आप इसको समझ जाओगे मैं कोई थोड़ी अकल पोर्सन ने करा रहा हूँ कीवर्ड बिल्कु पॉइंट तो पॉइंट काम करा रहा हूँ समझे ना आप और ऐसे ही परदा होगा हमें क्येवल उन वर्ड्स के ओपर ध्यान देना होगा जो एक्जाम में बार बार पुछे जा रहे और मैंने वही कीवर्ड उठाए विल्कु एकदम पॉइंट तो पॉइंट काम करा रहा हूँ कोई इदर उदर की गुमाने फ्राने की कोई बात ही नहीं की गई यहाँ पर चले भई अब हम बात करते हैं आगे की ओर लेकिए मनुष्य के मस्तिस्क को तीन भागों में बाता गया है अब हर जगा तीन तीन आरा आना भई पहले आगा क्रेनियम उसमें आठ आवरन कितने आए तीन अब हमारे ब्रेन के पाठ भी कितने तीन लेकिए मनुष्य के मस्तिस्को तीन भागों में बाता गया है अब हमारा जो ख्याम दाएगा यह मस्तिस्क होगा इसको हमने कितने भागों में बाट ले आप बाई तेन भागों में अब वो तीन भाग कौन कौन से होगे हमारे उनको देख लेंगे भाई अब आपका लगभग आधा ब्रेन यही से कमर होगा बहुत सारे आने वाले क्योशन यहीं से आज़ाएंगे आपके अगर आपने ब्रेन का यह चार्ट अच्छे समझ लेना एक बार तो मैं कहा रहा हूं कि आपका लगभग तंत्री का तंत्र वाला पचास पसंट जो टोपिक मुन में मंश्रिकों मस्तिस्क होगा इसके तीन पार्ट होंगे इसको हम बोलते हैं आप पर अग्रम पॉर्स ब्रेन इस यहां पर रहेगा हमारा मध्य मस्तिस्क और यहां पर रहेगा महारा पसच मस्तिस्क इसको बोलते हैं यहां पर हिड़ बरेन हिड़ बरेन ठीक है भई यह चोटे पॉइंट आपको आप दखने हो गें गया हमारा अगर्मस्तिंस्क मद्ध्य मस्तिस्क और एक हमारा कॉन सा ओ चुका एक कॉन सा हमारा हो यहां पर भई हाँ पसे मस्तिक होगा ये फिर दो बाळता हो गा कि कि एक उड़ाएगा हमारा सेरी बर्म ठीक है नहीं और एक हमारा हो जाएगा बहुत ज्यान से पढ़ना होगा एक एक चीज़े को डाय एन सिफे नॉल डाय एन सिफे नॉल ठीक है नहीं एक पार्ट हमारा ही हो जाएगा अब मैं कर बात करूँ है डाय एन सिफे नॉल हमारा फिर दो भागों में बटा होगा थालेमस और हाइपो थालेमस समझे ना कहानी अभी ये चार्ट समझे फिर बनाने का टाइम दोगा आपको चलते हैं मध्यमस्तिस्क इसके हमारे दो पार्ट होंगे नंबर एक कार पोरा कारटी जैमिना कार पोरा कारटी जैमिना यहां पे तोटे टॉफिस्ट ओंगे तोटे तोटे करना पड़ेगा आप में अगर फाइनल को टोप तोटे पहुशना आपको तो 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 श्रकल करना होगा भाई कार पोरा कारटी जैमिना अब देखे यहां पे सैरी बम यहां हम पे दोपार्ट होगे इसके भी तो पार्ट होगे इसको तोटल नीचे ले के आ पहूंगे आप में कारो के कि इसके कितने पार्ट होंगे हमारे पास दो नमबर एक अधिक मोडियूला अबला अधिक गेंटा अधिक यह हो चुका तैरी बं तैरी बेलम ठीक है नहीं और एक हमारा हो जाएगा कौन सा कि यह सोरी यह सैरी बर्ल होगा अधिक और यह क्या होगा बर्म यह बर्म यह बर्ल और यह आपकी बार क्या होगा सैरी बेलम और मैं यह कह रहा हूँ आपको कि अगर आपने इसको अच्छे सी समझ जाया मेरे भाई तो तंत्री का तंत्र आपका यहीं से कवर हो चुका बहुत सारे आने वाले क्यूक्षन जो होंगे आपके इसी चार्ट बेस होंगे जो मैंने आपको सामने अभी एक चार्ट बनाया है तो बहुत सारे क्यूक्षन कहां से होंगे इसी चार्ट बेस होंगे आपके अब इसको ना एक बार अच्छे समझते भी रम जिसको मस्तिस्क के भागो को कि चले भाई थोड़ाना थोड़ा फास्ट ले काम करो टोपी काफी लंबा होगा इतना स्लो मस्तिस्क तो नहीं हो पाने का कवर देखें भाई हमने अभी बात कि यहां पर हमारे मस्तिस्क कितने भाग होंगे तेन वन टो ट्री सबसे अगले वाले भाग को हम क्या बोलते हैं आपर अगर मस्तिस्क यह टोटल ब्रेन का कितना उड़ाएगा स्वरी मैं अगर बात करूँ इसके दो पाट होंगे हमारे सैरी बरम और डायन से फनोल सैरी बरम हमारा अकेला टोटल मस्तिसक का कितना बटा दो बटा बटा तीन भाग और इसी को हम बोलते हैं आपर क्या भी प्रमस्तिस्क इसी को क्या बोलते हैं आपर हम प्रमस्तिस्क यह कई बार क्योशन आया प्रमस्तिस्क मनुष्ट जो हमारा तंत्री का तंत्र होगा सबसे बढ़ा हिस्सा कौन सा रहेगा सैरी ब्रहम और सैरी ब्रहम क कोई हम क्या बोलते हैं प्रैमस्तिस्क और इक टो बुर्परjन का बयाता नॉगा धफाज two बटा तीन इसका कोणों सब्सकार li और इसके हमारे कितने चार पांट के और में यहीं पर बता रहा हूं कितने पांट होंने यह चार c नमबर एक पर आक्सी पेटल पॉली आक्सी पेटल पॉली चलिए भाई देखिए अब यहां समझे आप आक्सी पेटल पॉली इसको आगे चलते हैं इसको नोट किए आप मैं थोड़ा हाँ आभी आई पर समझा रहा हूं स्लाइड लोगा भी टैंसल मतलो अब इसको एक बार यहां समझे आप अगर मस्तिष के गर में बात करूँ यह हमारा दो बागों बटा होगा इसको बोलते हैं प्रामस्तिष्क और एक पार्ट होगा हमारा दा यह होगी ब्रेंट की एक थालमस और एक यहां से आप तो हमें बात करते हैं पर पर सच मस्तिस्क यहाँ पर हमारा कौन सा आएगा इसको बोलते हीड ब्रेन यह दो बात इसके मारे लोगा मोडिवागेंटा और एक कौन सा सेरी बैलम तो हमें कहीं बार एक क्युश्टन इस प्रकार से आएगा जैसे मैं एक परसन देव रहा हूँ, आपको भी यहाँ पर स्लाइड शेंज करता हूँ मस्तिस्क ब्रेन के तीन अंगों को सही करम में व्यवस्थित किजिए अब यह कूयोशन वह बचा कर पायगा जिसको मस्तिस्क टीनों भाग पतायोंगा काह भागा हमारा अगर मस्तिस्क प्र मद्धए और फिर कौनसा पसच तो अगर मस्तिस्क में क्या हैगा सैरी बर्म क्या है यहां सैरी detectiondi बंप अर्य निया है यहां गया स्याहरी डिस पेलिके ने हें और प्ल्भर फिर एलंज हिरों आपको याद्र रखने में प Früh्ल प कौन सा है और सब्सक्री करना प्रतेबाल होगा यह सबसे प्रते हैं कि एक्स्ट्री यह आपके लिए सबसे पहले हम क्या परते हैं पर भाईए हम अपने वारा अग्रमस्तिस्क परते हैं रहा हम तैयरिबरम क्या पढ़ते हैं यहां पर हम सैरिब बर्म पिछला चार्ट जो हमने किया वहां से पहला पोर्षन उठाया है क्या बोलते हैं इसको सैरिब बर्म लिखे यह कुल मस्तिस्क का 2 बटा 3 भाग क्याला पोइंट हमें क्या याद रखना होगा टोटल ब्रेन का 2 बटा 3 भाग हो गएं फिर उसके बाद हम इसको बोलते हैं यहां पर प्रामस्तिस्क इसी का दूसरा नाम क्या रहेगा है यहां पर प्रामस्तिस्क इसी के कारे लिखें सोचने समझने याद रखने सूंगने ठीक है नहीं निर्देशों को समझने यहादा कि समझने वाली यह कंडिसन आ चूगी एक बार फिलिक रहा हूँ समझने आदी की समता आदी की जो समता होगी वो किसे उरहेगी हमारे सैरी ब्रह्म से सैरी ब्रह्म के कितने पार्ट होंगे चार पार्ट होंगे हमारा कितने पात्ल स्यार ब्रह्म हमारा कितने बने बटा होगा है यह चार स्यारी ब्रह्म या फिर मार को मैं पर नाम्पर पर हमारा झाल पॉली औक प्सक्राध पॉली एक हमारा फ्रेंटल पॉली पॉरंटल पॉली यह चार पार्ट होंगे इसके अब देखें यहां पे हम बात करते हैं अक्सीपिटल पॉली का कारे क्या होगा दर्शी समवेधनाई लेना देखने के पस्चात हमारे अंदर शमवेधनाई चलती है आप क्या सीद देख रहे हो खाय आपको आथना मिलने वाली समवेधनाई ओंगी हमारे संतनर नर्वर सिस्टम को भेज़ने वाली जो पॉली होगी हों इंदर खाय कि कोछे चार फॉली औक प्रोतरश्च्य सम्ता कहाँ से होगी हमारी।... झालometer. जल्दी किजिए । जल्दी किजिये नोट भाई चलिए भाई अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर देखें यहाँ पर जो हमारा टैंपरल पुली होगा इसका काम क्या होगा पैला टैल का क्या होगा और फ्रेंडल का क्या होगा भाई नोट क्या है अभी आपने अभी कितना समय दो रहे हैं बताओ आपको तो टैंपरल में क्या होगा है हमारी श्रमन श्रमता स्रमन या सुनने की समता टाला टाइल एच्छिक पेशियो के संकुचन को नियंतित करने की समता और फ्रंटल पोली क्या हो जाएगा हमारा श्रम्वेदना श्रमता जैसे दाब इसपर्स आदे की समता तो ये सारी एक्टिविटी कौन कंट्रोल करेगा कंट्रोल निकरेगा इन से केवल ऐसास आपको उनकी फिलिंग आएगे किसके माद्रम से सेरीब्रम सेरीब्रम की जो चार पॉली होंगे अक्सेपर्टल टैंपोरल और पैलाटाईल और फ्रंटल इनके अलग-अलग कारिय होंगे और ये अलग-अलग चीजे जोंगे आपको आपको चार पकार के फिलिंग देगी द्रस्य सुनना संकुचन और संवेदना ठीक है मेरे भई तो तंत्रीका तो आज के लिए इतना ही रखूंगा आपके लिए ठीक है भई कल की जो हमारी क्लास होगी वो किससे स्टार्ट होगी मध्यमस्तिक्स से स्टार्ट होगी नो सोरी मध्यमस्तिक्स निकल को मैं आपको पढ़ाऊंगा भी यहाँ पे थालेमिस और हाइपो थालेमिस ठीक है नहीं थोड़ा पढ़के आना आपको भी ठीक है चलिए बच्चो देखे भाई आज की जो हमारी क्लास होगी वो बाइलोजी का हमारा रेक्चन नमबर 13 होगा आज का हमारा और यहां पर जो हमारा टोपिक देखने वाले वह कौन सा देखने वाले अपना पाचन तंत्र का इससे पहले मैंने बाइलोजी का लगभग आपको 50% तो पूरसन था वो अपने तो आपको कम्लेट करा दिया और आज का हमारा टोपिक होगा वह कौन सा रहे गए भाई पाचन तंत्र ठीक है भाई अब इस टोपिक में सबसे पहले क्या करना होगा पाचन किर्या के बारे में बेसिक बात जाननी होगी अब यहां मैंने तंत्र की बात किया यहां पर अब आपको पता होगा तंत्र क्या हो तंत्र कब बनेगा जैसे आपने सुनाओ के बार नदी तंत्र, तंत्री का तंत्र, परिसंचन तंत्र, कंकाल तंत्र, तो इसी प्रकार से एक तंत्र ओर होगा, इसको हम क्या बोलते हैं यहाँ पे, पाचन तंत्र, अब सबसे पहले यहाँ पे तंत्र ना पढ़ गए, इसमें देखें, पाचन तं किसमें क्या रएगी आप आपकी पाचन कि तो बेसिकेलिए तो यहां पर में बात करता हूं पाचन की अब आप बताइं जेते पहले पाचन यह क्या होता भार कि और चले दिहान से देखिए जो हमारा भोजन होगा ना क्या होगा भोजन में एविले पदार्थों को भोजन में एविले यहने कि जो नय मिलने वाले होंगे मेरा भाई उनको क्या बोलते हैं एविले भोजन में एविले पदार्थों को भौतिक वे रशाइनिक अभी किरिया के दुवारा अभी किरिया के दुवारा विले पदार्थों में अब में वहांपे हमने क्या लिया एविले और हमने अब कि आपके वाले यहने कि ऐसे कर आई एक फिजिकल और एक केमिकल और जैसे इस बोजन के साथ पहले कौन सी भोतिक और फिर कौन सी chemical reaction होई तो यह जो ए विले पदार्थ है किसमें कर्णवर्ट हो चुका भी है विले पदार्थ में बदनने की किरिया पाचन कहलाता है तो हमें फिर समझना होगा पाचन क्या है भोजन में ए विले पदार्थों को भोतिक और राजसाइनिक अभी किरा के द्वारा विले पदार्थों में परिवर्तित करने की परकिरिया पाचन कहलाती है बड़ी बेसिक सी बात होगी आफे ज्यादह ग्याराई में जाना येवल दो ही चीज़ सहां देखनी के भोजन होगा में दो परकार के पतार्थ होगा विले और ब्युत तो यहां पर काम क्या हो रहा जो आवि इवे प पोशक पतार्थ होंगे उनको कुछ chemical और कुछ जो physical reaction होगी उनके द्वारा कहां लेके आना वे विले पदार तो में लेके आना और यह जो प्रिक्रिया होगी इस प्रिक्रिया को हम क्या बोलते हैं आप पाचन बोलते हैं आप समझे काने आप अभी हम बात करते हैं यहां पर लिखिए मनुष्य में पाचन किरिया मनुष्य में पाचन किरिया आहार नाल से प्रारंब होती है आहार नाल से प्रारंब होती है most important सबसे पहले पूछ लेगा कि मनुष्य में जो पाचन की किरिया होगी वो सबसे पहले कहां से प्रारंब होगी तो हमें का याद दखना होगा यहां पे आहार नाल से अब आहार नाल के बहुत सारे पार्ट होगे ठीक है नहीं तो यहां एक मात समझनी होगी लिखिए आहार नाल मुख गुहां से प्रारंब होती है यहां एक बात समझनी होगी जो आहार नाल होगी यह कहां से कहां तक होगी तो आहार नाल मुख गुहां से क्या होगी आपकी भाईये यह प्रारंब हो जाएगी और इसका जो लास्ट फैला होगा हो कहां तक होगा मल दुवार तक कहां तक भई मल दुवार तक फैली होती है तो ये तो एक definition point था है आप़े किसके लिए पाचन करिया के लिए ठीक है मेरे भई मैं एक बात फिर समझा रहा हूँ आपको बात करने होगी पाचन है क्या तो पाचन वो प्रोसिस होगा एक परकार से जो हमारे भोज्ये पदार्तों में एविले पदार्तों को विले पदार्तों में कन्वट करेगा और किसके दुवारा कुछ रासाइने को और भोती का भी गरियाओ के दुवारा ठीक है भई और मुनुष्य में जो पाशन की किरिया प्रारम होगी हो कहां से प्रारम होगी आपकी आहा नाल से प्रारम होगी और आहा नाल कहां से कहां तक होगा आपका मुख कुवां से लगा करके मल दुवार तक ये एक छोटी सी बात ही अभी आगे बढ़ते हैं इसकों ठ चलिए थोड़ा हाथ चलाओं मेरे भाई चलिए भाई थोड़ा हाथ चलाओ देखा एसन चलने का मेरे काम चलिए अब यहां एक चीज आपको समझनी होगी अच्छे से अब अब आएक्जाम की दरश्टी से जो इंपोर्टन पॉइंट आने वाले वह अब स्टार्ट होंगे आपके वह एक डैफिनेशन पॉइंट था वह हमने अच्छे से किलर कर लिया आप आगे बढ़ते हैं आप लेखिए मनुष्य की पाचन को मनुष्य की पाचन किरिया दो भागों में पून होती है तो यहां पर मैं चार्ट बना रहा हुए समझना होगा आपको जो हमारी पाचन किरिया होगी उसके दो भागों में प्रारंब होगी नंबर एक सबसे पहले यहां आहार नाल एक पार्ट कौन सा होगा आहार नाल में संपाधित होगा और दूसरा किसमें हो जाएगा आपका पाचन गरंतियों में सुरी पाचेक गरंतियों में कि टैक्स कुछ छोटा होगा सर कोई नहीं में चैन करता है तो यहां पर दो जो पार्ट होंगे हमारा पहला कौन सा रहेगा आहार नाल कि और दूसरी जो किरिया होगी हमारी पाचन की वह कहां पर उड़ाएगी पाचन गरंतियों में कि देखे दूढमारा भोजन पचीगा व दो स्टेप चलेगा पहला जो स्ट्इप होगा वहुआं पर चलेगा और लिए सीमस यहां पर चलेगा Но यह कहां पर चलेगा पाचन गरंतियों में अब यह दोनों क्रिया दोनों काम साथ-साथ करते हैं वही ठीक हैं नहीं जैसे आपने बोजन किया मैं एक बास समझा रहा हूँ आपको देखिए जैसे आपने यहाँ पर मैं एक कोशिस करूँगा चोटा हब बनाने के वैक्ती जैसे अब इसने क्या किया भाई इसने यहां से खाना लिया तो सबसे पहले खाना कहा रहेगा इसके आहा नाल वाले पोर आएगी मुख कुहा मैं बनाओंगा सबी चीज़ें सबसे पहले यह जो पर यह पोर्ट सुन होगा जहां पर भोजन करेगा इसको कहेगा वो बोलता है मुख कुहा फिर यहां पर मुख कुहां से वो दातों के द्वारा भोजन को चबाएगा और चबाने के पस्चाद कहा आएगा भोजन बतायते गरास नजळी में हृथ छे बहएगए अब अब 02 से ब्हो जयका राये ऑर पर क्या हृँ रहे है कि अक माशह आ हम कहां पर रहेगा का हमाशमे में है माश्यकी पस्चाद भोजन कहा जाएगा आपका छोटी आंत में और छोटी आंत के दो पार्ट होंगे आपके बताईए कौन कौन सा एक तो रहेगा आपका छोटी आंत में दो पार्ट होंगे आपके मैं बताऊंगा भी इसके बाद कहा जाएगा भोजन आपका बड़ी आंत में और इसके पस्चार कहा ज तो यहां पर लिखें आपर सबसे पहले मैं बताऊंगा आहार नाल की लंबाई कितनी 30 फिट डिलेक्ट कियोशन आएगा कि आहार नाल की जो लैंद होगी वो कितनी होगी तेज फिट की अब आहार नाल में ही सबसे पहले जो पहला स्टाफ होगा वो किसके में संपाधित होगा मुखो गोहा में ठीक है नहीं मुखो गोहा के पस्चाथ बोजन कहां बेजाएगा ग्रास नली में ग्राश नली के पस्चाद बोजन जाएगा आपका अमाशय ठीक है भई और अमाशय के पस्चाद जो बोजन जाएगा वो कहाँ बोजन जाएगा आपका छोटी आथ में कहाँ बोजन जाएगा छोटी आथ और इसके बाद बोजनक कहाँ पर रहरएगा आपका सिकम और सिकमके बाद कहाँ पर रहर आपका बोजन बड़ी आंत और बड़ी आंत के बाद लास्ड में जो स्टाफ होगा कहा रहरएगा मल्दवार में ठीक है भाई अब ये सारे प्रोसिस चलते रहेंगे आपके इन ओर्गन के अंदर अब साथ इसाथ क्या होगा कुछ पाचन गरंथियो कुछ पाचन गरंथिया होगी जो क्या छोड़ती है भई कुछ हार्मोन्स और एंजाइम्स जैसे नमबर एक पर हम बात करते हैं यहां पर लार गरंथिया कौन भई यहां पर लार गरंथिया लार गरंथियों के पस्चाद आएगा आपका कौन सा भई लिवर यानि कि यकरत इसका भी एक एहम रोल होगा हम आप पे किसमें पाचन किरिया में और देखें यहाँ पर मैंने लिखा अमाशे और एक हो जाएगा अगनाशे इसको बोलते हैं पैंक्रियाज ठीक है भई अब यह तीन क्या आओंगी पाचन करन्तिया आओंगी तो हमारी जो पाचन किरिया वो दो चरणों में संपादित होगी पहला चरण कौन सा रहेगा उसका आहार नाल वाला और दूसरा कौन सा रहेगा आपका पाचक या पाचन गरन्तिया आहार नाल की जो लैंद होगी जो कितिन होगी वो 30 feet की होगी ठीक है भई इसके बाद आहार नाल में से से पहले जो प्रोसिस स्टार्ट होगा वो कहां से होगा मुख को गोहां से जहां पर हम भोजन को क्या करते हैं बाई अंदर लेंगे चबाएंगे बाई अब यहां जैसे हमने भोजन मुख को गोहां के अंदर लिया मैं आपको भी औरल समझा रहा कितनी होती है हमारे अंदर जी छे और जोड़ी कितनी होती है इनकी तीन डाइट की उस्चन आएगा कि मनुष्य में लार गरंतियों की संख्या कितनी होती है तो टोटल संख्या कितनी होगी छे और जोड़ी कितनी होगी तीन देखिए कहा कहा होंगी दो लार गरंतिया हमारी यहां पर होंगी और दो लार गरंथिया कहां पर होंगी यहां पर होंगी एक लार गरंथि कहां पर होगी यहां पर जीब के ठीक नीचे जब आप जीब को उपनीचे करोगे तो वहां से क्या निकलेगा त्रलपदात निकलेगा ठीक है नहीं और वह लारी होगी जब एक चुस्त कष्क बना थैं को कैसा द्लसा बना दिया और जब चिकन बफकुझन को अब यहां जो ग्राश नली होगे इसमेंज हाने आसानी तगलीप नहीं होगी मनल बहुत ज्यादा क्वर्स फना दिया अब ब्रस्ली में मुख गुह से और म्रम से सिधा कहा गया है आपका बोजन अमाशय ए ठीक है नहीं अब अमाशय में जटर सब क्या मिलेगा जठर रस और जठर रस के अंदर बहुत सारी चीज़ें होंगे मैं क्यारों पाचन क्रिया एक ऐसा पॉर्सन होगा जहां से क्योशन बाइलोजी के हर परसन अमले हर टोपी के अंदर थोड़े थोड़े आपर अब जयादा जल्दी नहीं करने बिल्कुल भी समझने में बहुत पर देना जैसे कहीं बार मैं क्या रहा हूं कि वह चुशन आजा आप आप कहए कहां पर रिज़िनिंग वाले टोपिक में भी आ रहेगा कि जो पाचन क्रिया का सई सिक्वेंस होगा वह कैसे होगा जैसे कहीं कि अग्रीयवार आखी मोतिशी अंटरीफ हुगा जिसमें बोलते हैं सबसे पहले क्या होगी इंटे होंगी इंटे के वार यॉ पर यख़प जोगा आप करने कजोंफर्ट रखाल दर आनीप काव म्योंति तो इसी प्रकार से यह क्योशन आपका बाईलोज में देखने को मिल जाएगा और कहां पर आपको यह रिजनिंग में भी दिखाइदेगा इस दिखाइदेगा कि कई बार वो इसको एक क्रोनिकल ओडर में लगवाएगा आपको और प्रोसिस कहेगा कि बताये कौन सा यह और सही है बोजन प्रक्र सबसे पहले जो इधर पहला स्टाफ होगा वो किस में संपादित होगा आहार नाल में यह आहार-णाल कि लंबाई कितीन होगी 30 फिट की और यह मुख गोहां से प्रारं होगी और मल्धूर तक क्या होगी फैली वही होगी मैं फिर बता रहा हूं जो आहार नाल होगी मुक गुहा, ग्रास नली, अमासे छोटीयांद, बडियांद, सीकम और मलदवार ये सभी किसके भाग होंगे आहार नाल के भाग होंगे समझे कहानी आहार नाल के ही सभी क्या होंगे ये सभी पार्ट किसमें सामिल होंगे आहार नाल में और आहार नाल में जो पहली प्रक्रिया प्रारम होगी पाचन की वो कहां से होगी आपके मुख से उसके बाद सेगिंड कहां पे होगी आपकी ग्रास नली से ग्रास नली में हाला कि कोई पाचन के रिया नहीं होगी क्यावली है क्या होगा एक निच जाने का साधन होगा और यहां से क्योशन बनता में आपको बताऊंगा भी कि जो ग्रास नली में हम भोजन को निंगलते हैं वह किस प्रकार की क्रिया है वह किस प्रकार की क्रिया है तो कभी किसी बच्चे ने आंसर को इस क्योशन को टाइम्ट किया किसी एक्जाम में या फिर किसी मोक टैस्ट में बताइए नहीं किया होगा तो याद रखना जैसे हमने भोजन को मूँ में चबाया चबाने के बाद उसको यहाँ पे हमने निगलना स्टार्ट किया तो कोई पाचन क्रिया नहीं होगी खेवल वो क्या करेगा एक उसको एक रूट के माधियम से अमामे समय जाएगा वहाँ पे को रियक्षिन उसके साथ नहीं होगी और यह जो किरिया होगी है कैसी किरिया होगी यह परतिवर्ति किरिया होगी कौन सी हो रहेगी आपकी यह परतिवर्ति किरिया और परतिवर्ति किरिया का मतलब यह होगा अगर निगलने में कोई दिक्कत होगी ना तो ग्रास नली आपके बोजन को वापस कर दे करतेगी कही बार आपने देखा वाँ गले से भोजन बाहर आ जा किया कर भी ऐसा आजा बहुत बाहर ऐसा उता भई कि ग्रास नुली को लगाना कि यह इनकान यह तो बाहर निकाल देगा उसको और यह प्रतिवर्ति किलिया यह हम भी नहीं पता यह आटमाटाक लिए बाहर या लेकिन जबरन कहाएगा बाहर आएगा क्योंकि अगर ग्रास न लगा कि यह एक मेरे लिस्टेबल नहीं है तो क्या करें सको बाहर करतेगी और मैंने अब और सब क्रतीवर्थ के रिये में कहां से डेन seemingly होती है कि देजिया आंस्वर इसका कि कि किसी का आंस्वर नहीं आभी तक कि ऐसे ने बनने की बाद गलत मोडूला अबलाग एंटा मोडूला ओबलाग एंटा वहां से कंट्रोल होगी है किरिया और सारी मेर रज्जू करेगा हाँ ठीक है नहीं जो मोडूला ओबलाग एंटा होगा वो इस तो क्या करेगा कंट्रोल करेगा ठीक है नहीं जो आपका पसच मस्थिक्स था हिड ब्रेन उसके दो पार्ट बताये थे मैंने आपको एक कौन सा स दूसरा मोडूला ओबला गेंटा समझे ना का नहीं तो वहां से कंट्रोल हो गाएं तो भाई इसको नोट किजिए आप ठीक है नहीं अब मैं इस में से जो एक्ष्टा पार्ट होगा वो हटा रहा हूं ठीक है नहीं तो इस में से आपको एक तो यह नोट नहीं करना यह क्य आप से भी चीजिन नोट कर ले जाब इनको नोट कर ले जाब आप से भी चीजिन नोट कर ले जाब इनको लेमें यहां जा फोड़ी जानकाई लिए निए डर इसस真的 प्रस्ण है यहां सब से पहले वो आहार नाल कि लभाएं कितनी होगी तेसंट मुख वह की कोई लाइंट नहीं पूछनेगा है बहुत छोटा होगा कोई दिक्कतने वाली है मुख-w buddies करेगा ग्रासनली और आमाश加 कि कोई लाइनफनी होगी यहां छोटी आथ की बात करेगा और बड़ी आथ की बात करेगा तो ग्रास नली के लंबाई बताईए आप कितनी होगी ग्रास नली होगी यह जो यहां से बहुत जाना आपका अंदर जाएगा इसकी लेंद कितनी होगी तो इसकी लेंद होगी आपके कितनी बाई कि 25 cm कि कितने 25 cm कि अमाश्य कि इस की बताईए आप अमाश्य के लांद कितनी हो जाएगा आपकी 30 cm कि छोटी हाँठ 6 से 7 मिटर की हो जाएगा आपकी ठीक है यह चार आपको डेटा बेस ज्यान काई रखनी होगी इस टोपिक के अंदर नमबर एक पर आपकी आहा नाल टोटल लैंद कितनी बताई गई 30 फिट की फिट बताया मैंने 30 फिट कहां तक होगा पता आपको यहां से गेट तक जाना होगा ऐसे फोल्ड होई पड़ी है अंदर ही है ठीक है नहीं मैगी सेफ चोमिन सेफ सारी सोरी ठीक है भई अब देखें यहां इसके बाद अब ये तो एक जानकारी थी आपके पास लेकिन यहाँ एक जानकारी ओर लेनी होगी आपको कि ये जो आपके छोटी आथ होगी ना ये छोटी आथ के दो पार्ट होगे आपके छोटी आथ के दो पार्ट होगे छोटी आंथ का एक भाग हो जाएगा आपका इलियम और दूसरा भाग हो जाएगा ग्रहनी ठीक है भाई अब कहानी क्या होगी जैसे ही ग्राश्टनी से भोजन कहां गया अमाशे तो अमाशे से भोजन कहां जाएगा छोटी आंथ की ग्रहणी में और छोटी आथ की ग्रहणी में इसमें दो चीज़ा आगर करके मिलेगी समझा आप जो आपके छोटी आथ होगी देखे मैं एक बार फिर समझा रहा हूँ यहां समझिए यह आपने भोजन को क्या किया भई मुक कुहा में चबाया ठीक है नहीं तो यह क्या बना एक लस लसा पदार्थ बना यह ग्रास नली के माध्यम से कहा गया अमाशा में ठीक है नहीं अमाशा के बात कहा गया यह छोटी आथ में और छोटी आथ में इसके मैंने दो पार्ट बताया आपको एक बताया मैंने आपको इलियम और दूसरा पार्ट मैंने कौन से बताया इसका ग्रहणी तो भोजन कहाँ आएगा सबसे पहले इसमें आएगा ग्रहणी में और ग्रहणी में इसके अंदर दो चीज़ा आगर के मिलेगी कौन सी एक तो मिलेगा आपका पितरस और एक कौन सा मिलेगा आपका यहांपी अगनाशेरेस ठीक है भाई जिसको बोलते हैं क्यापे हम भाई पैन कриयासिक जूस जो निकलता अगनाशेरेसे भाई एक हो जाएगाा अशेरेस ठीक है नहीं उसको यहां से लेगा यहां पर मिलेगा चलिए यह तो हमने बहुत अभी और ले समझे स्टाप बाई स्टाप पढ़नी दुसारी चीज़े भी हमें टैंस ना लो मैं खुद जान के टप कर रहा हूं हर बार मैंने यह टाइगेट बनाया कि मैं आपको लिखने से ज़्यादा अपना फी बार बार इसको रिपीट करके खुद याद करा दूगा तुम्हारे और याद रखो यह पूर्सन तो आपके याद हो चुका होगा और आप उठाके देखना बाइलोजी का आप अगर आप मैं बात करूँ यूपी पीसेस के लिए यानि कि जो हमारे लोग से वाई की पूस्त होती ना प्रिक्साइए उसमें आप घटना चकर उठाके देखना यह क्योशन इतने बार रिपीट वा इतने बार रिपीट वा सेक्वेंस वाला कि आप प्रैक्टिस करते करते याद कर लोगे उसको देखते देखते अगर पचास बार पेपर होगा ना टोटल कंपर तो लगभग तीस प्रिक्साओं में क्योशन रिपीट किया उन लोगों यहां से चार पोर्सन उठांगे दर दे ऊपर नीचे कर देख वो सिक्वेंस पूछ लिया कोई प्रकिरिया पूछ नहीं रहा है केवल कि देख यह उसको भी पता यह एक पाचनी किरिया एक ऐसा पोर्सन होगा बच्चे के से केवल सामाने जानकारी को प्रक्सार रखेगा कि इसको सब कुछ पता होगा एक सामान से स्टाफ होना पर पता उना चाहिए कि कहा अंत्य होगा ज्यादा घ्यारी जानकारी में नहीं जाना है लेकिन इसमें सबसे बड़ा खेल क्या होगा जो सिक्वेंस होगा ना और गंस में भोजन जाने का बस मैं कहा रहा हूँ यहीं इंपोटेंट अगर आपने शीक लिया ना तो आपका कभी नमबन ने जाने जाने का यहां से जो क्योंकि मैंने पढ़ाने से पहले इसको बहुत अ है या नहीं अपनी पाचन किरिया के लिए थोड़ी सी उसके बारे में कुछ तो चलिए भाई अब सबसे पहले क्या करते हैं हम आहा नाल वाले प्रोसिस को पढ़ना स्टार्ट करते हैं यह अभी हमने जो किया यह सब क्या था यह थोटिकल पोर संथा अब इसको आगे बढ है है यह सबसे पहले कहां पर करते हैं जो एताप से अधे से प्रार्ण कर लेते हैं हमारा आहानल यह काँ से मुख को गधा कर के कहा तक!? कि मन Obama होगा तहीं बार तो यहीं आएगा कि आहाल का जो कि रिष्टार होगा वो कहां से कहां तक होगा मुख गुहां से लगा करके मलदवार्ट अहा नाल की टोटल जो लैंधन हो जो कि आपकी भाई ये तीस फिट तो तीस फिट लंबी सरचना होगी जो मुख से लगा करके कहां तक मलदवार तक फैली होगी उसको हम क्या बोलते हैं भाई आहार नाल और इस आहार नाल में हमारी क्या चलेगी पाचन किरिया चलेगी आहार नाल का जो सबसे पहला प्रोसिस होगा मुख गोहा से तो हड़ी नालेजिए मुख में पाचन मुख गोहां में पाचन है अब इसमें सब्ढ़ते मई मूख को हमें पाचन अब यहां से चीज आपकी स्टार्ट हो चुगे आग्जाम में आने वाली मुख को गोहा में कि इसके बाद मैं आपको यह चैप्टर कंप्लिट होने के पस्चार पाचन कि रिया का एक पुरा का पुरा इमेज लेंगो उसमें से स्टाफ बाइस्टाफ हर ओर्गन को सम्झेंगे टैंसर ना लो बिल्कुल भी ठीक है भाई मुक गुहा में भोजन लार के संपर्ख में आकर लार के संपर्ख में आकर लसलसा लसलसा वे दातों के द्वारा चबाकर लुगदी के रूप में परिवर्तित हो जाता है ठीक है भई किसमें लुगदी लुगदी का मतलब यहीं एक तरीके से जैसे मालब एक कोची ठोस थी उसको में तोड़ फूड़ के कैसे बना लिए एक ऐलिगेस्ट ने बना दिया उसको उमने तो एक तो क्या हुज लुगदी करेका जैसे करें कि लार उसमें मिलेगी तो तो ने अंवलेगी तो ऊपर से दाथ दातों ने कैसे था चबागे तोड़ दिया तो क्या वनगा एक दासल मुदार्त बना जिसको हम बॉलते हैं आप Carrie लुखदी तो यहां पर मुखदी के रूप में परिवर्थित हो जाता है लुखदी के रूप में परिवर्थित हो जाता है लिखिए मुखदी गुखदी में ही लार से निकले कुछ एंजाइम्स भोजन में मिस्रित हो जाते हैं कुछ एंजाइम्स भोजन में मिस्रित हो जाते हैं अब देखें कौन-कौन से यहां पर मिस्रित होने वाले जिसके को हम लार बॉलते हैं लार बेसे के लिए किया है एक अमले पदार्थ हैं कैसा अमले पदार्थ जिसका प्येच मान कितना होगा इस कितना होगा बताईए 6-7 के बीच में होगा साथ पर तो दासीन हो जाएगा साथ से ओपर कैसा बन जाएगा बेज, अक्सारिय बन जाएगा अब इसके अंदर कौन कौन चीज़े मिलेगी सबसे पहले इसमें मिलेगा एक टाइलीन नामक एंजाइम्स फ्हेश में मिलेगा तो पढ़ना होगा भाई हमें अब देखिए यहाहां पर सबकती ठीक है नहीं तु लाँलार में से तीन एंजाइम निकलेंगे कि नामी नंबर एक पर कून सा भाई सबके पहले टाय लीन ताय लीन नामक एंजाइम करेका नाम लिखे वरके फेले काम बताऊंगा यह एक तो यह वाला यह 욱्न यह पर ओंग 혼자 is माल्टेज लेक माल्टोज यह खारिया ऑपर माल्टेज क् λ оगा एक एंज्छाइम search गा माल्टेज एंजाइंज्म्स तधेकर अगर यह लिखाना वहां पेविकर पॉलते हैं एंजाइंजी के अंदर ठीक है नहीं हिंदी में को बोलते हैं एंजाइम्स और एक हो रहाएगा आपका poly second ridis एक poly second राइड हो, वो कार्बु हाइडरेट हो मेरे भाई है आपका, ये मैंने क्या बताया आपको, poly second dyes enzymes ये तीनों enzymes लार में होंगे हमारी और जैसे ही ये लार से किसमे मिले हमारे भोजन में मिले, कहा, मुखकुआ के अंदर, तो इन्होंने कौन-कौन से काम किये, वो देखते हैं भाई सबसे पहले तो यहाँ पे हम टाइलीन की बात करते है, टाइलीन ने क्या काम किया, जो हमारा भोजन होगा, और भोजन में क्या होगा, इस्टार्च होगा, क्या होगा, इस्टार्च, इस्टार्च किसको बोलते हैं आप यह, मंड को बोलते हैं ना भई, पढ़ाओगा आपने, इस्टार्च किसको बोलते हैं, मंड को, ठीक है नहीं, अब वो इस्टार्च को किसमें बदल देगा, वो यह क्या काम करेगा, इस् आप मोस्ट इंपोर्ट एंट भई एग्जाम में यह जाएंगे आपकी मैं थियोरी निकला रहा हूं आपको केवल जो कने वर्ट होगा ना वही पिल्कूल की वड़ दे रहा हूं इसलाइरी इमाइलेज सरक्रा बोलते हैं इसको पूरा में इसलाइरी इमाइलेज सरक्रा बस्याद रखना आपको बहुत टफ पोर्सन होगा आव लेकिन बहुत एजी बना रहा हूं टैंसल मत लिजे भोजन में लार मिली और लार से तीन एंजाइम्स मिले किसमें भोजन में मैं यहाँ लिख रहा हूं भोजन ठेक है भाई नि अ कि लार के छें से साथ शें से साथ के पीच्ट मिलेगी क्योंकि लार कर मैं अभी बता रहा हूं जो लार का पीच्ट मान होगा वह कितना मिलेगा आपका छे से साथ के बीच में होगा अ अप ये fix क्यों लीए प्लाख 2019 किसरे fix क्यों लिया क्याकरन वेए해न निया कि बताईये इस रही बहुत आसान से जवालहाश वह गाई या वस जा दई लागा ना तरहान 2 या लगाना आङनसार आपके आद में होगा जे कि इस तरह बताओं अब अब लार का पियेच मान ये क्यों चेह साथ की बीच में दर सागया कि मैंने का शिक्स पॉइंट एट साथ की बीच में तो होगा अब ये फिक्स क्यों नहीं है कि ये जो आपने बताना सिक्स पॉइंट एट मैं मान लूँगा ये 6.8 जो आपका होगा ये तो सुबह का होगा जब आप जब तक आपने कुछ निए खाया देखें जब तहम कुछ खाते पीते थे आना तो मुझा पीच मान भोजे पतार्तों के साथ परिवर्तित होता और श्राइब करें दो आप तो आप तो साहिए द फिक्स होने वाली बात ही नहीं यहां पर तो पी एच मान इसलिए क्या होगा अलार का फिक्स नहीं होगा यह 6-7 के बेच में लेकर अक्षारी कभी नहीं होगा रहेगे कैसी अमलिय ही रहेगी ठीक है नहीं तो पीछ मान क्योंकि जब सोगे उठते हैं आप तो कुछ तो नहीं खाया होगा कुछ नहीं खाया होगा ना तो जो लार निकलेगी वहां से उसका प्येच मान लगभग यहीं होगा साड़े छे इतना ही इसका आसपास ही तो फिर समझेए वही जो टाइली नामक एंजाइमस होगा वह लार में मिलेगा और इसका काम क्या होगा वह हमारे भोजनमी जो स्टार्च होगी उसको साल आयरी एमाइलेज सरकरा में अंवर्ट कर देगा कौन टाइली नामक एंजाइमस ृug। और हमारा भाझन होगा और हमारे बहुम समय क्या होगा और हमारे भोजन में आम सबस्क्राइब कॉन से काइन माल्ट Words आपको मैंने पढ़ा रखा पॉलिसाइकराइड्स मैंगा माल्टोज ठीक है नहीं तो उस माल्टोज को ये माल्टेज नामक एंजाइम्स ग्लुकोज में करनवट करेगा किस में ग्लुकोज में परिवर्थित करता है समझे कहाने आप तो अब दो प्रोसिस हमारे हो चुके तीसरा हमारा क्या होगा यहां पर एक पॉलिसाइकरिडेज क्या होगा एंजाइम्स होगा ये क्या करेगा जो हमारा भोजन होगा अगर वो भोजन कैसा हो थोड़ा सा असुद हो असुद का मतलब जैसे बासी भोजन खाया आपने रात का रुका हुआ ठीक है नहीं उसमें क्या हो कुछ जीवानू हो क्या हो जीवानू और ऑस्व एका। पित्रस में क्या मिलेगा आपको हाइड्रक्लोरिक एसिड एट्सियल मेरे भाई वो इतना तेज होगा ये तो केवल इसलिए किया ताकि कोई इन्फेक्शन कहाना हो आपकी ग्रास नली में ना हो क्योंकि अगर ग्रास नली के अंदर कुछ बैक्टिरिया सेक्टिर चलागा तो दिक्कत बन जाएगी वो भोजन वापिस भेज़ देगी मैंने काना प्रतिवर्ति करिया क्योंकि अभी कहाँ चला है सारा काम मुझको को हाँ में और मुझको को हाँ के बाद कहां जाएगा फढ़े का ग्रास नली में तो जाएगा अबowकर आफ नली यह बिल्कुल यह तैयार करके बेंस दैगा अक्र ग्रास नली को लगाना ही। वापिस कर दे कि वापिस कि क्योंकि वह पहले ही उसलेगी बिल्कूल अपने जो comfort होगा उसके लिए वही adjust करेंगे फाल तू मलब बहार कर देंगे उसको अब उसकी पाचन के लिए हम बोलते हैं न हमने तो बोजन कर लिया हम तो निफराम होगे मेरा भाई निफराम का मतलब यहीं बोलते हैं गाउम में कि भाई बोजन क्या निफराम होगे निफ फॉर यो उसमें से केवल हमें कितने मिलती है आपने सुनाओका लेंडर मन का 10-30 का नियम केवल हमें 10 पर सैंट उर्जा मिलती है बाकी जो 90 पर सैंट उर्जाना जो हमारे उड़गन से उसको क्या कर देते हैं भई खर्च कर देते हैं भोजन को पचाने में अगे तुम सोच पूरी उर्जा नहीं पहुंचते कुछ तो खर्च होगी अच्छा एक छोटा समय बात बता रहा हूं एक भोजन कहीं बार क्योंशन आया है एक भोजन होता अजवाइन अजवाइन यह खाई होगी सबने वहीं बहुत गुणकारी एक ओस्दी भी हो मनलब गैस वैस जो ना पाचक सम्मनी तो यह ना यह एक ऐसी चीज अगर आपने बहुत ज्यादा अजवाइन खाली हो ना तो समय लिए आपके सिर्कों पचाने के लिए बहुत ज्यादा कैलोरी क अजवाइन को खाने के पशाद आपको पसीने आ जाएंगे क्यों तुम बोलते हो देखिए जितनी भी गरम चीज़ें होते हो ना उन गरम चीज़ों को पचाने के लिए हमारे बहुत जादा उसमा क्या सकता पड़ती जिस कारण से अब इंजन पर अगर लोड़ पड़ेग हम भी तो अजवाइन को पचाने में इतनी ज्यादा उसमा की मलब उर जाए क्या सकता पड़ेगी कि इतनी हमें प्राप्त नहीं होगी और यह कहने कहीं अच्छी होती है किसलिए यह एंटी ओक्टिटेंट होती है भई अजवाइन इसको तो कभी कमाग अगर आप ना भी कोई जरूत हो तो थोड़ी बहुत ही खाली दिन चाहिए भई जैसे आपनों सुनावा कहीं बार यह जो कुल्चे बनते हैं ना कुल्चे अजवाइन लगा दो खाने के पाशा सुष्टी सी आजा हाला ही कुछ तो कुल्चे के अंदर अनर्जी नहीं है वो खुद एक क्या चीज है ठीक है नहीं अब दूसरी चीज यह अजवाइन डाल दी अजवाइन उसको पचाने के लिए जो उर्जा तुमारे अंदर थी वो यह कहानी है हां सब्सक्राइब खाने चाहिए ठीक है तो अब देखिए हमने क्या इतना यह प्रणा मुख्व गोहा में यह सब कहां होंगे इसको नोट किजिए आप चलिए भाई अब आगे चलते हैं लिखिए लिखिए मुख्व गोहा की बस्चाइब भोजन घ्रास नली में पहुंच्छा यह अ मैं अभी यहाँ से देखते हैं भाई मुख्व गोहा ओ LOVE दोज़े मुख को हाँ से कहा जाएगा भोजन आपका ग्राश जलई में ऺइड़ लूज़ेभिट सेज्द हुटरणीड रंपर हम ग्राश जलो हमे में पाचन ग्राश जली में पाचन चयुकल है इसमें देखे कि आप उसना क्या कुशन बनते हैं आपके वह मुझे ऑज़न कहां से लगाए आपका भाई ए ग्रास नली में तो पहले ग्रास नली की लंभाई लिखिया आप बै ग्रास नली की कितनी होगी लंबाई 25 सेंटीमीटर बाई ये डेटा वेस क्योश्टन बहुत पुछे जा मैं गरों ससी 10 प्लस 2 MTS यहां तो यहीं बात बनने हैं इलावाद हाई कोट गुरूप सीडी यहीं सारे क्योश्टन बनते हैं अंदर जाने गाई नहीं वो यहीं तक सिमित हो जाएग अब हमने बात किसकी लंबाई कितनी होगी 25 सेंटीमीटर की लिखिए गरास नली में गरास नली में कोई पाचन किरिया नहीं होती है कोई पाचन किरिया नहीं होती है गरास नली में कोई पाचन किरिया नहीं होती है हलाकि पाचन किरिया का एक हिस्सा तो होगा लेकिन पाचन की किरिया कोई संपादित नहीं होगी केवल एक रास्ता होगा जाने का कहां अमाशे के पास यहां से सीधा कहा जाएगा भी अमाशे में जाएगा ठीक है नहीं लिखिए ग्रास नली अब लिखे नोट करके भाई यही कि उश्चना भाई वह जो मैं तुम्हें बताना चाहा हूं कि ग्रास नली में भोजन का अमाशे तक पहुँचना ग्रास नली में भोजन का अमाशे तक पहुँचने हाँ तक पहुँचने की किरिया पर्थी वर्थी किरिया का उध्धारन पहुँचने की किरिया पर्थी वर्थी किरिया का उध्धारन होती है जो मोडूला ओबला गेंटा के द्वारा नियंतित होती है का उध्धारन है तो का ऑदम्या और ओबला गेंटा के द्वाराश?" कि नी अंत्रित होती है कुछ बच्चे इसका आंसुर क्या करने वाले किस तर इस पैनल कोड होगी मैं दो रज्जू नई आंसुर गलत होगा मैंने कहा था अहार नाल में संकुचन करमानुकुचन किसके द्वारा मेडूला ओबला गेंटा के द्वारा होगा कंट्रूल वहां लिखावा होगा आप एक बार नोट्स खोले और देखिए उसको तो अब देखिए ग्रास नली में चला गया आपका भोजन ग्रास नली में कोई पाचन की क्रिया नहीं होगी केवाल यहां से बोजन कहां जाएगा अमाशाय में और किस रूप में वो जो लार की क्या बनी हो को यह चिपची पांतल पदार्थ बनावा लस लसा भोजन बनावा वह सीधा कहां जा रहा आपका आमाशाय में जाएगा यहां से कोई पाचन की रिया इसमें नहीं होगी और अगर इस ग्रास नली में थोड़ी सी भी दिक्कत आई तो मोडूला ओला गेंटा वापस ठीक है भई मैंने जो स्टाफ वहां आपको बताएं वो सारे कराब ही रहा हूँ अब आमाशाय में पाचन की रिया कि यह बात आपको याद होगी आमें से में बोजन कहां से आया ऐंसे आ सम एक खानी में आप बैर कहां से आय गरास नली से अब लिखते हैं आपचलिए अम्हां से में पाचन की अमाड़ में तれब रहता है आमाशाय में भोजन आखके आउआ। में भोजन अच्छा अमासा की लंबाई कितनी होगी भई 30 सेंटीमेटर मैं यहां लिख रहा हूँ इसकी लैन लिख रहा हूँ यहां पर 30 सेंटीमेटर यह याद देगे आपको कहीं बार यह यतनी बार आप पड़ोगे ना बार बार इतनी जल्दी आपको याद हुजाएगी भई यह तो यहां देखे भई अमासा में भोजन कितने है तीन से चार गंटे तक रहता है कितने भई तीन से चार गंटे तक भोजन रहेगा यहां पर अब आपको गए कितीन से चार गंटे तक भोजन आमासा के अंदर और हमना खाना खाने के बाद फिर भोजन कर लिया अभी तो यहीं नहीं गया आगे भाई ऐसा क्यों साधी में कहीं बार नास्ता किया चलो चल लह भाई खाना भी खाल हो अभी तो वह नहीं गया ठीक है भाई अभी तो ग्राश नली के माद्यम से वह गया क्या ग्राश नली माला पोर्सन तो आप कितना यह तो दो मिलबब कितना एक मिनिट में पूरा हो हो जाए यह अ कि दूल्ट अट कहा aan पाचस नी को संपाजित करने का आहान नालगा होगा आपकी तो थेंट्रफत्य हो चुग की कहा लाइज भागर today से बोजन अंदर रहा आपका ठीक है नहीं बस इएक अमासय में गया और आपका काम खतम मास मैं देखे में 이젠 साम मैंने कहा था मोडूला ओपलाuire गिंटा कांफ करेगा मासे करमानो gib değişorient anál इमर्मूने में कॉंट्रॉल करीं का तंत्रिका-ातंत्रिका के पास यह थालरमस कि और ओद प्यास untuk वह काईगा की complete और भूख खतम है के वह проекiesta देगा रहें को बस कि रोख दोलिए और गषंप हो कुछ ऐसे जो अपना काम कंटीनू रखा वाई वो फिर अपना फिरते ही है बस तुम्हें बता कि देखिए जितनी चीजे टब बना रखे ते टब चीजे है लेगर आप इसको कर्म के इसाब से पढ़ोगे तो देखे तंत्र का तंत्र आपने पढ़ी तो बहुत सारे चीजे उसके साथ आप भी लेट करो तो समझ रहेगे आपको भूग का लगना क्या हो भाई भूग लगना है क्या जब आपके ब्लड में गुलकोज की सांद्रता कम होगी तो आपके आहार जो अमासे होगा इसमें क्या एक कौन कर रहा मोडूला ओपलागेंटा और मोडिया ओपलागेंटा किसको सिग्नल देगा थैल मसको और थैल मस्का अंदलब किया भाई भूग प्यास वह गया भूग लगी और प्यास लेगी हो यह तो फिर यह करमानों कुच्छन होगा यहां और आपको फिर भाजन किया हो सकता होगी बहुजन किया मोडूला अब ले अब लाग इंट ने वो करमाशन खतम कर देया यहां पर थालमेस ने सिगनल दिया धकार दे ले जिए काम खतम ठीक है नहीं तो यह कहानी यह अब कभी कभी कहानी हो कि हमने सर अभी तो भूजन किया और हमें फिर भूख लगी हा कि ब्लड में फिसांद तरही कमी आई हाला कि पेट इसको देखती है आपके ब्लड में जो गुलकोज की सांद रता काम हो रही और मोडूला ओवला गेंटा जैसे उसमें गुलकोज की सांद रता कम होगी चाहां अंदर कितना भी खाना पड़ा वो समय अलचल स्टार्ट कर देगा और भल चली स्टार्ट कर देगा तो आप खाना खाना पड़ेगा कि कुछ ना कुछ चाहे वो चार गंटे वाला महा से निकला या नहीं निकला है यह कहां निये बैए और कहीं बारा ऐसा हो जाँ भाई वापिस उल्टी उल्टी हो जा बताऊंगा उल्टी लगने का का रिये क्या हो लेकिन अभी नहीं अभी पहले पढ़ रहते थोड़ह उगा कि अब चौब यह शिर्ड़ हो सब्सक्राइब कि एसील यहां नहीं मिलने का एसील तो आगे मिले गाड़ा करके इसमें यहां तीन एंजाइम्स मिलेंगे वो इसमें देखे क्या होगा अब यहां माली जै मैं यह कहूं यह अमासे ले लूँ भाई मैं बना लूँ आमासे यह माली जै आपका अमासे हो चुका 30 फिट यह भोजन पड़ा यह नीचे चावालों उपर यह थोड़ रोटी कर टुकड़े पड़े है ठीक है अब इसमें कहानी क्या हो गया है यह तीन से चार घंटे तक यहां रुगेगा तो इसमें क्या होगा अमासे से एक अरस निकलेगा इसको हम क्या बोलते हैं यहां पे जठर स्टेमा यह तो सुना अपने भई जठर स अब यह जठर 치 draw अच्या होगा इसको पड़ना होगा बाय्यमि मैं तीकर नहीं इसको हम बोलते हैं बहु गैस्ट्रिक जूस भी बोलते हैं संस्क मिका बोलते हैं सकूम गैस्ट्रिक जूस ठीक है भई इसको पढ़ना होगा ये क्या काम करेगा ये कहां मिलेगा इस भोजन में मिलेगा अंदर जो कहां से निकलेगा अब माश्य से अब ये जठा रस में कौन कौन से चीज़े होंगे भई अब जठा रस को पढ़ते हैं जठा रस में क्या क्या होगा भई जठा रस में आपके 97 में से 99% तक क्या होगा आपका इसमें जल होगा ठीक है नहीं और सेस क्या होंगे इसमें भई अन्य अब देखे एक ही परसेंट वो अन्य और एक परसेंटी पुरी बहुती गोर आताने को भिकरिया करने वाले एक परसेंट में क्या होगा आपका एक तो रहेगा आपका रेनीन नामक एंजाइम सुना आपने रैनिन एंजाइम होगा ठीक है नहीं एक इसमें क्या मिलेगा आपका भई पेपसीन ये भी क्या होगा एंजाइम्स क्या इसको समझ लेज़े कराओंगा मैं इसको बाद में ये भी क्या होगा एक एंजाइम्स होगा और क्या मिलेगा भाई इसमें बताईए और क्या मिलेगा इसमें से बताईए जो आपका अमार से रस होगा इसमें और क्या मिलेगा आपको इसमें मिलेगा आपको हाइड्रोक्लोरिक एसिड एसियल यहां पर क्या मिल जाएगा इसमें एक एसिल मिल जाएगा हाइड्रोक्लोरि मिलेगा एक एंजाइम सोर मिलेगा इसमें बताइए वो जो वसागा आप घटन करेगा उसको हम क्या बोलते हैं वहाँ पर एक एंजाइम और होगा इसमें लाइपेज लाइपेज एंजाइम्स यह चार चीजें आपकी कहां मिल चुकी जो आपके इसमें बोजन पढ़ाना भाई उसमें आके मिल चुकी अभी जब चारों चीजें इसमें आगर के मिलेगी तो एक रियक्शन होगा यहां और रियक्शन होने के पस्चाद फिर कहां राएगा बोजन छूटी आथ में चले जाएगा आपका अब हमें क्या करना होगा जो आमाइ है ठीक है नहीं नोट कि जाब इसको हो टैक्स चाहरा है चोटा तुन दीख रहा है मेरे भाई मैं कहा रहा हूँ कि टैक्ट सही दिख रहा अक्सर कुछ आए चोटे बड़े तो नहीं है ना सही है ना साइज बढ़ाओ और चलिए अब देखते हैं भाई हम माली जे हमारा यहां भोजन था यह भोजन है कहां पर हाला कि मैंने यह एक सब्दों में लिखा भोजन नहीं बनाया तो ले भोजन बना दिया भाई यह लिए मैंना आपकी एक माली जे भोजन अवाब है आपका कहां पर आमायस में अब यहां पर सबसे पहले क्या मिलेगा इसमें में रेनिन की किर्या निखा देते हैं नभी अब है रेनिन क्या करेगा कि रेनिन क्या करेगा आपने दुद पिया है आपने दूद प्याना उब हाँ अब वो छोटे किसको तोड़ रहा मां पर वो कि किसको तोड़ रहा कि आप ने पिया नहीं कि आ आईगा अगर अगर के इस अन्य चेम करें के यहां से प latterly का यहां से दिए मैं कि यूख अब माली आपने अपने भूज़न में आ लिया आप रहां आप अब घूचर के लिए अब अब और प्रोटीन होगा कोन सा कैसीन इस cassin के साथ-साथ दूद में क्या होगा लेक्टोर्स होगा लेक्टोर्स क्या होगी आपकी सरकरा इन दोनों को विखंटित करेगा और इन तोनों को तोड़ करके इस इस कोसिन को क्या करेगा छोट-छोटे टुढ़ो में वाट देगा और यह जो यहाँ पर लेक्टोर था उसको किसमें पकदर नेगा लेक्टिक में लेक्टिक एस्टिड में करेगा और जैसे ही दोनों चीज बनी तो दूद से क्या बनीगे आपकी दही बनीगी तो यह आपके दूद के पाचने में सायक होगा किसमें दूद के पाचने में सायक आप समझें आपने दूद पिया दूद पिने के बाद दस मेंट के बाद आपको ओल्टी लगी तो दूद नहीं आएगा क्या निकलेगी दहे निकलेगी कि अब आप कोगे सर्थ चार गंटे रुखेगा चार गंटे में एक दम जाते ही हो लाएक काम नहीं मेरा भाई पहले से भी पढ़ा रहा हो कुछ कुछ पहले से भी हम तो पढ़ा रहे ना सदीर तो अपनी किरिया सततरूप से कर रहा कंटेनिवली अब माले यह क्या गारंटी जो आपने भोजन किया वह पहले वाला वाहा से निकल लिया कुछ वहां पर ठहरा हुआ उसमें से पिछे से चला गया तो मलब वही उसके सारी करना स्टार्ट कर देगा बस यह परक्रिया पढ़ाने वाला अलग पोर्शन होगा जो वास्तिविक्ता में घटित हो रहा वह अलग पोर्शन होगा यहां करमबद ग्यान दिया जा रहा है वहां सततरूप से परक्रिया चले कहां सरीर के अंदर यह तो समझाने वाला यह प् स्वाइड चिंज करेंगे अगल तो देखिए के अब जैसे बोजन में प्हले क्या मिला आपका रैनिन कि यह भुल्जन था है 销न कि से एंगल से हैं नहीं माल्रो कि इसमें पहले क्या मिल चुका रैनिन रैनिन दूद खो क्या मना दिया दही ये प्रुक्रियाद हमने पढलिक कम्प्लिट अब दूसरा भाई इस बोजन में क्या मिला आपका पैपसिन अब यहां क्या मिला आपका पैपसिन एंजाइम्स अब देखिए आपके बोजन में प्रोटीन होगा आपके बोजन में क्या में प्रोटीन होगा अब वो जो प्रोटीन होगा उस protein को किस में बदल देगा ये peptine में sorry peptine में बदल देगा चोछटे particles में किस में बदल देगा peptine में और protein का पशन कराएगा तो direct question आएगा कि बताएगे बहुजर में उपस्थित कौन सा enzymes protein को peptine में परिवर्तित करता है peptine ये क्या काम करेगा जो हमारा protein होगा protein के छोट-छोटे particles में तोड़ देगा उसको और उसके पाच दून को क्या कर देगा प्राणब कर देगा इसके बाद भोजर में क्या मिलेगा भाई S.C.L इसको बोलते है hydro-cloric acid hydro chloric acid ये क्या होगा एक अमल होगा ठीके भाई ये हमारा जो भोजर होगा उस भोजर में क्या होगे भाई हानेकारक जीवानू रोगानू प्लस उसकी अक्षारियता को अमलियता में परवर्तित करेगा अगर भोजर बहुत ज़्यादा क्या होगा अक्षारिय होगा तो अक्षारियता को किस में लेकाएगा भई अमलियता में आपने क्या चीट खाई कड़ी चीट खाई तो थोड़ा बैलन्स करेगा उसको अमलियता में कनवर्ट करेगा इसके बाद हमने भोजर में लास्ट में क्या मिलाना है यहां पर भई लाइपेज क्या काम करेगा आपका वसा का अब घटन वसा का अब घटन और बचो ध्यार नहीं हो भाई यह बात यह आपके अमासे के प्रक्रिया पूर्ण हो चُकिए अब यहां से भोदन कहाँ से जाएगा आंत में छोटी आंत में और चोटी आंत की भी काँ यहाँ गए घनी में द्टीक थे अाउख और क्णुठधा काउ से प्टना हमाशन के पिस्चांध का झायह बोजन आपका आम ऐसा कि पस्चाइब कहा रहेगा भोजन छोटी आंथ की ग्रहनी में यहां प्रोसिस देखना अब यहां क्या होगा यह हमें कल करना कल वाले कलास में तो छोटी न कर लिए अगर छोटी कर लिए आपने तो जितना पढ़ाना आपका बेकार होएगा बिल्कुल मैं गारंटी ले रहा हूं पहले स्टार्टिंग के 10 मिंट क्या करना होगा कल हमें पहले स्टार्टिंग के 10 मिंट में आज हम इतना ही पढ़ाना भई इसको एक बार रिवाइज करना होगा और उसके बाद आगे बढ़ना होगा सबसे पहले कल क्या करना होगा यह करना होगा जो हमने आज पढ़ाना एक माइस को रिवाइज करना स्टार्टिंग से और उसके बाद आगे की प्रिकिरिया करनी होगी ठीक है मेरे भाई चलिए है ठीक कल कंटीनियू यह से हो गया आपी क्लास चलिए भाई कल का जो हमारा टोपिक था पाचन तंत्र वाला पैंडिंग उसको अपना कंटीनियू करते हैं भाई चलिए तो हमारा जो कल टोपिक था हो क्या था पाचन तंत्र अब पाचन तंत्र में एक क्लास हमारी हो चुकी आज हमारी ये क्लास नंबर टू होगी पाचन तंत्र की क्लास नंबर कौन सी होगी टू होगी अब क्लास नंबर टू स्टार्ट करने से पहले क्लास नंबर बनकर रिविजन ज़रूरी होगा ठीक है नहीं अब सबसे पहले ह सबसे पहले जो पामने एक तो हमugen हरे Vision कि डेफिनियेशन देछी वाह पे क्या देखी भैई पाचं की परिभासा में ऐ Anda की जो परिभासा थी और ये पाचन देखिए भई एक तो हमने कल पाचन की परिभासा या मैं यह कहूं पाचन का अर्थ क्या होगा या मैं यह कहूं पाचन से तात्प्रीय क्या होगा यह सब हमने कल वाली क्लास में अपना देख चुके हैं तो एक चीज आपको समझनी होगी कल मैंने आपको बताया जो पाचन होगा समझा जो पाचन क्रिया होगी कि देखिए जो हमारी पाचन क्रिया होगी हमने पाचन से तात्प्री एक तो हमने वो पढ़ा कल अच्चा मैं आप से पूछा चाओंगा भई पाचन क्या है यह मैंने आपको कर आया तो मैंने पाचन के लिए कि अबल दो सब्दी दिये थे आपको कि जो हमारे भोजन में क्या होंगे एविले कौन से एविले पोशक पदार्थ होंगे यानि एविले पोशक पदार्थ होंगे उनको किसके द्वारा यानि कि जो एक दो अभी किरिया होंगे भोतिक और रासाइनिक अभी क किरिया के दुवारा क्या करना था उसको में विले पदार्तु में बदलना था ठीक है नहीं और यह जो परकिरिया थी यह क्या कहला है आपकी पाचन आपको फी समझना होगा कल माने आपको पाचन की विसे में बताया पाचन था क्या तो पाचन क्या था हमारे जो भोजन होगा बोज़र में जो आईविले पोस्टक पदार्थ होंगे, उनको भोतिक और आसानी कभी किरा किराएं बुले पदार्थ तुमें बदलने की प्रकिरिया क्या कह लगा आपकी, पाचन। क्यों पल्लिए पड़ा। और कहां तक होगी जो मलाशय होगा यहां जा पर क्या होगी है साब आप और तक होगी आपकी मुख्यों गोहां से प्राणम होगी और कहां तक होगी आपकी मलाट य सा थी स्ज नहीं इसका टोटनल लंग मैंने बताई त्यापक रहाव कितने कल थीच फिट की जो यह हमारा अहा नाल होगा सिक रही हुद से लेंड होगी हमने सब कल लिए vidéo किया हुआ एक बार फिर से देखतÉ है मैं उसके बाद हमने बात की भोजण यहां पर चलेगी किसमें चलेगी यह किरिया आहानाल में मैंने कहा था ना भी आपको हमारी जो पाचन किरिया प्रारम होगी वह आहानाल से प्रारम होगी ठीक है नहीं और दूसरी हमारी किरिया कहां पर चलेगी कुछ पाचक गरंथी आओंगी तो अगर मैं बात कहूं जो पाचन की ग्रिया होगे मारे अंदर दो जो च्रण ब क्संपादित होगी है पहले कहाँ आ फे एक च्र्ण इधर इस चलेगा और सेकीड इस टैप कहाँ पर मुख द्वार कहूं या मुख कुही का कहूं में एक ही बात होगी साइके यहां पर जाएगी ग्रास नली क्या जाएगी आपकी ग्रास नली इसके बात क्या जाएगा यहां पर अमाशे अमाशे के पस्चाहत कहा जाएगा भोजन आपका छोटी आंत में छोटी आंत के हमारे द इसके बात कहा जाएगा भोजन आपका है सिकम ठीक है नहीं अभी सिकम का आज मैं बताऊंगा सिकम क्या होगी सिकम का बहुत पड़ा एक रोल होगा हमारे भोजन के पाचन में इसके बात कहा जाएगा भाई ये बड़ी आंथ और बड़ी आंथ से भोजन कहा पर जाएगा फि सहयोग देगी यह भाग लेगी नमबर एक पर क्या होंगी लार गरंथिया लार गरंथिया इन लार गरंथियों से बहुत सारी क्या निकलेंगे एंजाइम्स और इसके बाद साइकिन यहाँ पर क्या उड़ाएगा यकरत यकरत ठीक है नहीं और इसके पस्चाहत तीसरी क्या उड़ेगा आपकी देखिए यहां पर लिखावा आपका अमाश है और यहां पर उड़ाएगा क्या आपका अगनाश है ठीक है नहीं यह तीनों क्या होंगी हमारी पाच्चक गरंथिया होंगी जिस प्रकार से यहां पर काम चलेगा और उसी से यहां देखे मुखिजो क्रियाई संकार ठीक होंगी कहां पर एंवगे इन ओर गें ठीक है नहीं यहां से फूचिल दॉट शिर एक हो इंचाइम्स कि यह हैं वह इफिसा फेऊं निकाल कि आएगा है और यहां शाइलिक हो और वाच स पुरीक है और बोलते पाशन इंगी तो कल हमने पहले पाचन कहां पे देखा पहले हमने पाचन कहां पे देखा भई मुख में यानि मुख कुहिका में जो पाचन हुआ था मैं भी कुछ सोट में बताऊंगा यहां पे क्या हुआ था भई यहां पे क्या हुआ था भोजर में क्या मिली आगर के लार और LAR में कुछ Enzymes मिले जैसे कौन से Tylene Tylene के बाद Maltese Maltese के बाद क्या था एक बताईए Poly Secondary Secondary aids ठीक है नहीं यह तीन Enzymes मिले इसने क्या काम किया था भाई Tylene ने Tylene जो Starів स्टार्च था StarIV किसमें गनवट किया सरक्रा में ठिके नहीं उसरे करा कौन सी शलाइवरी शलाइवरी अरे मयलेज अरे इसमें इसके बाद मॉल्टेश ने मौलके अंक्या था जो आपके एक मॉल्टोस नामक आरपुआइड़ कि सके निवक इने गुल्कोज में और इस ने क्या काम किय था जो भोजन में क्या ओंगे बैक्ट किया था और इसके पस्चाथ यह सब क्रिया होने के पस्चाथ मुख को गिहिका में लार के मिलने से आपका बोजन कैसा हो चुका था भई लस लसा ठीक है नहीं हमने किया था भई यहां पर बोजन कैसा बच चुका आपका लस लसा और लस लसा बनने के पस्चाथ वो नली में पाचन देखना होगा कहां पर देखना होगा ग्रास नली में पाचन अब यहां से कहां गया पाचन ग्रास नली में अब ग्रास नली में कोई पाचन क्रिया नहीं हुई थी ठीक है नहीं बलकि यहां पर जो यह जो ग्राश नली में बोजन का अंदर जाने की प्रिकरिया आओगी कैसी किरिया था ही मैंने आपको परतिया वर्ति किरिया बताई थी आपको कैसी किरिया थी हमारी यह परतिय वर्ति किरिया इसके बाद बोजन कहां पर जाए ग्राश नली तो अब हमें क्या करना होगा न यहां अमाशे मेद वोजन और अमाशे में जब भौजन गया तो यहां पर क्या मिलाश में जठर रस ठीक ही नहीं जठर रस इसमें मिला और जैसे जठर रस मिला तो जटर रस को मने Pal HE waktu प्सक्रण क्या था जल था और इसमें क्या था एक एसीड हाइड्रक्लोरिक एसीड था और इसमें क्या था और पेपसीन एंजाइम था और क्या था समें गैस्ट्रिस लाइपेज एक यह था एंजाइम्स और क्या था यहां पर और क्या था यहां पर एक एंजाइम्स और था यहां पर रेनिन रेनिन नाम का भी एक एंजाइमस था यहां पर तो यह सभी एंजाइमस जठर रस से किसके इंदर आए यहां पर जो अमासे में भोजन था ठीक है भाई और यहां पर जब यह चीजे आई तो वहां पर क्या हुआ फिर भाई सबसे पहले क्या किया जो भोजन में अमलेता और अक्ष्यालिट इसको बैलेंस किया और जो रहनिकारक रोगान और जीवानों थे उनको क्या करतें आप उसको नेस्ट कर दिया किसने एस एल ने रहनिनने क्या शलाख चब्रोण किया ओभ दूढ़ करता और यह श्कर बार तो कर दिया और रियनीन भूरन किया दूद कर तैक हैं इसके बाद यहां से बसे लुंद का जोटी आंत में की इसके बाद कहां पर आया वह आपका बोटन च्छोटी आंत में अब यह कि अच्छाच ए iemand इखाज थी थी नोटने लात ती ठीक है बहुआ अभाई अब बात करते हैं इखय को चोटी आंत में yn मैं कि कोशेति अब आपको समझना उए याँके छोटे आत में पाचन आप छोटी आाथ के दो पाहि ओल में ये एक तो कि आप या और एक अचागे किया वे ऐलियम इसी को हम बोलते कहीं बार शुद्रांत्र क्या बोलते हैं इसको शुद्रांत्र इस इलियम को ही बोलते हैं शुद्रांत्र ठीक है नहीं? अब पहले बोजन कहां पर जाएगा? ग्रहणी में जाएगा अब यहां आपको समझना होगा जैसे मैं यह कहूँ चोटे औंथ की लंबाई कितनी होगी बाई इसकी मगाई कितनी हो जाएगी छे से शाथ मिट्र पहली चीज तो आपको यहां दखनी होगी यो ड डियर्ट क्योशन आएका की कि पाचन किरिया के दोरान, जो छोटी आत में भोजन आएगा, वो कहां से आएगा, वो अर आएगा, आप कहां से, अमाशे से, अमाशे से, जठा दस मिलने के पस्चाद, आपका भोजन कहां पर आएगा, छोटी आत में, और छोटी आत में भी दो चीजें होंगे, आपकी एक ग तो पहले बोज़न कहा पर आएगा आपका ग्रहनी में आएगा तो जैसे मैं आपको ग्रहनी बना के दिखाऊंगा यहां पर माली जी क्या ओगे आप यह ग्रहनी होगी भई ठीक है नहीं छोटे आथ कि लंबाई कितनी होगी मैं आपको 6-7 मिटर की तो इसमें सबसे पहले में है क्या दिखा रहा हूँ आपको ग्रहनी दिखा रहा हूं इसकी बतानी अभी जो ग्रहनी होगी इसमें क्या आ चुका आपका भोज़न आ चुका यह भोज़न होगा माली जे आप ठीक है भई तो धुष को आईये ये क्या मैंने क्या ह्याथ यह रहनी का इसमें भोजन आ चुगा अब जैसे यहां बोजन आया है तो भोजन में आकरके दो रस्मिले क्या दो रस्मिले यो यह ब्यूर्स दोचीजा आएगा कि बताईए हमारे पाचन किरिया के दोरान भोजन में पित्रस और अगनाशेरस कहां आगर के मिलते हैं तो आपको यहां दखना होगा छोटी आंथ की ग्रहणी में समझे ना काहनी अब सबसे ज़्यादा जो प्रोसिस होगा वो कहां पर होगा यहीं पर होगा जो हमारे भोजन पचने के परस्चाद जो महत्वपून के आओंगे पोशक पदार्थ होंगे है ठीक है नहीं उनका जो अवसरस्ण होगा वो कहां पर होगा यहीं पर हो जाएगा है ठीक है नहीं 75% किरिया आपर क्या हो जाएगी जैसे भोजन कहा पर आया ग्रहाणी में छोटी आथ की तो हैं पर हमने क्या देख लिए आप पितरस और अगनाशय रश दो आख रिमिल चुगे यहां पर यह कहां से निकलेगा भाई अगनाशय की उससे सुरी कोशिकाव से और यह कहां से निकलेगा आपकी कि यह ध्रस से ठीक है नहीं पिताश होता है पिताश हमें पित्रस होगा आप क्टैंस हो नहीं मत नही ठीके नहीं पहले बात करते हैं पित्रस का इस्त्रावन ये निकलेगा कहां से भई ये निकलेगा कहां से पिता शेशे कहां से निकलेगा पिता शेशे ठीके नहीं बात करते हैं भई ये कैसा होगा लिखे पित्रस हरे पीले रंग का हरे पीले रंग का अक्षार ये तरल दर्व होता है ठीक है नहीं जिसका पीएच मान यह उन बचों के लिए इजी हो जाएगा जो पीएच मान को अच्छे समझते हैं अब मैंने उपर आधा काम आपका आसान कर दिया क्या लिख दिया अक्षार ये तो कहिना के साथ से उपर जाएगा आधा काम तो अपर कम्लिट हो चुका इसके तो पीएच मान वेगा हो कितना हो जाएगा भई जो आपका पित्रस होगा पित्रस का पित्रस का पित्रस का पित्रस का पित्रस का पित्रस कितना होगा 7.6 से लगा करके 7.66 के बीच में मिल जाएगा आपको और यहाँ पर यह चीज़े क्या आओंगे आपकी अक्षारी दरसाएगा ठीक है नहीं यह चीज़ समझ चुक है आप अब यह भोजन में आकर के मिलेगा और हाला कि आपको एक बात और याद दखनी होगी पित्रस में कोई पाचक एंजाइम्स नहीं होगा पित्रस में क्या नहीं मिलेगा आपको भाई कोई भी पाचक एंजाइम्स अब इसका काम क्या होगा भाई पित्रस का अब देखिए यह किस पर करती कहा अक्षारी है तो यह कही ना कही जो हमारा भोजन होगा अगर बहुत ज़्यादा क्या होगा वो अमले होगा तो उसको किस में कनवर्ट करेगा अक्षारीता में ठीक है नहीं यानि कि भोजन में अमलेता और अक्षारीता को परिवर्तित करने का जो बैलन्स करने का काम किसका होगा वो पित्रस का होगा तो यहां पर तो पित्रस का कार्य क्या होगा भई ये भी जानना होगा अक्षा रेता वे अमलेता कुछ अन्तुलित करना हला कि हमें यहाँ एक बात या होगी अक्षार तो खुद हैं एटो अख्सारिता तो बैलन्स करेगा किसको करेगा अमलेथा को बैलन्स करेगा अर इस प्रकार से जो माद लिटा रैलनस द आएगी में तो साथ में क्या द्येक्षाब बान्स प्रक्राइब बहुत जादा हो और समझें ना कहानी तो यह किरिया किसके साथ करेगा अमलेता के साथ और बराबर किसको कर देगा उसके उसको अक्षरता के शाथ कर देगा जैस प्रकार से हम यह बात बोल सकते हैं भई अमलेता और अक्षारता क्या होगे यहाँ पर संतुलन होगी संतुलित हो जाएगी आपकी ठीक है नहीं कार्य क्या हुगा? अक्षारेता वै अमलेता को संतुलिद करने का काम होगा क्योंकि यह कैसा पदार्थ होगा आपका? अक्षारी है पित्रस हलके पिले रंग का रिख लेगा? पिताशेशे ठीक है? नहीं कोई पाचंश क्रेश इसके अंदर नहीं होगा बलकि काम क्या होगा इसका अक्षा लेता हो है अमलेता को संतुलित करना किस में भोजन में ठीक है भई कहां पे ग्रहणी में अब आगे करना होगा काम थोड़ा सामे जो पितरस होगा पितरस की सरचना को पढ़ना होगा ये पितरस है क्या तो हमारा जो पितरस होगा इसमें द कि यहां से क्योशन बनेगा आपका कि बताइए पित्रस में कौन सा कार्बनिक पदार्थ होगा कौन सा एक कार्बनिक तो पित्रस में जो दो कार्बनिक पदार्थ होंगे वो कौन-कौन से उड़ाएंगे आपके एक हो रहेगा विलरूबीन विल्रू विन एक हो जाएगा आपका विल्वर्डिन आपने पीले का नाम सुना एक भिमारी होती है पीले बस यही होता भई और दोनों कैसे बनते आएं बताएए हीमोगलोबीन के अब गटन के प्रणाम सवरूप डाट क्योशन आएगा पिताश है में है विल्रू बीन और विल्वर्डिन का जो निर्मान होगा वो कैसे होगा हीमोगलोबीन के अब गटन के प्रणाम सवरूप ये विल्रू बीन और विल्वर्डिन ही हमारे पितरस को कैसा देंगे हलका पीला रंग ठीक है नहीं वो जो मैंने बताना भी आपको कि जो पितरस का रंग होगा वो कैसा हो जाएगा हलका पीला वो किसके कारण होगा विलरुबीन और बिलवर्डीन के कारण होगा अब दूसरा समें अकार्बनीक पदार्त क्या होगा आपका एख हो जाएगा आपका sodium carbonate sodium carbonate इसमें क्या मिलेगा आपको एक sodium carbonate अब यहां पर और क्या मिलेगा जो पितरस होगा इसमें आपको एक चीज़ और मिलेगी जिसको हम क्या बोलते हैं sodium glycolate sodium glycolate अब देखिए भाई साब आपको चीज़ समझनी होगी थोड़ी ठीक है नहीं क्या समझना होगा हमने अभी बात की कि जो हमारा पितरस होगा आज की सरचना क्या सी होगी इसमें दो प्रकार के पदार्थ होंगे आपके कुछ कार्बनिक और कुछ एकार्बनिक कार्बनिक पदार्थ के अंदर पितरस में दो चीज़े मिलेगे आपको विलरूबीन और विलवर्डीन इनके कारण बनने का कारण कैसा होगा हेमोगलोबिन के अब घटन के परणाम सुरूप बनेगा और इसी के कारण क्या होगा पित्रस का जो रंग होगा वह क्या होगा हलका हरा वैप पीला ठीक है भई अब दूसरी बात हमने बात किया है यहां पे क्योंकि बात थोड़ी समझ नहीं हो गया आपको भी क्या देखिए वो ना आप एक्जाम छोटे भी दोगे और बड़े भी दोगे जब आप 1800 या 200 ग्रड़ पर एक्जाम दोगे तो वहां पर केवल आपको आंसर क्या करना है का जवाब देना कहा है कैसे है वैसे है मतलब इसनया हो जब अधिक है कैसे अधिक के mov होगा जब गार व क्यों का जवाब देना होगा ना तो आपको यहां बोलते हैं सकोजी के और यहां मोलते हैं इसको Gs यह पता होगा आपको तो जी के में तो केवल आपको ये बात करना है कि पित्रस कैसा होगा आपका अक्षार ये ठीक है नहीं और रंग कैसा होगा हलका लाल पिला अब जब आपको जी एस करनी होगी तो क्या करना होगा इसका ध्यन करना होगा ये बताना को रंग कैसे आया ठीक है नहीं फिर एक चीन हमने एक तुरंग की बात की जब मैंने स्टार्टेंग में पढ़ाना आपको तो वह मैंने आपको बताया है कि जो आपकी जो पित्रस होगा इसकी प्रकरती कैसी होगी अक्षार यह पिएच मान कितना था तो यह मैंने प्रकरती कैसी थी प्रकरती कैसी कि है अक्षार यह अब यह बतायो सॉडियम क्या होगा आपका लवनिय वोगा स्वारी होगा पर इसी कारण है पित्रस की अख्षारी में लवन्ह दीन है इसके नहें यह प्रकर्ते शल्य अभनाने वो किसके कारण बनैस्ट में सौडियम कार्बोनेट और sodium glyconeate के कारण पित्रस कैसा बना हमारा अक्षार ये तो अब डानाट के उसने यहां पर में लिख रहा हूँ पित्रस की अक्षार देता कि पित्रस की अक्षार देता क्यों पस्थिति के कारण होती है कि अबस आपको यह बात या दखनी होगी देखे जहां पर भी आपके कैसे भई कार्बनिक और एकार्बनिक जब पतार्थों की संभावना ज्यादा होगे ना कहीं पर तो समलेजिए वो चीज़े कहां लेके जाएगे आपको अक्षार तक यो जीरो पॉइंट ना थे ना कुन के कारण ही ब्लड क्यासा बना था हमारा अक्षार और यह बहुत कैसे बहुत कम मात्रा में आए तो जिस कारण से हमारा पित्रस कैसा बनाए आपका है अभी तो यह पित्रस के बारे में इतना ही पढ़ामने अब हैब देखिए विल-रूबी हैंब और देन के क्या प्रक्षत कहल HOW देखोंगे कभी कभी क्या होता कि विलरुपीन और दियसका अप घसा और हमपैंळ हम क्या थै rubin को कि यह विलोपी इनका हेमोगोमिन विल्लाही क्या होगा आपका पी लेखा कारण होगा जब आपके बलर्ड में विल्रुबीन की मात्रा क्या हो जाएगी ज़्यादा बढ़ जाएगी या बढ़ जाएगी ज़्यादा आपके वो एंटर कर जाएगा हलाकि कुछ चीजे और होगी वहाँ जिस कारण से वो बिमारी होगी ठीक है नहीं तो जब आपके बलर्ड में मैंने कहा इनके कारण क्यासा होगा रखत पीला तो बिलवर्डीन पीले करना रखा होगा और पीलिय में भी क्या होता भई पीला ही पन होगा तो ये बिलवर्डीन ही हिमोगलोबील में मिल करके क्या विमारी करेगा आपको पेलिया इसको बोलते हैं पांडू रोग सुना आपने पांडू रोग पांडू रोग हां अच्छा पांडू रोग किसको वादा ही बताओ एक सासक था मगद का सुरी प्राशी ने त्यहास में एक सासक था उसको पांडू रोग हुआ था और महात्मा बुद्ध जी ने किसी व्यक्ति से आग रहे किया कि उसके यहां पर अपने राज वैद को भेज़ देजिए तो बाए लोजे में स्ट्री थोड़ी थी अवन्ति का सासक चंडपर गोतो और हरयक मस्का जो राजा था कौन अजास सत्रु आजास सत्रु कर यहां पर जीवक रहा करता था और जीवा के जीवा को कहा बेज़ दिया उसने चंडपर घोत के लाज के लिए बेज़ दिया था ठीक है नहीं और उनको बीमारी कौन सी थी यही थी पांडुरोग पी लिया चलिए भई अच्छा जी यह पित्रस्ता काम हो चुका पित्रस में कोई पाचकरस नहीं होगा और जिस कारण से कुछ नहीं होगा कि अब लेता और अक्षारेता को संतुरुत करेगा ठीक है भई अब देखिए अब हमने बात की थे यहां पर पिछी जाना होगा थोड़ा मिरे भाई देखिए यहां इसमें दो चीजा करके मिली थे आपकी ठीक है नहीं दो रस में लिया करके एक कोंसर समय आपका आपकर के अगनाशे रस अब इसको पढ़ना हो गया है ठीक है नहीं भई हाला कि देखिए दीटल बूर्ड करें फैदा होगा बार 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 लिखने की आवाशक्ता नहीं होगी पिछे जाएए समझ भी आएगा आपको ठीक है मैंने कहां पर क्या बताया तो पहले हमने क्या पित्रस को अपने कंप्लिट कर दिया अब भोजन में यहां पर ग्रहनी में क्या मिलावा दूसरा अगनाशेरस तो कहां चलते हैं भई अगनाशेरस के प और ग्रहनी में मैंने बताये दो रस एक कौन सा पित और एक कौन सा अगनाशेरस तो अब किसको पढ़ना भई हमें अगनाशे ठीक है नहीं इसको पढ़ना होगा यह निकलेगा कहां से भई अगनाशेशे यह कहां से निकलेगा अगनाशेशे अब यह क्या काम करेगा समझे भई मैं फिर बता रहा हूँ यहां पर वो माली जाब की ग्रहनी होगी ठीक है नहीं इस ग्रहनी के अंदर भोजन होगा और इस भोजन में आखर की क्या मिलेगा हो आपका भाई यह मिल जाएगा अगनाशहरस ठिके नहीं अब यह अगनाशहरस् क्या करेगा इसको समझना होगा ठीक है भाई लिखिए अब यहां पर क्या करना होगा लिखियो अगनाशहरस भोजन में अ पाचन क्रियां के दोरान ग्रहणी में आकर के मिलता है ग्रहणी में आकर के मिलता है ठीक है भाई लिखिए अगनाशे रस्मे चार प्रकार के अब ये कौन कौन से होंगे भाई इस पर मिलने माले जो अगनाशे अगनाश की होंगे हमारे कितने प्रकार के उगए चार प्रकार के अब कौन को देखना होगा भाई अमें यह थोड़ा साना यहां से रटाना होगा भाई अभी क्योंकि इस पेस चाहिएगा थीक है भाई तो ग्रहणी वाया करके मिलता है और इसमें कितने परकार के एंजाइम्स मैंने आपको चार परकार के तो पहला जो एंजाइम्स होगा वो कौन सा होगा ट्रिप्सिन और ट्रिप्सिन के साथ एक और रहेगा आपका जिसको हम क्या बोलते हैं आपे बही ट्रिप्सिन के साथ दूसा अन्जाम को अन्हों सामाना काइम्स ट्रिप्सिन यहां पर लिख रहा हूं मैं इसको काइमो ट्रिप्सिन ये थोड़ा देहरी रखना ये थोड़ा टब पोर्सन होगा भई एक तो यह मिलेगा एक होड़ाएगा आपका second number करो यहां पर enzymes मिलेगा आपको वो कौन सा मिलेगा भई उसको हम यहां पर बोलते हैं भई amylo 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 ठीक है नहीं एक होड़ाएगा आपका कार्बो कार्बो प्षिन ठीक है नहीं सोरी कार्बो एक में टोगना भई कार्बो ने प्षिन यह थोड़ा थोड़ा है यह इसमें ट्रिप्सिन और सिन लगा होगा और लास्ट वाला जो हमारा हो जाएगा वह कौन सा होगा इस्टियेशिन एसärt इस्टियेशिन सोरी इस्टेप्ज इस्टेप्जन एंजाइमस इस चार प्रकार के एंजाइंस आपको यहाँ पर मिल जाएगे किसमें भाई इसमें कहाँ पर अगनाश्यरस में आपको याद दखने होंगे कि कौन कौन से एंजाइम्स आपके अगनाशे में ठीक है नहीं रस्में पाई जाते हैं जो अमारे बहुत दिन में बिलेंगे भई अब इनके काम भी पढ़ते होंगे भई इतना ही यहां पर खत्म होने वाला यह तो मैं एक मारे आपको सम्झा दू फिर नोट करना भई ये क्या काम करेगा प्रोटेन को ओ अमीनो एचिद में करेगा किस में अमीनो एसिद में बदल भी बदल देगा। ठीक है नहीं? यह मैन्ल of shg kya करेका भई आपका यह क्या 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 का हई आपका स्थार्ज को माल टोज में करेगा। यह starch को किश में करणने करेगा? maltose में और वह जो आपका carbose Lyon होगा, आपका यह क्या काम करेगा भाई यह protein को किसमें बथलदेगा भाई यह protein को सुरी, protein अणवो को किसमें भाई किसमें बथलेगा यह भीन्याय कि अमिनो एसीड में जो काम यहां पर और ठीक है नहीं कि अ मिए भीनोzona यहां पर पर प्रोटीन प्रोटीन सिधर आपने खिसमें ऑमिनोाने हो आप है ऑर यहां प्रोटीन के जो अनु और कहां जांगे इसमेंगे अब यह आप पर क्या बच आपका ये बचा आपका लास्ट वाला ये क्या गाम करेगा भई आपका आपका बताईए ये ये क्या क्या गाम करेंगा बई ये आपके फैर्टी जो एसे डोंगे यानिकी कि वश्य अब को ग्लेस रोल में कनवर्ट करेगा में परिवर्थित करता है ठीक है भई अब फिर समझे भई हमारी छोटी आत में जब भोजन कहां पर जाएगा ग्रहणी में दो रस मिलेंगे पितरस और कौन सा अगनाशे रस अगनाशे से निकलेगा भई अब ये जो भोजन में पाचन क्रिया के दोरान ये कहां करके मिलेगा भई ग्रहनी में करके मिलेगा कौन अगनाशे रस ठीक है नहीं और इसमें चार परकार क्या एंजाइम्स होंगे ये वाले इनके काम कौन से होंगे ये वाले इसको नोट किजिए आप कि समय में लगा आप टैंसल नरे जी कि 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 जाब नोट कि कारो कार्बो प्सिन ये प्सिन कि कि झाल झाल अब बहुत छोटा हाँ पोर्षन बजावाब का लगभग कम्लिट हो चुगा पाचन चले भाई देखे भाई अब देखिए अब देखिए हमने बात कि यहाँ पे जो छोटी आथ होगी फिर देखिए कितने बार आपको याद हो जाएगा है कि छोटी आथे कितने पाठ होते हैं छोटी आथ के दो भाग बताए मैंने आपको एक कौन सा ग्रहणी और ग्रहणी में आगर के दो रस मिले कौन सा पित और अगनाशे हाला किन किस रचना में आपको पढ़ादी कैसी कैसी होगी अब यहां से बहुतन कहां जाएगा आपका शुद्रांत्र में इसकी को बोलते हैं इलियम यहां पर जाएगा समझे अब कहानी अब यहां से बहुतन कहां जा चुका इसमें जा चुका अब यह भी कहिना कि छोटी आथ का ही पार्ट होगा भाई अब एंडस्कोपी तो देख लेना आप मालीजी इतना पोर्ट नहीं व देखे आपको एक गरंथिया होंगे कौन सी ब्रूनर गरंथिया कौन सी ब्रूनर गरंथिया होंगे आपके जो आपके छोटी आथ की शुद्रांत्र इलियम होगी उसमें विश्यस प्रकार की गरंथिया होगी उनको हम क्या बोलते हैं ब्रूनर गरंथिया समझे आप छोट चोटे चोटे सी आप इस प्रकार से होती है भई यह बूर गरंथिया ठीक है नहीं बूर गरंथिया होती है भई चोटी आथ के अंदर ही क्योंकि छोटी आथ के दो पाट है ना एक रहाणी और एक कौन सा इलियम यह शुद्रांतर बोलते हो उसको वो शुद्रांतर के अंदर ही बुलर ग्राइंट होंगी अब इन बुलर ग्राइंट से प्रती दिन कितना भाई प्रती दिन 6 से 7 लिटर क्या निकलेगा आंत्रस इसको बोलते हैं आंत्रस ये निकलेगा अब इसमें आगर के का मिल जाएगा आपका आंतरस मिल जाएगा और यह आंतरस जब इसमें मिल जाएगा यहीं से कुछ पोशक पदार्त होगा क्या हो जाएगा अवशोषन है कुछ पोशक पदार्तो क। यहां पर भाई आव 侶ोषन है अ हालां कि जो blindness जाएगा जो सारे प्रकार के BY वसा होती है प्रोटिन भी आफ करई भी होगा Kritisत भी होगा कुछ में लंश फाइबर भी होगा मैंने बता हेभाय हमारा भोजन बोफ सारे 7 सब्सक्राइब कर देगी और एनरजी मिलने क्या आपको स्टार्ट हो जाएगी आप समझते हो कि आपने भोजन देखिए एक बास समझ लिजिए अगर आपने कार्बो हाइडेट खाया आपने भोजन में तो जैसे ही ग्रास तली से कहा गया वो कार्बो हाइडेट का पाचन तो आपके मुख से प्रारम हो जाएगा और उर्जा मिलनी स्टार्ट हो जाएगी लेकिन जो प्रो आपका मुख से प्रारम होगा मुख में आपने लिया और पाचन प्रारम यानि कि उर्जा मिलनी स्टार्ट हो जाएगी उससे और आमसा में जाके फुली लेकिन यहां बात यहां दखनी होगी अगर आपके बहुजन में क्या तीने चीज हो कौन-कौन सी हो फैट भी हो ठीक आमसा में कंप्लेट हो जाएगा अब इनका जो पाचन होगा ना भाई वो आमसा से तो प्रारम भी होगा इनका तो आमसा से प्रारम भी होगा पाचन और कहां पर जाके पुरा होगा बड़ी हाथ में कंप्लेट होगा तो यह तो उर्जा आपको कहीं घंटे के बाद देंग अमाशी तक जाएगा और वहां कतम हो जाएगा काम बाकी जो protein और क्या होगा भाई है और fat होगा इनको पचाने में मैंनत करनी होती है तब ही तो बोलते हैं भई अगर आप बहुत जदा protein लोग या fat लोगे तो क्या हो जाएगा आपका liver खराब हो जाएगा समझें न यही काम होता भाई बहुछ ज़ार दिक्कत बनती है वहारा पे क्योंकि उनको पचाने के लिए बहुत सारे पाचक रस छोड़ दें ओंगे और पाचक करस इतने हैनी होने पास तो दिक्कत तो बनेगी फिर भाई वह सही से पाचन किरिया होने के नहीं तो अदिकत बनेंगी पाचन के लिया में। थीक है भई, अब हमें आत्थ धखना होगा, वह पूछ लेगा, कि बताइए, बुर्णुर गरंथिया कहां पाई जाती है? बुर्णुर गरंथिया पाई जाती है, छोटे आत्थ के इलियमनी शुद्रांतर में जिसमें से परती दिन 6-7 लिटर क्या निकलेगा आंतरस और यह आंतरस क्या करेगा कुछ पोशक पदार्तों का अवस्वर्ण कर देगा अंकुरस नहीं बोलते हैं इसको आंतरस बोलते हैं आंतरस आंत से निकलने वाला एक विस्वर्ण का लिक्विड होगा जो भोजन को कहीं नहीं गोहल देगा और गोहलने के प्रशाद उसको जो यह चुछ चुटी गरंथ यहां बताई मैंने यह वाली इनके माध्यम से भोजन बता दो जाएगे को सुसित हूंगे की अब हम बात करते हैं यह तो मैं कहूं आपको कि छोटी नहीं से में बोलत果 आगया है बात कि थो यह हौगी कि बात है ना बयाक बताई यह समझ आई के なई हैसमझ में बाट बात बताई आपको या तो मैं यह कहूं कि आपका जो शुद्रांत रथाने इलियम से बोजन कहा गया आपका सीकम में बात वे खिया ना क्यों हो भई अजी यह पता नहीं जी बस यह बात सही है क्योंकि यह ग्रहनी और शुद्रांत रचोटी आथ के तो पाट पहले यहां आया गोम करके फिर यहां गया तो यहां जाएगा सीधा यह फिर मैं यह कहूं इन दोनों के स्किप कीजिए आप इस सीधा यहां से यहां भेज दीजिए तो वही बात होगी चलिए सबस्की करिया थे आपका भी इन बेज दयना होगा भाई सीधां में धालिस अ का में को बढके अckedया नहीं होगी हरेत इक तरीके से एक भट्टी होती है भाई एह को टेग चोटा से बॉलत है हाई टम product मौधरी पाट होगा आप इसमें क्या होगा जो हड़िया होती है ना आपके चिकन विकन खाया आपने और थोड़ा वह उताथ चला गया आप तो वहाँ पर कल जाएगा आपका समझें आप कहानी तो सिकम में एक चीद का पाचन नहीं होगा सैलूलोज का यहां पे सैल्यू लोज का पाचन क्या नहीं होगा सैल्यू लोज का पाचन नहीं होता है नहीं होता है देखिए सैल्यू लोज एक पर कार्वाडेट हो यह मासा हार्यों में कुछ बड़ा पाया जा हम में छोटा पाया जा साकार में छोटा मिलता है मासा हार्यों में बड़ा एक च्पोटी सी अंदर थेली होती हैं इसकों अगे और पीछे होना आई क्या हो को बड़ा रहा हो जिसको को मब बोलते हैं न भड़ि सही पाप एसा कас जो के आपने लोकेशन से आउट हो रहेगी ठीक है नहीं तो आप क्या हो जाएंगे भाई लूज मोसन अगर वो पीछे अटगी तो क्या बन जाएगा आपको कब्ज बन जाएगा समझे ना कहानी यह सीकम होगी देखे जो आप एक बोजन बता रहा हूं जैसे आपने क्या खाई भा जो बोन्स होंगे वह आपके अंदर जाने की संभावना होगी है हो सकती है ना अब वो उसको गलाएगा कौन एस सी एल उसको गला देगा सोप्ट कर देगा और अन्ती मुरूप से कहां खतम हो जाएंगे वह आगर के सिकम में उसको पेश्ट बना देगा बिल्कुल हाँ गला देगा माँ वो एस एल मेरा भाई उसको बहुत सोप्ट कर देगा वो और को पेश्ट कहां बन जाएगा करके सिकम वाले पॉप पार्ट में एक तरीके से टैस्टिंग मसीन है कि कोई दिक्कत तो नहीं है ताकि मल दुवार में दिक्कत ना बन जाए कोई चीज हाँ उसको थोड़ा हाइक दम पेश टाइप में कनवर्ट कर देगा है ठीक है नहीं जैसे कहीं बार बोजन में कंकर चली जा चली जा ना ना बच्चा कहीं बार छोटी मोठी चीजे निगल भी जा जो बोजा सॉलिड फोम में हो तो सब एक पेस टूप में बदल जाएगा लेकिन मासा अरी होते हैं ना वहीं सेप मासा हारी जीव जैसे सेर जो मास खाने वाले जीव होते हैं कभी आपको होगी जो इनसानी मास खार हो खिंदे सिकम हलाकि इनसानी तो भाई वह तो खार है तो उपरकार की होगी मासा हारी जीवों में सिकम का आकार हमसे क्या मिलेगा कुछ बड़ा मिलेगा और वहाँ पर इनका पाचन हो जाएगा सैदलोज का भी चलिए तो अलग चीज़ होगी अब यहाँ पर कहानी क्या होगी सिकम के बाद भोजन कहा जाएगा भई आपका बड़ी आथ में और बड़ी आथ में जब भोजन जाएगा तो यहाँ पर जल वे एकार्बनिक जो लवन होंगे उनका अवसोषण हो जाएगा लवनों का अवसोषण बस अब तो काम खतम हो चुका पाचन का अब तो लाश्ट स्टेप चलावा है और जैसे ही बड़ी आथ में जाकर के जलका भी हो चुका क्या भई अवसोषण आप गटन नी और क्या भई लवनों का भी क्या हो चुका अवसोषण हो चुका वो भी कहाँ चले गए ब्लड में चले गए ठीक है नहीं अब बच्चा जो सेस्पदार्थ हो का वो कहा जाएगा मलाशे में चला जाएगा कहा जाएगा मलाशे अब मलाशे में एक द्वार होगा, इसका बोलते हैं मलद्वार, और मलद्वार के माध्यम से, आपका जो वेश्ट बोजन होगा, सब कुछ अव्शुची थोने के पस्चाद, वो कहा निकल जाएगा भई? मलद्वार से बहार निकल जाएगा, ठीक है नहीं? बस, और यहां प पे मलाशय पे आ करके खतम हो जाएगी और यह कहां से कहां तक होगा आपका मुख को गुवा से स्टार्ट हो रहा था आपका और मलल द्वार पर समावत हो रहा था वहीं कि समझे कहानी यह थी आपकी पाचन की किरिया अब दो तिन चोटे की उशन आपको समझने होंगे यहां पर इसको नोट केजिए आपको बताऊंगा कि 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 इसको खतम कर लेते हैं वह यह भी देखिए अब दो तीन चीज़े बताऊंगा बही मैं एक तो बताऊंगा आपको मैं कार्बो हैडरेट एक बताऊंगा आपको मैं फैट और एक बताऊंगा मैं प्रोटीन इन तीन चीज़े की बात करने होगी लेखिए कार्बो हैडरेट का पाचन कार्बो हैडरेट का पाचन मुख से परारंब होता है मुख से परारंब हो जाता है वे अंतिम रूप से अमाशे में हो जाता है वे अंतिम रूप से कहा हो जाएगा भाई ये अंतिम रूप से अमाशे में अगर आप कार्बो अड़िट खाओगे ना तो सरीर को ज्यादा मानत नहीं करनी होगी जो आप कहा मिलते हैं फलो में मिलते हैं कार्बो अडिट बो जादा तो फल खाईए स्वस्त्र होगे क्योंकि जितनी उर्जा मिली न उसको पचाने में कम खर्च हुई बाकी आप कोई मिलेगी अब आपने खा चुके यह अब यह पचाने के बाद देखे कितना लंबर स्टाप बना कहां तक जाएगी बाद अमाशा के बाद देखे कहां तक जाएगी कहानी अब फैट का पाशन कहां से होगा भई फैट इनका पाशन कहां से होगा भई इन दोनों का पाशन कहां होगा अमाशा में कि अमाशय शे च्चोटिया गई नृट को यहां तक हमपीट उनका तो लेलuxe पस्तन होगा आपका कि करशे करबाइट का कहा दाएगा अंति मुझ्रूप से अमाशय में और इनका यहां Спाहित इनका होने करəं Several को यहां является तक होगा करet molar कि कभी आप क्या altri कि यहां जाएओ और प्रोटीन का पाउचन कहां से होता है कि कहां होगा अमाशमें प्रारंबंद होगाई और उसका क्या होताइगा वाह पर समाप्थ 5207 थ कि मस्याद रखनी कौन कि अग्रेट हो गाँ गलत हो गया भाई काम को गलत हो चुका कार्बो हाइड्रेट का जो पाचन होगा ना यह गलत हो चुका भई आपका इसको सही के ज्याव अभी मुक्से प्रारंब होगा यह कार्बो हाइड्रेट का पाचन मुक्से प्रारंब और छोटी आंथ की ग्रहनी में अंत छोटी आंथ की ग्रहणी में अंत और इसका अमाशे से प्रारंब और बड़ी आंत में स्वरी अमाशे से लगा करके बड़ी आंत छोटे आंत में ग्रहणी जो थी ना वहाँ पूझाएगा वो आपको लास्ट वाले पॉइंट पूछने का ही नि वह कहाँ पूच लेगा ये पूच लेगा स्टारटिंग के अब देखें भई अब क्या करना होगा कल की जो हमारी कलास होगी उसमें क्या करना होगा हमें भी मैं बता के जा रहा हूँ कल पाचन का लेक्च्छ में कीतना होगा हमारा कलास ao can Star होगी और थर्ड में हमें क्या करना होगा जो हमारी पाचन करंथिया थी उनको पढ़ना होगा पाचन करंथिया कौन कौन सी थी है हमारी एक तो लार करंथिया थी एक थी कौन सी भाई यकरत और एक क्या था भाई हमारा अगनाशे हाला कि अगनाशे रस्तो पढ़ दिया हमने लेकिन अगनाशे के बार में तो नहीं किया तो ये तीन ओर्गन्स करने होगे लार गरंथिया, यकरत और अगनाशे ये हमारी कब की next class में होगा ठीक है भई तो ये class समझने से पहले आपको स्टार्टिंग की दो class देखने होगी ठीक है नहीं, पाचन की जागी class number 1 और class number 2 जब तक आप उनको नहीं देखने के भाई ये class number धर्ड़ आपको समझने आनेगी ठीक है भाई, चलिए इतना ही करें